Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for social science. So Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट के videos free of cost provide किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ वीडियोस देखने के बाद ना तो आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है, ना ही कोई पैकेज परचेज करना है, because best quality content best teachers के साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है। Magnet brains को आप फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, सो that कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप यहां पर मिस ना करें। सो, आज मैं आपके लिए एक नया सेशन लेकर आया हूं class 8 की सोशल साइंस का, और इसका जो टाइटल है ये है आपका complete chapter revision. Complete chapter revision का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि आपकी बुक में जो भी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, ठीक है, मतलब एक्स वाई जेड कुछ भी यहाँ पर अगर आपकी बुक में लिखा हुआ है तो उनमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं उनका रिवीजन मैं आपको यहाँ पर कराऊंगा। मतलब उस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा, उसका क्या मीनिंग होता है, किस तरीके से वो चीज़ें वहाँ पर लिखी गई हैं, हैं क्या वो चीज़, ये पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन आपको इस पूरे के पूरे सेशन में जो है वो यहाँ पर मिलेगा। तो अगर आप आज देखेंगे तो आज हम Geography का जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाले जो चैप्टर्स हैं वो उसका मैं आपको one shot revision already provide कर दिया हूँ, और आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर उसकी लिंक वगैरह यहाँ पर देख सकते हैं कि कहाँ पर वो वीडियोस आपको मिलेंगे। अदरवाइज आप नॉर्मली जो है वो यहाँ पर सर्च कर लेना तो भी आपको वीडियोस यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आज का जो हमारा चैप्टर है यहाँ पर, इसमें हम minerals and Power Resources के बारे में बात करेंगे, ठीक है। मिनरल्स एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें अलग अलग तरीके की चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं, है ना, कि मिनरल्स होते क्या हैं, है ना। अब क्वेश्चन यही आएगा कि सर मिनरल्स क्या होते हैं, फिर उसके बाद मिनरल्स का यूज़ यहाँ पर क्या होता है, Power Resources यहाँ पर क्या है, क्या सर ये पावर वही पावर है क्या जो हम लोग इलेक्ट्रिसिटी वगैरह की बात कर रहे हैं, है ना, या जो अलग अलग तरीके से पावर जनरेट यहाँ पर होती है, है ना, कौन कौन से रिसोर्सेज के थ्रू हम यहाँ पर काम कर सकते हैं, क्या उसके बारे में बात हो रही है क्या। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे जिनका पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन जो है वो मैं आपको इस चैप्टर में प्रोवाइड करूंगा। अच्छा, इस चैप्टर का जब भी आप यहाँ पर ये सेशन यहाँ पर देख रहे हो कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपने साथ जो है अपनी एनसीईआरटी बुक लेकर बैठिएगा, ताकि आपको पता चले कि कौन से पर्टिकुलर जो पॉइंट्स हैं, कौन सी पर्टिकुलर चीज़ें हैं जो हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं वो आपकी बुक में कहाँ दी गई हैं, तो वो चीज़ भी आप यहाँ पर गो थ्रू करो। और साथ ही साथ में जो चीज़ें यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स वगैरह मैं आपको बताऊंगा जो कि आपके बुक में मेंशन किए गए हैं, उनको भी आप यहाँ पर रीड करते हुए चलिएगा, ताकि आपका पूरा का पूरा चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर कवर हो जाए, ठीक है। चलिए, सबसे पहले अब हम यहाँ पर ये देखते हैं कि इस पूरे के पूरे चैप्टर में एक स्टार्टिंग में अगर आप देखोगे ना तो एक स्टोरी दी गई है, है ना। उस स्टोरी में दो कैरेक्टर हैं। दो कैरेक्टर में अगर आप देखोगे तो जो पहला कैरेक्टर है वो एक फीमेल कैरेक्टर है, ठीक है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है किरी, है ना। तो किरी जो है उसका नाम है। और एक मेल कैरेक्टर आपको देखने को मिलेगा जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है सुकांत, ठीक है। तो ये दो लोग आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। एक तो किरी देखने को मिलेगा और दूसरा जो है ये आपको सुकांत यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। आप अपना नाम भी यहाँ पर एज्यूम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो किरी यहाँ पर क्या होती है कि किरी जो है वो सुकांत के नेटिव प्लेस पर जाती है, ठीक है। नेटिव प्लेस कहाँ पर है सुकांत का, ठीक है, ये आपको धनबाद में देखने को मिलेगा, ठीक है। जो धनबाद है जो कि झारखंड में आपको देखने को मिलता है, वहां पर क्या है कि वहां पर जो है वो किरी जो है वो विजिट करती है। तो किरी जब यहाँ पर धनबाद पहुंचती है, ठीक है, आपने वो मूवी देखी होगी ना गैंग्स ऑफ वासेपुर, है ना, या आपने उसके बारे में सुना होगा, तो उसमें धनबाद वगैरह के बारे में जो है वो आपको देखने को मिलेगा। एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट भी है जिसको बोलते हैं Indian school of mines, I C I S M Dhanbad, वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अगर आपकी जेई वगैरह में अच्छी रैंक यहाँ पर आएगी इन फ्यूचर, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि आपको I S M Dhanbad भी यहाँ पर मिल सकता है, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पर क्या है कि वो धनबाद गए, तो धनबाद में उसने क्या देखा कि पूरा का पूरा एरिया जो है वो ब्लैक था, है ना, मतलब बहुत पूरा का पूरा एरिया जो है वो ब्लैक देखने को मिल रहा है। और उसके बाद वहां पर क्या है कि बहुत ज्यादा डस्ट वगैरह देखने को मिल रही है। तो किरी के मन में क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि सुकांत मतलब हमारे यहाँ पर तो ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर ये पूरा का पूरा ब्लैक एरिया दिख रहा है, है ना, और यहाँ पर इतनी ज्यादा डस्ट हो रही है, ऐसा क्यों है? तो सुकांत ने यहाँ पर यह बताया कि ये क्या है कि ये जो पूरा का पूरा ब्लैक एरिया आपको देखने को मिल रहा है ना, इसमें यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मिलती है जिसको हम बोलते हैं कोल मिनरल्स, ठीक है, मतलब जो कोल होता है ना, कोयला जिसको हम बोलते हैं, तो कोल यहाँ पर जो है वो प्रेजेंट है। और इसी वजह से तुमने देखा होगा रास्ते में तुमको ट्रक्स वगैरह भी देखने को मिलेंगे, ठीक है, जिसमें क्या हुआ था कि जिसमें कोल वगैरह को यहाँ पर भरकर एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाया गया था। तो इसके लिए यहाँ पर क्या है कि माइनिंग की जाती है। माइनिंग का मतलब ये होता है कि खुदाई वगैरह, थोड़ा विस्फोट वगैरह यहाँ पर किए जाते हैं, जिससे वो कोयला हम यहाँ पर एक्सेस यहाँ पर कर पाए। तो इसलिए वजह से यहाँ पर क्या है कि ये पूरा का पूरा जो एरिया है ये आपको ब्लैक देखने को मिलता है। तो अब किरी के मन में क्वेश्चन ये आया कि मिनरल्स यहाँ पर क्या होते हैं, है ना। तो उसने बोला सुकांत ने किरी को कि तुमने बिस्किट वगैरह खाए होंगे, बोले हाँ खाए हैं बिस्किट। तो बोला कि बिस्किट बनते किससे हैं, जैसे अगर आप देखोगे तो उसमें फ्लोर होता है, है ना, आटा वगैरह, फिर उसके बाद मिल्क आपको देखने को मिलेंगे, फिर उसके बाद कई जगह पर आपको एग वगैरह भी देखने को मिलता है। तो बहुत सारे अलग अलग तरीके की चीज़ें यहाँ पर उसमें प्रेजेंट होती हैं जब हम उसको यहाँ पर बनाते हैं। लेकिन जब हम बिस्किट यहाँ पर खाते हैं तब हमें पता चलता है क्या कि वो चीज़ें यहाँ पर हमको दिखती हैं क्या? बोले नहीं दिखती हैं। तो बोले क्या होता है कि वो जो बिस्किट बनाने के लिए जो मिनरल्स यहाँ पर यूज़ किए गए हैं, जो इंग्रेडिएंट्स यहाँ पर यूज़ किए गए हैं, वो चीज़ें ही यहाँ पर क्या होती है, वो मिनरल्स होती है। तो इसी तरीके से हम लोग भी अलग अलग तरीके की चीज़ों को यहाँ पर यूज़ करते हैं। जैसे तुम्हारे पास ये पेंसिल है, बोले हाँ, अब ये पेंसिल में जो तुम यहाँ पर ये ग्रेफाइट देख रही हो ना, जिससे तुम लिख पाती हो, ये ग्रेफाइट भी क्या है, एक mineral है, है ना। तो हम इससे क्या कर पा रहे हैं, इससे हम अपनी चीज़ें जो है वो यहाँ पर कंप्लीट कर पाते हैं। जैसे अगर आप खाना देखोगे तो खाने में जो आपने ये नमक डाला है ना, तो नमक यहाँ पर क्या है, ये भी एक तरीके का mineral है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये मिनरल्स यहाँ पर कहलाती है। तो किरी को थोड़ा सा यहाँ पर समझ में आता है कि मिनरल्स यहाँ पर क्या होते हैं, किस तरीके से होते हैं। तो ये स्टोरी के फॉर्मेट में जो है वो बुक के बिल्कुल स्टार्टिंग में जो है वो यहाँ पर दिया गया है। वैसे मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, फिर भी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप उसको पढ़ सकते हैं।
तो अब यहाँ पर मेन जो बात होगी वो यहाँ पर ये होगी कि मिनरल्स जो है वो होते क्या हैं, ठीक है। जैसे कई बार क्या होते हैं कि जैसे इससे पहले वाले चैप्टर में रिसोर्सेज में मैंने आपको बताया था कि रिसोर्सेज वाला जो चैप्टर है उसमें रिसोर्सेज क्या होते हैं, कैसे होते हैं, इनके बारे में मैंने एक्सप्लेन किया था। एक स्टूडेंट का यहाँ पर जो है वो कमेंट आया था कि सर रिसोर्स की डेफिनेशन यहाँ पर क्या होती है, तो मैंने उस चैप्टर में भी आपको रिसोर्स की जो डेफिनेशन है वो यहाँ पर बताई थी, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर आपसे ये पूछा जा सकता है, एक नंबर में क्वेश्चन आ जाएगा कि mineral यहाँ पर क्या होते हैं, ठीक है, थोड़ा mineral के बारे में बताइए। तो देखिए, एक naturally occurring substance that has a definite chemical composition is a mineral, ठीक है। मतलब कि याद रखिएगा mineral का मतलब यहाँ पर क्या हुआ है कि वो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस होना चाहिए, मतलब कि वो जो प्रकृति है वो हमको यहाँ पर प्रोवाइड करे, जो नेचर है वो हमको यहाँ पर प्रोवाइड करे। और उसके बाद उसका एक डेफिनेट केमिकल कॉम्पोजिशन होता है। केमिकल कॉम्पोजिशन आपने केमिस्ट्री वगैरह में, साइंस वगैरह में यहाँ पर पढ़ा होगा। केमिकल कॉम्पोजिशन का मतलब ये होता है कि उसमें कुछ चीजें उसी मात्रा में प्रेजेंट होनी चाहिए। अब जैसे मान लीजिए कि अगर हम वाटर के बारे में बात करें, ठीक है, तो वाटर का जो केमिकल कॉम्पोजिशन होता है वो यहाँ पर क्या होता है, वो H2O होता है, है ना। हाइड्रोजन के दो मॉलिक्यूल्स होंगे और ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल होगा, तो इससे यहाँ पर क्या होगा, ये इसका एक केमिकल कॉम्पोजिशन है। तो अब वाटर कहीं पर भी अगर आपको देखने को मिलेगा तो केमिकल कॉम्पोजिशन क्या है वो यही रहेगा। इसी तरीके से अगर हम कोयले की बात यहाँ पर करेंगे तो कोयला जो है उसका केमिकल कॉम्पोजिशन क्या है वो भी यहाँ पर सेम ही रहेगा। वो क्वालिटी जो है वो वेरी करती है, वो कैसे वेरी करेगी वो हम समझेंगे आगे। लेकिन यहाँ पर क्या है कि केमिकल कॉम्पोजिशन जो है वो यहाँ पर क्या होता है कि डेफिनेट होता है। डेफिनेट मतलब यहाँ पर यह है कि उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, है ना। जिस तरीके से वो अभी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, कुछ साल के बाद भी अगर आप देखोगे तो केमिकल कॉम्पोजिशन वही होता है। तो ऐसे जो यहाँ पर नेचुरल अकरिंग यहाँ पर सब्सटेंसेस होते हैं उनको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, उनको हम mineral बोलते हैं। तो ये एक नंबर की डेफिनेशन यहाँ पर आपके सामने मैंने प्रेजेंट कर दी है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। फिर उसके बाद बोला जा रहा है कि minerals are not evenly distributed over space, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि इवनली डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, है ना। अब हो सकता है कि कई सारे स्टेट ऐसे हों जहां पर मिनरल्स आपको बहुत ज्यादा देखने को मिले, है ना। कई सारे स्टेट ऐसे हो जहां पर आपको मिनरल्स बहुत कम देखने को मिले। कई सारी कंट्री ऐसी हो सकती है जहां पर मिनरल्स बहुत ज्यादा हो, कई सारी कंट्री ऐसी हो सकती है कि कम हो। कई सारे कॉन्टिनेंट में मिनरल्स बहुत ज्यादा देखने को मिल सकता है, कई जगह पर कम देखने को मिल सकता है। तो अलग अलग तरीके की चीजें हैं, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि इवनली डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो यहाँ पर नहीं है कि सब जगह प्रकृति ने, नेचर ने क्या कर दिया कि ये लो तुम्हारा mineral, ये लो तुम्हारा mineral, है ना। ये सब चीजें जो है वो हर जगह पर आपको प्रेजेंट देखने को नहीं मिलेगी, कहीं पर ज्यादा हो सकता है, कहीं पर कम हो सकता है। They are concentrated in a particular area और रॉक फॉर्मेशन, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि इनकी जो प्रेजेंस आपको देखने को मिलती है एक किसी पर्टिकुलर एरिया में आपको देखने को मिलेगी, है ना। और यहां पर आप ये कह सकते हैं कि रॉक फॉर्मेशंस, ठीक है। अब जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर मैं आपको बताऊं तो हीरा जो है वो कहां पर मिलेगा, वो पन्ना में मिलेगा, है ना। पन्ना कहां पर है, पन्ना जो है वो मध्य प्रदेश में है, ठीक है। आपने पन्ना टाइगर रिजर्व वगैरह के बारे में भी यहाँ पर सुना होगा। तो यहाँ पर क्या है कि जो पर्टिकुलर टाइगर रिजर्व बेसिकली वो चीजें होती हैं जहां पर टाइगर को कंजर्व किया जाता है, ठीक है।
तो हर जगह पर हर चीजें अवेलेबल नहीं होती हैं। अब जैसे अगर आप कोल को भी देखोगे तो हो सकता है कि कोल आपके यहाँ होता हो, हो सकता है कि कोल ना होता हो, है ना। मतलब कोल जो है वो सब जगह थोड़ा ना होता है, वेस्ट बंगाल में होगा, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो है आपको दूसरी जगह पर भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दूसरी जगह पर यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि पर्टिकुलर एरिया जो भी यहाँ पर होते हैं जहाँ पर रॉक फॉर्मेशन उस तरीके की होंगी, उन जगह पर अगर आप देखोगे तो वहां पर क्या होता है कि इस तरीके की चीजें अवेलेबल होती हैं, लेकिन मिनरल्स आपको सब जगह पर देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। उसका कोई एक स्पेशल प्लेस होगा, वहीं पर वो चीजें होंगी। रॉक का फॉर्मेशन से यहाँ पर होता है, इसके ऊपर डिपेंड करता है। Some minerals are found in areas which are not easily accessible such as the Arctic Ocean bed and the Antarctica, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप देखोगे तो ये हमारा अर्थ है, है ना। अब अगर आप ऊपर की तरफ देखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या है, रुकिएगा थोड़ा सा, यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि ये आपका अर्थ है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको नॉर्थ पोल देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको साउथ पोल देखने को मिलेगा। नॉर्थ पोल और साउथ पोल में क्या है कि एकदम बर्फ जमी हुई है, और अगर यहाँ पर बर्फ जमी हुई है तो आप ये कह सकते हैं कि नॉर्थ पोल वाला जो रीजन होता है इसको हम आर्कटिक रीजन कहते हैं, और साउथ पोल वाला जो रीजन होता है इसको हम अंटार्कटिका का रीजन कहते हैं। तो अगर यहाँ पर कोई मिनरल्स होगा तो क्या हम इसको इजीली एक्सेसिबल कर सकते हैं क्या? नहीं। लेकिन हाँ, हम लोग इस बारे में प्लानिंग कर रहे हैं कि थोड़ा आर्कटिक रीजन वगैरह, रशिया वगैरह जो है ना, वो प्लानिंग कर रहे हैं कि यहाँ पर जो अवेलेबल रिसोर्सेस हो सकते हैं उनको भी हम यहाँ पर आसानी से एक्सेस कर पाएं, जिसमें भारत भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर प्ले कर सकता है। बट अभी के टाइम पीरियड पर अगर हम देखेंगे तो ये सब चीज़ें यहाँ पर क्या है कि ये आसानी से एक्सेसिबल आपको देखने को नहीं मिलती हैं, ठीक है। तो ये पूरे के पूरे पॉइंट I hope आपको समझ में आए होंगे। बाकी ये फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है कि the salt in your food and graphite in your pencil are also minerals, ये मैं आपको स्टार्टिंग में जो है वो यहाँ पर बता चुका हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Minerals are formed in different types of geological environments under varying conditions, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि जो मिनरल्स का फॉर्मेशन होता है, है ना, ये क्या है, जियोलॉजिकल। जियोलॉजी मतलब यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि जियोलॉजी जो होती है ना, इसको हम बोलते हैं अर्थ का जो इंटीरियर होता है ना, अर्थ के अंदर, ठीक है। जैसे अब ये सब चीजें आपको देखने को मिल रही हैं, तो ये सब चीजें हमको कहाँ से मिल रही हैं भाई? ये जब हम अर्थ के अंदर यहाँ पर जाते हैं तो इस तरीके के मिनरल्स हमको मिलते हैं, ऊपर ही थोड़ा ना रहते हैं कि ऐसे घूमते जा रहे हैं घूमते जा रहे हैं, एकदम से हमको क्या मिल गया, एकदम से हमको हीरा मिल गया, है ना, एकदम से हमको जो है वो दूसरे मिनरल्स यहाँ पर मिल गए, ऐसा पॉसिबल नहीं होता है ना। तो वो क्या होगा कि हम अर्थ वगैरह की खुदाई यहाँ पर करेंगे तब चीजें होंगी। अब यहाँ पर क्या होता है कि different types of geological environments under varying condition, मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि वेरिंग कंडीशंस में टेम्परेचर ज्यादा होगा, प्रेशर ज्यादा होगा, टेम्परेचर कम होगा, प्रेशर कम होगा, इस तरीके से अलग अलग तरीके के जो जियोलॉजिकल एनवायरनमेंट्स यहाँ पर होते हैं उनके बेसिस पे आप कह सकते हैं कि जो मिनरल्स होते हैं उनका फॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है।
They are created by the natural processes without any human interference. मतलब जो भी चीजें होती हैं, क्योंकि मैंने आपको डेफिनेशन भी बताया था कि नेचर हमको ये चीजें प्रोवाइड करता है, तो नेचुरल प्रोसेस के तहत यहाँ पर होगा, है ना। और इसमें यहाँ पर क्या है कि कोई ह्यूमन इंटरफेरेंस जो होता है वो ज़रूरी नहीं होता है कि मतलब इंसान यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा इंटरफेयर करेंगे तभी वो चीज़ें यहाँ पर पॉसिबल होंगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर ये नेचुरल प्रोसेस होती है और उसके बेसिस पे ही ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो आपको डेवलप होती हुई यहाँ पर दिखाई देती हैं। They can be identified on the basis of their physical properties such as color, density, hardness and chemical properties such as solubility. अब यहाँ पर क्या होता है कि एकदम से सर पता कैसे चल जाता है कि यहाँ पर जो है वो mineral प्रेजेंट होगा या नहीं होगा, है ना। तो कई बार अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जिस भी पर्टिकुलर, जैसे यहाँ पर क्या होता है कि एक चीज समझो आप, है ना, जैसे यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर एक रॉक है, ये दूसरी रॉक है, ये तीसरी रॉक है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए कि यहाँ पर ये आयरन आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको कॉपर देखने को मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पर आपको एल्यूमिनियम देखने को मिल रहा है। मैं एक एग्जांपल आपको बता रहा हूँ, ठीक है, कि इस रॉक से आपको आयरन देखने को मिलेगा, इससे कॉपर देखने को मिलेगा और इससे एल्यूमिनियम है। अच्छा, आयरन यहाँ पर क्या होता है कि जैसे ये पर्टिकुलर रॉक में आपको आयरन देखने को मिलता है, है ना, तो इसी पर्टिकुलर रॉक रॉक में जो है वो आयरन ही होगा। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि अगर इस पर्टिकुलर रॉक में, जैसे अभी मैंने आपको क्या बताया कि ये सारी की सारी जो है वो रॉक्स हैं, ठीक है। अब अगर मान लीजिए कि ये सारी की सारी रॉक्स यहाँ पर दी गई हैं, तो अगर मान लीजिए कि इसमें आयरन प्रेजेंट है, तो हम क्या कहते हैं कि इस पर्टिकुलर रॉक को जो है वो आयरन ओर कहते हैं। क्या कहते हैं? आयरन ओर। तो अब हमको एक बात ये समझना है कि रॉक और ओर में जो है वो डिफरेंस है, ठीक है। रॉक नॉर्मली रॉक है, लेकिन अगर इस पर्टिकुलर रॉक में आयरन यहां पर ज्यादा देखने को मिल रहा है तो इसको हम क्या बोलते हैं? आयरन की ओर बोलते हैं। मतलब आयरन जो है उसका एक्सट्रैक्शन, एक्सट्रैक्शन मतलब होता है चीजों को बाहर निकालना, तो वो चीजें यहां पर होंगी। इस पर्टिकुलर रॉक को क्या बोलेंगे? कॉपर की ओर बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे? एल्यूमिनियम की ओर बोलेंगे। अब जैसे मान लीजिए कि कॉपर है, तो कॉपर की जो रॉक होगी ना, अगर उसमें कॉपर प्रेजेंट है तो वो अलग ही ब्लू कलर की दिखाई देगी, है ना। क्यों? क्योंकि कॉपर सल्फेट वगैरह आपने सुना होगा, तो कॉपर सल्फेट जो है वो किस कलर का होता है? वो ब्लू कलर का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि उसके कलर से, उसकी डेंसिटी से, उसकी हार्डनेस से, है ना, हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज, जैसे फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है कि जो आपको सामने दिख रहा है, ठीक है, जैसे उसका कलर है ना, उसकी डेंसिटी, डेंसिटी मतलब होता है घनत्व, मतलब आप ये कह सकते हैं कि उसने कितना एरिया जो है वो यहाँ पर ऑक्यूपाई किया हुआ है। फिर उसके बाद वो हार्ड कितनी है, इसके बेसिस पे हमको पता चलेगा कि कौन सी चीजें वहां पर प्रेजेंट है। फिर उसके बाद कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे सॉल्युबिलिटी होता है। सॉल्युबिलिटी मतलब ये कितना सॉल्युबल है, है ना। जैसे अगर हम पानी में किसी चीज को डालते हैं, अगर वो यहाँ पर जल्दी पिघल गया तो इसका मतलब है इसकी सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, और अगर वो थोड़ा सा जैसे आप उसमें नमक डालते हो तो जल्दी घुल जाता है, तो उसकी सॉल्युबिलिटी ज़्यादा है, सॉल्युबल है वो, है ना। लेकिन अगर उसमें हम सैंड डालेंगे, रेत डालेंगे तो सॉल्युबल होगा क्या? नहीं होगा, तो उसकी सॉल्युबिलिटी यहाँ पर कम है। तो केमिकल प्रॉपर्टीज की मदद से भी हम क्या कर सकते हैं कि ये पता कर सकते हैं कि कौन से पर्टिकुलर रॉक में किस तरीके का जो mineral है वो आपको प्रेजेंट यहाँ पर देखने को मिलता है। तो I hope ये सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा, लेकिन हर एक चीज जो यहाँ पर अभी हम डिस्कस कर रहे हैं ये आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। अब दिमाग में यहाँ पर ये आ रहा होगा कि सर मिनरल्स तो ठीक है, अभी हमको समझ में आ गया कि मिनरल्स बेसिकली होते क्या हैं और इनको आइडेंटिफाई करने का अलग-अलग तरीका क्या होता है, ये चीज़ें हमको क्लियर हो गई। लेकिन सर मिनरल्स होते कितने हैं, है ना, मतलब क्या नंबर होगा इनका? अगर एक नंबर यहाँ पर बोला जाए कि मिनरल्स का नंबर इतना है तो नंबर्स होंगे कितने, तो और उनका क्लासिफिकेशन वगैरह किस तरीके से यहाँ पर किया जाता है, कुछ क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया है क्या, तो वो चीज़ें अब हम यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ये देखो कि हमने हेडिंग यहाँ पर देखी है टाइप्स ऑफ मिनरल्स, ठीक है, आपके बुक में भी यहाँ पर ये चीज़ें लिखी होंगी। सो बोला जा रहा है कि there are over 3000 different minerals, ठीक है, मतलब करीब यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि करीब 3000 से ज़्यादा मिनरल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। मतलब अलग-अलग तरीके के जो मिनरल्स यहाँ पर होते हैं ना, 3000 से ज़्यादा मिनरल्स यहाँ पर हैं। लेकिन अब क्या है कि अब 3000 के बारे में अब, अब हम इस पूरे के पूरे सेशन में नहीं पढ़ेंगे, उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं उनके बारे में पूरा का पूरा चैप्टर यहाँ पर आपको बात करता हुआ दिखाई देगा। लेकिन हम क्या करते हैं कि जो 3000 अलग-अलग तरीके के मिनरल्स आपको देखने को मिलते हैं on the basis of composition. Composition का मतलब यहां पर यह होता है कि जो mineral आपको देखने को मिल रहा है वो बना कैसे है। तो हम लोग क्या करते हैं कि कॉम्पोजिशन में बेसिकली जो इंग्रेडिएंट्स आपको देखने को मिलते हैं, जो अलग-अलग तरीके की चीजें यहां पर अवेलेबल हैं, उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए हमने क्या कर दिया कि मिनरल्स को यहां पर दो तरीके से यहां पर डिवाइड कर दिया। Minerals are classified mainly as metallic and non metallic minerals, ठीक है, मतलब हमने दो तरीके से इसका क्लासिफिकेशन कर दिया है, एक हमने इसको मेटेलिक बोल दिया है और एक हमने इसको नॉन मेटेलिक बोल दिया है, ठीक है। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और ये चीजें जो है आपके पेपर में क्लासिफिकेशन जो है वो डायरेक्टली यहाँ पर पूछा जा सकता है। तो हमने यहाँ पर क्या किया, हमने यहाँ पर ये मेटेलिक बोल दिया, ठीक है, और एक हमने यहाँ पर नॉन मेटेलिक बोल दिया। अब मेटेलिक में भी यहाँ पर क्या है, मेटेलिक का मतलब यहाँ पर सिंपल ये होता है कि मेटल्स, है ना, मतलब कुछ मिनरल्स जो हैं वो मेटल के फॉर्म में यहाँ पर हो सकते हैं और कुछ जो हैं वो नॉन मेटल के फॉर्म में यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। अब मेटल के फॉर्म में भी अगर आप देखोगे तो दो चीजें हैं, एक आपका फेरस देखने को मिल रहा है और एक नॉन फेरस देखने को मिल रहा है। फेरस का मतलब ये होता है कि जिसमें थोड़ा आयरन वगैरह यहाँ पर प्रेजेंट होता है, नॉन फेरस का मतलब है जिसमें आयरन वगैरह की मात्रा उतनी ज्यादा यहाँ पर बड़े स्केल पर आपको देखने को नहीं मिलती है। आगे अभी मैं आपको इसकी डेफिनेशन भी बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए मैंने आपको ये बता दिया कि मिनरल्स का क्लासिफिकेशन मेटेलिक और नॉन मेटेलिक, और मेटेलिक में अगर आप देखोगे तो फेरस मिनरल्स हैं और नॉन फेरस मिनरल्स आपको यहां पर देखने को मिल रहे हैं।
अब पहली बात अगर हम देखेंगे तो इसमें हम बात करने वाले मेटेलिक मिनरल्स की, है ना। ये मेटेलिक मिनरल्स आपको दिख रहा है, तो मेटेलिक मिनरल्स के बारे में हमारा जो डिस्कशन है अब वो यहाँ पर आगे बढ़ेगा। तो मेटेलिक मिनरल्स में अगर आप बात करोगे तो metallic minerals contain metal in raw form, है ना। मतलब वो सारे के सारे मिनरल्स, ठीक है, वो सारे के सारे मिनरल्स जिनको हम यहाँ पर मेटेलिक मिनरल्स यहाँ पर कह रहे हैं, उसमें यहाँ पर क्या होगा, आपको मेटल जो है वो देखने को मिलेगा, है ना। मतलब आपने जैसे मान लीजिए कि कोई यहाँ पर आयरन ओर आपको मिली, है ना। अब आयरन ओर से आपने यहाँ पर कुछ चीजें जो है वो एक्सट्रैक्ट करी हैं, फिर उसको आप यहाँ पर क्या करोगे, अलग अलग तरीके का ट्रीटमेंट दोगे, तो उससे उस पर्टिकुलर जो mineral आपको यहाँ पर मिला है ना, उससे क्या होगा, उससे आपको आयरन मिलेगा। और आयरन यहाँ पर क्या है, आयरन आप ये कह सकते हैं कि एक मेटल है, और आयरन मेटल है, और इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि metallic minerals contain metal in raw form, मतलब कि उसकी रॉ फॉर्म में जो है वो आपको मेटल देखने को मिलेगा। अब ऐसा नहीं होता है कि हम पर्वत में गए, है ना, अलग अलग तरीके की जो रॉक है उसको बाहर निकाला, एकदम से जो आज के टाइम पीरियड पर आपको आयरन देखने को मिलता है ना, वैसे नहीं मिलता, उसको हीट ट्रीटमेंट वगैरह देना पड़ता है। अलग अलग तरीके से हम चीज़ें जो है वो यहाँ पर उसके ऊपर एप्लीकेशन यहाँ पर करते हैं, तब हमको चीज़ें वो देखने को मिलेंगी। तो वो काफ़ी लंबी प्रोसेस यहाँ पर होती है। लेकिन आप ये कह सकते हैं कि उन सारे के सारे मिनरल्स जिनको हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं, जिनको हम मेटेलिक मिनरल्स यहाँ पर कह रहे हैं, उसमें आपको मेटल्स जो है वो रॉ फॉर्म में देखने को मिलेंगी। मतलब अगर हम मेटेलिक मिनरल्स का प्रयोग करेंगे तो उससे जो फाइनल प्रोडक्ट हमारे यहाँ पर हाथ में आएगा वो यहाँ पर क्या होगा, वो मेटल यहाँ पर होगा। Metals are hard substances that conduct heat and electricity and have a characteristic lustre और शाइन। मतलब आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पर सिंपल सी बात यहाँ पर ये है कि जो मेटल्स होते हैं, है ना, मेटल्स में अगर आप देखोगे तो वो यहाँ पर क्या है कि वो हार्ड होते हैं। जैसे आप आयरन का एग्जाम्पल ले लो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या है कि वो हीट भी यहाँ पर जो है वो कंडक्ट करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी भी कंडक्ट करते हैं। इसलिए क्या होते हैं कि जो वायर वगैरह होते हैं वो आपको मेटल्स के देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद जो हीट है, जैसे आपने आयरन वगैरह देखा होगा ना, तो वो भी किससे बना होता है, वो भी मेटल से बना होता है। क्यों? क्योंकि उसमें जैसे ही हम यहाँ पर करंट पास करते हैं तो हमको heating effect of electric current देखने को मिलता है, चीजें जो है वो यहाँ पर गर्म हो जाती हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि उनके पास यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि वो थोड़ा चमकदार भी देखने को मिले या थोड़ा उनकी चमक भी आपको कम देखने को मिले, तो दोनों पॉसिबिलिटी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। जैसे अगर आप इसमें कुछ एग्जाम्पल देखेंगे तो जैसे आयरन ओर हो गया, है ना, फिर ये बॉक्साइट हो गया, फिर मैंगनीज ओर हो गया, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। क्योंकि आयरन को देख लो, बॉक्साइट आपको देखने को मिल रहा है जिससे एल्यूमिनियम देखने को मिलेगा, फिर मैंगनीज वगैरह हो गया। ये सब यहाँ पर क्या है कि ये सब आपको एक mineral जो है वो यहाँ पर किसके एग्जाम्पल है, वो मेटेलिक मिनरल्स के एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं, ठीक है। मेटेलिक मिनरल्स जो है वो यहाँ पर फेरस भी हो सकते हैं, नॉन फेरस भी हो सकते हैं। अभी मैंने ये क्लासिफिकेशन में भी आपको बताया, मेटेलिक मिनरल्स यहाँ पर फेरस हैं और नॉन फेरस हैं। तो अब आपके एग्जामिनेशन में अगर मान लीजिए कि मेटेलिक मिनरल्स के बारे में पूछा जाएगा तो याद रखिएगा आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें रॉ फॉर्म में मेटल होता है और ये जो मेटल्स होते हैं वो हार्ड सब्सटेंसेस होते हैं, थोड़ा हार्ड आपको देखने को मिलेंगे, हीट और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट यहाँ पर करते हैं और यहाँ पर क्या है कि ये लशर और या फिर शाइन वगैरह करते हुए आपको दिखाई देते हैं। जैसे आयरन ओर हो गया, बॉक्साइट हो गया, मैग्नीज वगैरह हो गया, कुछ एग्जाम्पल्स हैं। और मेटेलिक मिनरल्स जो है ये आपको फेरस भी देखने को मिल सकते हैं और नॉन फेरस भी देखने को मिल सकते हैं, तो दोनों पॉसिबिलिटी देखने को मिलती है। अब जैसे मान लीजिए कि आपसे कोई बोले कि भाई जो फेरस मेटेलिक मिनरल्स होते हैं वो यहाँ पर क्या होते हैं, तो minerals like iron ore, manganese and chromite, ठीक है, कंटेन्स आयरन। तो आप ये कह सकते हैं कि जैसे आयरन ओर हो गया, मैग्नीज हो गया, क्रोमाइट या क्रोमाइट्स भी आप इसको कह सकते हैं, दोनों चीजें सही हैं। और इसमें यहाँ पर क्या है कि फेरस वो सारे के सारे mineral हैं जिसमें आपको आयरन देखने को मिलता है, ठीक है, जिसमें आयरन प्रेजेंट होगा उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम फेरस जो मेटेलिक mineral है उसके नाम से यहाँ पर संबोधित करते हैं। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। एग्जाम्पल्स प्लीज याद रखिएगा, एमसीक्यू वगैरह अगर आपसे पूछेंगे ना तो इस फॉर्म में जो है वो डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। दूसरी बात अगर हम देखेंगे नॉन फेरस के बारे में, a non ferrous mineral does not contain iron, ठीक है, मतलब याद रखिएगा कि जो नॉन फेरस यहाँ पर mineral होते हैं उसमें आपको आयरन देखने को नहीं मिलेगा, but may contain some other metal such as gold हो गया, सिल्वर हो गया, कॉपर, लेड वगैरह, ठीक है, ये सब चीजें आपको देखने को मिल सकती हैं। तो सिंपल सी बात यहाँ पर ये हुई कि जो फेरस यहाँ पर आपके मिनरल्स होते हैं, मेटेलिक मिनरल्स, उसमें आयरन आपको देखने को मिलेगा, और जो नॉन फेरस यहाँ पर मेटेलिक मिनरल्स होते हैं उसमें आयरन प्रेजेंट नहीं होता, इसमें कोई दूसरी जो मेटल्स होती हैं वो आपको देखने को मिलेंगी, जैसे गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, कॉपर हो गया, लेड हो गया, ये सब चीजें आपको प्रेजेंट देखने को मिलती हैं। ये सारे के सारे की पॉइंट्स हैं, की पॉइंट्स के रूप में मैं आपको चीजें यहाँ पर समझा रहा हूं ताकि कोई दिक्कत आपको ना हो, है ना, इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिनके बारे में आपको ध्यान रखना है। अब अगली बात करेंगे नॉन मेटेलिक जो मिनरल्स हैं। नॉन मेटेलिक मिनरल्स का मतलब हो गया कि जिनमें यहाँ पर क्या है कि मेटल्स नहीं है, है ना। Non metallic minerals do not contain metals, मतलब मेटल्स जो हैं वो आपको इसमें देखने को नहीं मिलती हैं। जैसे लाइमस्टोन हो गया, है ना, माइका हो गया, जिप्सम्स हो गया, ये सब यहाँ पर क्या है वो नॉन मेटेलिक मिनरल्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। जैसे लाइमस्टोन मतलब चूना वगैरह, ठीक है, माइका हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर जिप्सम आप फोटो में देख सकते हैं, क्वार्ट्ज हो गया, कैल्साइट यहाँ पर हो गए। तो अलग अलग तरीके के जो पत्थर यहाँ पर होते हैं ना, वो यहाँ पर क्या है, आप उनको कह सकते हैं कि वो सारी की सारी चीजें जो होती है वो यहाँ पर नॉन मेटेलिक जो मिनरल्स होते हैं उनके एग्जाम्पल होते हैं, जिसमें मेटल आपको देखने को नहीं मिलेगा। मेटेलिक मिनरल्स वो मिनरल्स होते हैं जिसमें मेटल प्रेजेंट होता है, नॉन मेटेलिक मिनरल्स वो मिनरल्स होते हैं जिसमें मेटल के फॉर्म में नहीं मिलेगा। The mineral fuels like coal and petroleum are also non metallic minerals, ठीक है, याद रखिएगा। जैसे फ्यूल वगैरह है, है ना, कोल वगैरह हो गया, पेट्रोलियम हो गया, तो आप ये कह सकते हैं कि ये भी यहाँ पर क्या है, ये नॉन मेटेलिक मिनरल्स हैं, है ना। नॉन मेटेलिक क्यों है? क्योंकि इनमें कोई मेटल वगैरह आपको प्रेजेंट देखने को नहीं मिलता। तो ये सिंपल सी डेफिनेशन है मेटेलिक मिनरल्स की, है ना। मेटेलिक मिनरल्स दो तरीके के होते हैं, फेरस होता है, नॉन फेरस होता है, फिर एक नॉन मेटेलिक होता है। नॉन मेटेलिक में आपको ये एग्जाम्पल वगैरह याद रखने हैं, क्योंकि एग्जाम्पल अगर आप याद रखोगे तभी क्वेश्चन जो है वो आसानी से यहाँ पर कंप्लीट हो पाएगा। अब उसके बाद अब जब हमने यहाँ पर मिनरल्स के टाइप यहाँ पर पता कर लिए हैं तो अब अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर ये जो मिनरल्स का एक्सट्रैक्शन होता है, जो हम चीजें यहाँ पर मिनरल्स को बाहर निकालते हैं रॉक वगैरह से, उसका प्रोसीजर यहाँ पर क्या होता है। सो, यहाँ पर बोला गया है कि minerals can be extracted by mining, drilling और क्वेरिंग। ठीक है, तो अब हम इन प्रोसेस के बारे में देखेंगे कि माइनिंग यहाँ पर क्या होता है, ड्रिलिंग क्या होता है और जो क्वेरिंग आपको देखने को मिलेगा, ये सब चीजें क्या होती हैं। ठीक है, तो अब अगर आप देखोगे तो एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल्स में भी यहाँ पर तीन चीजें हैं, माइनिंग हो गया, ड्रिलिंग हो गया, क्वेरिंग हो गया। और माइनिंग में भी अगर आप देखोगे तो ओपन कास्ट माइनिंग होता है और एक शाफ्ट माइनिंग आपको देखने को मिलेगा। इन सब चीजों के बारे में मैं आपको समझाऊंगा, है ना, बिल्कुल परेशान नहीं होना है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि टेबल के फॉर्मेट में मैंने आपके सामने इसलिए चीजें प्रेजेंट कर दी हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, है ना, और आप चीजें जो है वो अच्छी तरीके से समझ पाए, है ना। और पेपर में अगर आपसे मान लीजिए कि ये एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल्स के ऊपर कभी कोई क्वेश्चन यहाँ पर आता है तो आप इस तरीके से बना कर आना, बना कर आओगे ना तो फिर क्या होगा कि फिर क्वेश्चन जो है वो आपका यहाँ पर गलत नहीं होगा और प्रेजेंटेशन भी जो है वो काफी अच्छा मिलेगा। सो एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल्स में माइनिंग हो गया। माइनिंग दो तरीके की है, एक ओपन कास्ट माइनिंग है, एक है शाफ्ट माइनिंग। ठीक है, अभी क्या होता है अभी मैं आपको समझाऊंगा। फिर ड्रिलिंग हो गया और फिर आपको क्वेरिंग यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये अलग अलग तरीके की मेथड्स हैं, ठीक है, जिनसे हम क्या करते हैं कि जो मिनरल्स होते हैं ना उनका एक्सट्रैक्शन यहाँ पर करते हैं, उनको बाहर निकालते हैं। ठीक है, क्योंकि वो अभी क्या है कि अभी तो रॉक वगैरह में आपको फंसे हुए दिखाई दे रहे हैं और वहां पर अगर ये फंसे हैं तो इसका मतलब है कि उनका हम सही तरीके से प्रयोग नहीं कर पाएंगे, तो उनको बाहर निकालना जो है जरूरी है। और इसीलिए यहाँ पर क्या है कि उनका जो एक्सट्रैक्शन है वो हमको समझना पढ़ना जो है वो बहुत आवश्यक यहाँ पर हो जाता है। तो उसके बारे में हम चीज़ों को यहाँ पर अब समझने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे माइनिंग के बारे में। मैंने आपके लिए जो फोटोज वगैरह हैं वो भी यहाँ पर लगाई हैं, है ना, तो आप ये भी देख सकते हैं। जैसे अगर आप देखोगे तो ये कोयला वगैरह आपको देखने को मिल रहा है ना, तो ये क्या है, ये आपका माइनिंग वाला जो पूरा का पूरा ऑपरेशन है ये देखने को मिल रहा है। The process of taking out minerals from rocks buried under the earth surface is called mining. मतलब आप ये कह सकते हैं कि अर्थ के सरफेस के अंदर, ठीक है, जो दबे हुए हैं, है ना, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो मिनरल्स यहाँ पर क्या है, जो रॉक्स में है ना, अर्थ के अंदर जो है वो यहाँ पर दबे हैं। अब जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर क्या किया कि इस तरीके से पूरी की पूरी खुदाई करी है, है ना, और इससे आप यहाँ पर क्या कर रहे हो कि कोयला जो है वो बाहर निकाल रहे हो। तो ऐसी तो ये बाहर नहीं आ गया होगा, ऐसी तो ये सिचुएशन नहीं होगी ना। आपने क्या किया कि आपने इसको आइडेंटिफाई किया कि भाई इस तरीके की सिचुएशन जो है वो यहाँ पर हो सकती है। और आपने ये भी पढ़ा है कि जो पहले के जीव जंतु होते हैं, पेड़ पौधे वगैरह होते हैं, जब वो यहाँ पर जमीन पर दबे रहते हैं और कई सालों के बाद फिर उनमें इस तरीके से जो चेंजेस होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। तो आप यहाँ पर क्या कर रहे हो कि the process of taking out minerals from rock buried under the earth surface, earth के अंदर जो यहाँ पर रॉक्स हैं आप ये कह सकते हैं कि उसमें जो mineral यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं उनको बाहर निकालने की जो प्रोसेस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको माइनिंग बोलते हैं। तो आपसे सिंपल एक डेफिनेशन यहाँ पर पूछा जा सकता है कि माइनिंग यहाँ पर क्या होती है। तो इस तरीके से जो है वो आप यहाँ पर क्लियरली बता सकते हैं कि अर्थ जो रॉक वगैरह होता है उसमें यहाँ पर बहुत सारे मिनरल्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, तो उनको बाहर निकालने की जो प्रोसेस होती है उसको हम यहाँ पर माइनिंग कहते हैं। अब माइनिंग में मैंने आपको दो चीजें बताई थी, एक ओपन कास्ट माइनिंग बताई थी, एक शाफ्ट जो माइनिंग है वो यहाँ पर बताया था। तो अब अगली बात करेंगे ओपन कास्ट यहाँ पर जो माइनिंग है उसके बारे में। So minerals that lie at shallow depth are taken out by removing the surface layer, this is known as open cast mining. ठीक है, आपने यहाँ पर क्या कर दिया कि मतलब अब देखो मिनरल्स क्या हो सकते हैं कि जमीन के अंदर हैं, तो जमीन के अंदर क्या हो सकता है कि कुछ तो कम गहराई पर होंगे और कुछ यहाँ पर क्या होंगे कि बहुत गहराई में आपको देखने को मिलेंगे। तो जो चीजें यहाँ पर कम गहराई पर हैं, मतलब जिनको हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं, जिनको कह रहे हैं कि भाई शैलो डेप्थ में आपको देखने को मिल रहे हैं, तो उनको क्या कर सकते हैं कि केवल जो सरफेस वाली लेयर है उसको हटा दो, आप उसको आसानी से एक्सेस कर लोगे। जैसे आप ये देखोगे, अगर ये वाला एग्जाम्पल अगर आप देखो तो इसमें क्या है कि इसमें बहुत अंदर गए हैं क्या हम, बिल्कुल नहीं गए। तो यहाँ पर क्या है कि ऊपर की जो सरफेस है उसको आपने हटा लिया और उसके बाद जो कोल वगैरह है उसका डायरेक्ट एक्सेस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो सिंपल सी बात यहाँ पर ये होती है कि अगर मान लीजिए कि चीजें बहुत ज्यादा डेप्थ में यहाँ पर नहीं है, केवल सरफेस लेयर को हटाने से ही हमारा काम यहाँ पर बन जाएगा, तो इस तरीके की जो माइनिंग होती है इसको हम यहाँ पर ओपन कास्ट जो माइनिंग है वो यहाँ पर कहते हैं, है ना। मतलब सरफेस हटा दो और चीजों का एक्सेस आपको आसानी से यहाँ पर मिल जाएगा, तो इसको हम यहाँ पर ओपन कास्ट माइनिंग जो है वो यहाँ पर कहते हैं। ठीक है, एक पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है। फिर उसके बाद एक होता है शाफ्ट माइनिंग। शाफ्ट माइनिंग का मतलब होता है कि डीप बोर्स, है ना, जैसे बोरिंग यहाँ पर होगी कि पहले यहाँ पर क्या करोगे कि बहुत नीचे है, तो अब बहुत नीचे यहाँ पर होता है तो क्या होता है कि आपने टीवी वगैरह में भी यहाँ पर देखा होगा कि यहाँ पर क्या होता है कि पहले गड्ढा किया जाता है, है ना, फिर उसमें यहाँ पर क्या होता है कि आपने देखा होगा कि वो ऑटोमेटिक लिफ्ट वगैरह भी होती है जिससे वो नीचे जाते हैं और फिर नीचे जाकर वो काम करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर क्या है कि deep bores called shaft have to be made to reach minerals deposit that lie at great depth. ठीक है, मतलब कि वो बहुत गहराई में यहाँ पर होते हैं और इस वजह से यहाँ पर क्या करते हैं कि बोरिंग वगैरह हम करते हैं। ठीक है, जैसे आपने क्या किया कि गड्ढा किया, गड्ढे से आप नीचे गए, फिर वहां पर जाकर आपको मिनरल्स जो है वो मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि केवल आपने सरफेस यहाँ पर हटा दी तो आप उन मिनरल्स का आसानी से एक्सेस कर पाओगे। ठीक है, पहले आपको यहाँ पर गड्ढा करना पड़ेगा, उस गड्ढे को हम यहाँ पर शाफ्ट कहते हैं। तो शाफ्ट के तहत आप यहाँ पर नीचे जाओगे और नीचे जाकर फिर उसके ऊपर काम करके आपको मिनरल्स वगैरह देखने को मिलेंगे। तो ऐसी जो यहाँ पर माइनिंग होती है इसको हम क्या बोलते हैं, शाफ्ट माइनिंग। तो याद रखिएगा कि अगर आपसे मान लो कि एक नंबर में क्वेश्चन ये पूछा जाए कि अगर मान लीजिए कि मिनरल्स जो है वो कम डेप्थ में है और हमें अगर उनका एक्सेस करना है, उनको बाहर निकालना है, तो किस तरीके की माइनिंग होगी, ओपन कास्ट माइनिंग होगी, है ना। लेकिन अगर मान लीजिए कि मिनरल्स जो है वो आपको ज्यादा डेप्थ में यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, तो ऐसे केस में जो माइनिंग होती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम शाफ्ट माइनिंग जो है वो यहाँ पर कहते हैं। I hope आपको ये चीजें समझ में आ रही होंगी कि कैसे कैसे यहाँ पर अलग-अलग तरीके की माइनिंग आपको देखने को मिल रही है। कोई भी डाउट अगर होता है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, आप उसमें अपने डाउट जो है वो मेंशन करिएगा। रीजनेबल डाउट पूछा करो, ठीक है। हाय हेलो तो ठीक है, मैं सबको हाय हेलो बोल ही देता हूँ आकर, है ना। हाय हेलो नहीं, आप यहाँ पर ये पूछो कि आपको चैप्टर में जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर लग रहा है वो यहाँ पर क्या है। अगर आपके कोई डाउट है तो उन चीज़ों को यहाँ पर पूछिए ताकि आपका अपलिफ्टमेंट जो है वो यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिले, ठीक है। बाकी मैं हाय हेलो तो सबके साथ करते ही हूँ, ठीक है। चलिए अभी अगली बात करते हैं ड्रिलिंग के बारे में। तो ड्रिलिंग में बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि ड्रिल करना, जैसे आप ये देख सकते हैं ना, ये ड्रिल मशीन है, जैसे वो घर में भी हमारे ड्रिलिंग मशीन वाली आते हैं ना, कहीं पर अगर होल वगैरह करना होता है, लेकिन ये क्या है कि ये चीजें हम ड्रिल के माध्यम से करेंगे। अच्छा, अभी यहाँ पर क्या है कि शाफ्ट माइनिंग जो है और ड्रिलिंग है ना, इसमें आपको डिफरेंस यहाँ पर समझना है कि ये क्या है कि देखो आपको दिख रहा है ना, ये शाफ्ट है, है ना, इस तरीके से आप अंदर की तरफ जाओगे और फिर अलग-अलग तरीके से यहाँ पर काम होगा। ड्रिलिंग जो है वो यहाँ पर क्या है कि वो डिफरेंट है, उसमें आप अंदर नहीं जा रहे हो, बस ड्रिल कर रहे हो। सो पेट्रोलियम और natural gas occur far below the earth surface, मतलब कि बहुत नीचे मिलते हैं पेट्रोलियम और नेचुरल गैस, ठीक है। जो क्रूड ऑयल वगैरह होता है ना, क्रूड ऑयल बेसिकली क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि हम लोग अभी आज के टाइम पीरियड पर पेट्रोल डीजल वगैरह ये सब चीज यूज करते हैं, तो पेट्रोल डीजल ऐसे नहीं आता है, है ना। हम जो यहाँ पर दूसरी कंट्रीज से पेट्रोलियम खरीदते हैं वो क्रूड ऑयल के रूप में खरीदते हैं। फिर क्रूड ऑयल को हम यहाँ पर क्या करते हैं, इसका डिस्टिलेशन वगैरह करते हैं, रिफाइनिंग वगैरह करते हैं, उसके बाद अलग-अलग तरीके के जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं वो हमको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। सो पेट्रोलियम और natural gas occur far below the earth surface, मतलब कि अर्थ सरफेस के बहुत नीचे होते हैं। Deep wells are bored to taken out, take them out, this is called the drilling. और इसी वजह से यहाँ पर क्या होता है कि बहुत बड़े-बड़े जो कुएँ वगैरह होते हैं ना, वो यहाँ पर खोदे जाते हैं, है ना, मतलब उनकी ड्रिलिंग होती है। जैसे ये लोग क्या कर रहे हैं, ये ड्रिलिंग कर रहे हैं, तो ड्रिलिंग यहाँ पर होगी और ड्रिलिंग के बाद फिर क्या होगा कि उस कुएँ में जो है वो आपको नीचे से जो ऑयल वगैरह होता है, क्रूड ऑयल वगैरह, वो आपको देखने को मिलेगा, फिर हम उसको बाहर निकालते हैं। तो ये चीज जो होती है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम ड्रिलिंग प्रोसेस जो है वो कहते हैं। तो याद रखिएगा, पेट्रोलियम और नेचुरल जो यहाँ पर आपके गैस होते हैं, ठीक है, जो कि अर्थ के बहुत सरफेस के नीचे देखने को मिलते हैं, उनको बाहर लाने के लिए किस प्रोसेस का यूज होता है उसको हम ड्रिलिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन जो है वो एक नंबर में डायरेक्टली आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेरिंग के बारे में। So mineral that lie near the surface are simply dug out by the process known as quarrying, ठीक है। अगर मान लीजिए कि बहुत ज्यादा नीचे की तरफ है, है ना, मतलब बहुत ज्यादा, जैसे ये वाला अगर आप देखोगे तो ओपन कास्ट माइनिंग में यहाँ पर क्या है कि ओपन कास्ट माइनिंग में थोड़ा आपको नीचे जाना पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात यहाँ पर क्या है कि आपको जो है पूरी की पूरी जो अर्थ की सरफेस है वो हटाओगे, उसके बाद यहाँ पर करोगे, ठीक है। जैसे आप इस फोटो में देखोगे तो आपको अच्छे से क्लियरिटी मिलेगी, इतनी तो खुदाई करनी पड़ेगी।
लेकिन अगर मान लीजिए कि क्वेरिंग के बारे में हम बात कर रहे हैं तो mineral that lie near the surface, मतलब कि सरफेस के बहुत पास में है, है ना, बहुत बड़े स्केल पर आपको काम नहीं करना पड़ रहा है, तो बहुत सरफेस के पास में उनको सिंपली यहाँ पर क्या करेंगे, खुदाई करेंगे और उसको बाहर निकाल लाएंगे, तो इसको हम यहाँ पर उत्खनन बोलते हैं। हिंदी में अगर हम देखेंगे ना तो इसको उत्खनन बोलते हैं कि मतलब सिंपली आप यहाँ पर क्या करने वाले हो, थोड़ी सी खुदाई करोगे और खुदाई करने से वो जो चीजें हैं वो यहाँ पर आपको बाहर निकलती हुई दिखाई देंगी, ठीक है। तो ये होता है आपका क्वेरिंग प्रोसेस। तो कभी भी अगर मान लीजिए कि मिनरल्स को बाहर निकालने की टेक्निक्स यहाँ पर आएंगी, है ना, तो माइनिंग हो गया, ड्रिलिंग हो गया, क्वेरिंग हो गया। माइनिंग में भी एक हो गया ओपन कास्ट माइनिंग और एक यहाँ पर हो गया शाफ्ट माइनिंग। तो सबके डिफरेंस यहाँ पर क्या है, सबकी डेफिनेशंस यहाँ पर क्या है, कौन कौन सी चीज किस तरीके से बाहर निकाली जाती है, ये सब चीजें मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दी है, ठीक है। सिंपल सिंपल चीजें हैं, अगर आप बुक में भी देखोगे तो यही सब चीजें जो है वो क्लियरली यहाँ पर मेंशन करी गई हैं, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो मिनरल्स अगर in different types of rocks, ठीक है, जो भी मिनरल्स यहाँ पर होते हैं, मैंने आपको ये बता ही दिया है कि भाई वो रॉक्स में यहाँ पर होते हैं, लेकिन रॉक्स भी अगर आप देखोगे तो अलग अलग तरीके की रॉक्स होती हैं, है ना। जैसे आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, सेडिमेंट्री रॉक हो गया, है ना, इग्नियस रॉक हो गया, मेटामॉर्फिक रॉक हो गया। जैसे इग्नियस रॉक क्या होता है कि जैसे आप सभी को पता है कि वॉल्केनो है, है ना, वॉल्केनो में नीचे यहाँ पर क्या होता है, जब जो धरती के नीचे जो लिक्विड वाला मटेरियल होता है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, मैग्मा, है ना। जब वो धरती के नीचे है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर अगर हम इस तरीके से कोई एक सरफेस यहाँ पर इस तरीके से हमने एक यहाँ पर ये बना दिया, ठीक है, मतलब ये आपका इस तरीके से जो है ये यहाँ पर ऐसे ऐसे करके जो है वो इरप्ट होगा, ठीक है। ये हमने बना दिया एक तरीके का, क्या है ये, ये आपका वोल्केनो है। अभी जो लिक्विड पार्टिकल यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है ना, जो यहाँ पर क्या होगा, बाहर निकलेगा, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं मैग्मा। मतलब कि जब लिक्विड धरती के अंदर होता है, है ना, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं मैग्मा। और जब वो वोल्केनो के माध्यम से बाहर आ जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, लावा, ठीक है। तो there is a difference between magma and lava. अब जब लावा यहां पर बाहर निकला है तो वो क्या होगा, वो सॉलिड के रूप में होगा, है ना, सॉलिडिफाई होगा, सॉलिडिफाई होगा, सॉलिडिफाई होगा और फाइनली जो है वो सॉलिड हो जाएगा। तो सॉलिड होने से जिस तरीके की रॉक यहां पर बनती है उसको हम बोलते हैं इग्नियस रॉक, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इग्नियस रॉक। जैसे ग्रेनाइट वगैरह है, है ना, ये सब किसका एग्जाम्पल है, ये सब आपको इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद एक रॉक होती है जिसको बोलते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स। अब जैसे मान लीजिए कि बहुत सारी रॉक्स बन गई हैं, है ना, जैसे इग्नियस रॉक भी आपको बनती हुई दिखाई दे रही है, तो टेम्परेचर चेंज हो रहा है, है ना, बारिश यहाँ पर हो रही है, फिर हवाएं यहाँ पर चल रही हैं, तो आपने देखा होगा कि रॉक की जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या है कि एक प्रोसेस होती है जिसको बोलते हैं वेदरिंग। वेदरिंग का मतलब ये होता है कि जब रॉक छोटे छोटे पार्टिकल्स में ब्रेकडाउन यहाँ पर होती है तो वो प्रोसेस यहाँ पर ये क्या कहलाती है, इसको हम वेदरिंग बोलते हैं। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि रॉक के छोटे छोटे पार्टिकल्स होंगे, पानी बरसेगा, नदियां होंगी, हवा चलेगी, तो छोटे छोटे पार्टिकल्स जो हैं वो एक जगह से उड़कर दूसरी जगह पर आएंगे। अच्छा, ये जो छोटे छोटे पार्टिकल्स आपको देखने को मिलते हैं ना, जो रॉक से टूटकर यहाँ पर बने हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं सेडिमेंट्स।
ठीक है, इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं सेडिमेंट्स। अब क्या होगा कि ये उड़कर जाएंगे और यहां पर इस तरीके से डिपॉजिट होने लगेंगे, है ना। तो ऐसे बहुत सालों तक ये प्रोसेस चलती रहेगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि आपको यहां पर एक रॉक जो है वो फॉर्मेशन होती हुई दिखाई देगी, जिसको हम सेडिमेंट्री रॉक्स यहां पर कहते हैं, ठीक है। तो इग्नियस रॉक हो गया, सेडिमेंट्री रॉक हो गया। अब अगर मान लीजिए कि हम यहां पर बात करें कि टेम्परेचर चेंज होता है, है ना, और प्रेशर यहां पर चेंज होता है, तो कुछ इग्नियस रॉक, सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती हैं वो किसी दूसरे यहां पर जो फॉर्म, फॉर्म है ना उसमें कन्वर्ट होती हुई दिखाई देती हैं। तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम मेटामॉर्फिक जो रॉक्स है वो यहां पर कहते हैं। जैसे सेडिमेंट्री रॉक्स का एग्जांपल लाइमस्टोन वगैरह हो गया, है ना। फिर उसके बाद मेटामॉर्फिक जो है उसका एग्जांपल मार्बल वगैरह हो गया, नीस एक होता है, ठीक है, उसको भी हम बोलते हैं। आगे की क्लासेस में आप पढ़ोगे, लेकिन एक जनरल टर्म मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। तो मिनरल्स क्या होते हैं कि अलग-अलग तरीके के जो यहाँ पर रॉक्स है ना उसमें आपको यहाँ पर ये देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब उसी तरीके की चीजें बताई गई हैं, चाक बताया गया, सैंड स्टोन हो गया, है ना, फिर उसके बाद ये लाइमस्टोन के अलग-अलग टाइप वगैरह बताए गए हैं। तो ये सब आपको रॉक्स के एग्जाम्पल दिए गए हैं। Some are found in igneous rocks, some in the metamorphic rock, while others occur in the sedimentary rock. मतलब कि जितने भी अलग-अलग तरीके की रॉक्स हैं, चाहे वो इग्नियस रॉक हो, चाहे वो मेटामॉर्फिक रॉक हो, चाहे वो सेडिमेंट्री रॉक्स हो, सभी में आपको जो मिनरल्स होते हैं वो देखने को मिलते हैं। Generally metallic minerals are found in the igneous and metamorphic rock formation that form large plateaus, ठीक है। तो आप यहां पर यह कह सकते हैं कि अब इसमें एक चीज आपको एक नंबर का क्वेश्चन दिख रहा होगा, तो याद रखिएगा कि जो मेटेलिक मिनरल्स होते हैं वो igneous and metamorphic rock formation में देखने को मिलते हैं, जिससे यहां पर क्या है कि बहुत सारे प्लेटूज वगैरह जो हैं उसका फॉर्मेशन हुआ। मतलब जो प्लेटूज वगैरह होते हैं वो इग्नियस और जो मेटामॉर्फिक रॉक है उनसे यहां पर मिलकर बने हैं, और इसीलिए मेटेलिक जो मिनरल्स यहां पर होते हैं वो मेटामॉर्फिक और इग्नियस में मिलते हैं। ये एक नंबर का क्वेश्चन जो है वो प्यारा सा मुस्कुराता हुआ है ना आपके सामने देखने को मिल रहा है, तो इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। Iron ore in North Sweden, copper and nickel deposit in Ontario Canada, iron nickel chromites and platinum in South Africa are examples of minerals found in the igneous and metamorphic rocks, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि कुछ कंट्रीज के एग्जांपल दिए गए, हम इंडिया के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन यहां पर क्या है कि इंटरनेशनल लेवल पर जो अलग-अलग जगह हैं जहां पर अलग-अलग तरीके के आपको यहां पर मिनरल्स वगैरह देखने को मिलते हैं, वो आप देख सकते हैं कि प्रेजेंट किए गए हैं। जैसे आयरन ओर है, ठीक है, वो यहाँ पर स्वीडन में है, ठीक है। फिर उसके बाद कॉपर और निकल आपको दिया गया है, ठीक है, कॉपर और निकल ये आपको अंटारियो कनाडा में देखने को मिलेगा, ठीक है। Iron nickel chromite and platinum जो साउथ अफ्रीका में है, ये कुछ एग्जाम्पल हैं जहां पर क्या होते हैं कि ये सारे के सारे मिनरल्स अगर आप देखोगे तो ये इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स में है। कॉपर भी जो है वो एक मेटल है, है ना, निकल भी है, फिर आयरन भी है, क्रोमियम वगैरह भी हो गया, प्लेटिनियम वगैरह हो गया। ये सब क्या है कि ये अलग अलग तरीके के जो आपके मेटेलिक मिनरल्स होते हैं वो यहाँ पर होते हैं। और मेटेलिक मिनरल्स में अगर आप देखोगे तो ये अलग अलग पोजीशंस आपको दी गई हैं, जिसमें यहाँ पर ये बताया गया कि इन लोकेशंस पर, है ना, क्या होता है कि जो इग्नियस रॉक है या जो आपकी यहाँ पर मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं उसमें जो मेटेलिक यहाँ पर मिनरल्स होते हैं वो आपको प्रेजेंट देखने को मिल रहे हैं। तो ये कुछ चीज़ें आपको बताई गई हैं अलग अलग लोकेशंस के बारे में। स्वीडन है, है ना, ओंटारियो कनाडा में आपको देखने को मिलेगा, साउथ अफ्रीका में चीज़ें देखने को मिलेंगी। थोड़ा एग्जाम्पल आपको याद रखना पड़ेगा ताकि अगर इस तरीके का कोई क्वेश्चन यहाँ पर आए तो आप आसानी से इन चीज़ों को यहाँ पर लिख लें, ठीक है। तो ये याद रखना है, स्वीडन में आयरन ओर हो गया, कॉपर निकल जो है ओंटारियो कनाडा में आपको देखने को मिलेगा, आयरन निकल क्रोमाइट और प्लेटिनम जो है साउथ अफ्रीका में। तो यहाँ पर जो रॉक्स हैं वो कैसी हैं, वो इग्नियस और मेटामॉर्फिक जो रॉक्स हैं वो आपको देखने को मिल रही हैं, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। समझ में आ रहा है ना सब कुछ? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि लोकेशंस बोलेंगे सर कि लोकेशंस कैसे याद होंगी, है ना। तो जो चीज आपको याद नहीं हो रही है उनको अलग से नोट करके रख लो, है ना। उसको तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, एक हफ्ते, दस दिन, उनको अगर आप रिवाइज करते रहोगे ना तो एकदम टिप पे याद हो जाएंगे आपको, है ना। लेकिन अब इनको याद तो करना पड़ेगा, है ना। अब उसमें तो कोई वही नहीं है। अब ये ओंटारियो जो है ये कनाडा में आपको देखने को मिल रहा है, तो ये आपको पता होना चाहिए, है ना। अब इसका कोई शॉर्ट ट्रिक तो नहीं है कि इसको याद करने का कोई शॉर्ट ट्रिक होगा, ठीक है। तो इसको अगर आप रिवाइज करते रहोगे रेगुलर बेसिस पे तो फिर ये चीजें आपको एकदम क्लियर कट पता चल जाएंगी। उसके बाद अगर आप देखोगे sedimentary rock formation of plains and young fold mountains contain non metallic minerals like limestone, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो जो सेडिमेंट्री रॉक्स हैं, ठीक है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था ना लाइमस्टोन वाला, लाइमस्टोन को मैंने क्या बोला था, सेडिमेंट्री रॉक बताया था। और फिर उसके बाद क्या है कि sedimentary rock formations of plains, है ना, मतलब कि जो प्लेन्स होते हैं वहां पर जो सेडिमेंट्री रॉक का फॉर्मेशन होता है, सेडिमेंट्री रॉक का फॉर्मेशन कैसे होगा, जो इग्नियस रॉक है उनके छोटे छोटे पार्टिकल्स होंगे जिनको हम सेडिमेंट्स कहते हैं, वो पानी के माध्यम से, एयर के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह पर जाएंगे, डिपॉजिट होंगे। तो जब वो डिपॉजिट यहाँ पर होते हैं तो सेडिमेंट्स का डिपोजिशन जो होता है उसको हम सेडिमेंट्री रॉक के फॉर्मेशन के रूप में यहाँ पर देख सकते हैं। तो प्लेन में यहाँ पर यह है young fold mountain. Fold mountain का अगर एग्जाम्पल देखोगे तो जैसे यहाँ पर क्या होता है कि भाई जैसे हिमालय है, है ना, हिमालय क्या है, यंग फोल्ड माउंटेन है। अब देखो यंग फोल्ड माउंटेन का मतलब क्या होता है ये मैं आपको समझाता हूं, ठीक है, जस्ट गिव मी वन मिनट। अब अगर मान लीजिए आपको ये पता है कि हमारे धरती के जो अंदर है, है ना, वहां पर आपको अलग अलग तरीके की प्लेट्स देखने को मिलती हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स, ठीक है। आप जब यहाँ पर क्लास नाइन्थ में आओगे ना तब आपको ये चीजें पढ़ने को मिलेंगी, समझने को मिलेंगी, ठीक है। अभी मैं आपको एक छोटा सा लॉजिक बता देता हूँ। अब जैसे मान लीजिए कि ये प्लेट्स हैं, ठीक है। अब प्लेट्स में दो तरीके की मूवमेंट हो सकती है, एक प्लेट ये है, एक प्लेट ये है, दो प्लेट्स हैं, है ना। ऐसी बहुत सारी प्लेट्स आपको देखने को मिलती हैं अर्थ के इंटीरियर में। अगर मान लीजिए कि दो प्लेट्स हैं, अब इनके बीच में दोनों एक साइड में भी मोशन कर सकती हैं, दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में भी मोशन कर सकती हैं, दोनों में चीजें यहां पर हो गई।
अगर मान लीजिए कि प्लेट्स की मोशन ऑपोजिट डायरेक्शन में है, है ना, दोनों क्या कर रही हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में मोशन कर रही हैं। जैसे आप लोगों को पता होगा, जैसे यहां पर एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लीजिए कि एक पर्वत श्रृंखला ये है और एक पर्वत श्रृंखला जो है वो ये है, ठीक है। इसका नाम यहाँ पर क्या है, इसका नाम है विंध्याचल, ठीक है। इसका नाम क्या है, ये मध्य प्रदेश की बात हो रही है, ठीक है। ये विंध्याचल हो गया और इसका नाम यहाँ पर क्या है, ये सतपुड़ा है। अब दो प्लेट्स है, इस प्लेट की मूवमेंट इधर है और इस प्लेट की मूवमेंट जो है वो इधर है, ठीक है। दिख रहा है ना, दोनों की अपोजिट डायरेक्शन में। और आपको पता है कि विंध्याचल और सतपुड़ा के बीच में एक नदी बहती है जिसको हम बोलते हैं माँ नर्मदा रिवर जो है वो यहाँ पर फ्लो करती है, मतलब नर्मदा रिवर फ्लो कर रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सर बीच में जगह कैसे आ गई जो नर्मदा रिवर फ्लो कर रही है। तो जब भी यहाँ पर प्लेट्स की मोशन ऑपोजिट डायरेक्शन में होती है तो हमको याद रखना है कि एक फॉल्ट क्रिएट होता है, ठीक है। क्या क्रिएट होता है, एक फॉल्ट, और इस प्रोसेस को जो है हम बोलते हैं फॉल्टिंग, है ना। बोलते नहीं है कि यहाँ पर क्या है कि नर्मदा रिवर जो है वो यहाँ पर फॉल्ट जो है वो यहाँ पर क्रिएट होता है, उसकी वजह से यहाँ पर बहती है, तो जगह बन जाती है, तो नर्मदा रिवर जो है इसलिए यहाँ पर फ्लो करती है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए कि दोनों चीजों की मोशन जो है वो सेम डायरेक्शन में है, सेम डायरेक्शन का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि ये एक प्लेट, ये एक प्लेट, दोनों ऐसे मूव कर रही हैं सेम डायरेक्शन में। तो सेम डायरेक्शन में जब यहाँ पर ये मूव करती है ना, तो इनके बीच में क्या होता है, फोल्ड क्रिएट होता है, है ना। ऐसे जो है वो आपको फोल्ड क्रिएट होता हुआ दिखाई देगा और सेडिमेंट्स वगैरह रहते हैं, तो इस तरीके से ये फोल्डिंग क्रिएट होती है। तो फोल्डिंग क्रिएट होने की वजह से जो है वो यहाँ पर क्या होता है कि चीजें ऊपर की तरफ उठती हुई दिखाई देती हैं और इसी फोल्डिंग से जो है वो आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर जो आपका हिमालय है वो देखने को मिलता है। और इसी वजह से हम हिमालय को यहाँ पर क्या बोलते हैं, यंग फोल्ड माउंटेन कहते हैं। यंग इसलिए बोलते हैं क्योंकि करीब 70 मिलियन ईयर से वो पुराना यहाँ पर हिमालय है, ठीक है। तो वहां पर अगर आप देखोगे तो क्या होगा कि वहां पर नॉन मेटेलिक मिनरल्स हैं। तो मेटेलिक मिनरल्स कहां पर मिलते हैं, इग्नियस रॉक में, मेटामॉर्फिक रॉक में। नॉन मेटेलिक जो मिनरल्स यहाँ पर होते हैं वो कहां पर मिलते हैं, जो सेडिमेंट्री रॉक्स यहाँ पर होती है प्लेन्स में, और जो यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं वहां पर आपको नॉन मेटेलिक मिनरल्स जो हैं जैसे कि लाइमस्टोन वगैरह होता है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर समझाया गया है, इस बात को आपको अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। Limestone deposit of Caucasus region of France, manganese deposit of Georgia and Ukraine and phosphate beds of Algeria are some examples. सब एग्जाम्पल दिए गए हैं। जैसे लाइमस्टोन अगर आप देखोगे तो ये कॉकेसस रीजन आपको देखने को मिलेगा फ्रांस में। फिर मैंगनीज के डिपॉजिट अगर आप देखोगे तो जॉर्जिया, यूक्रेन और फॉस्फेट वगैरह जो है वो आपको अल्जीरिया में देखने को मिलेंगे, जो यहाँ पर क्या है कि सेडिमेंट्री रॉक्स में मिलने वाले अलग अलग तरीके के मिनरल्स हैं जो आपको यहाँ पर बताए गए हैं, ठीक है।
Mineral fuel such as coal and petroleum are also found in sedimentary strata. ठीक है, तो सिंपल सी बात यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, upsc ने भी ये क्वेश्चन यहाँ पर डायरेक्टली पूछा हुआ है कि मिनरल्स और फ्यूल्स जो हैं वो किस तरीके के यहाँ पर जो रॉक्स होते हैं उसमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, जैसे हमने मेटेलिक वाले की बात कर ली, जो नॉन मेटेलिक मिनरल्स है उनके बारे में हमने बात कर ली, लेकिन आपसे ये पूछा जा सकता है कि जैसे कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, फ्यूल वगैरह हो गए, ये कहाँ पर मिलते हैं? तो याद रखिएगा ये आपको सेडिमेंट्री रॉक्स में देखने को मिलेंगे, स्ट्राटा या रॉक्स आप कुछ भी बोल सकते हैं, वहां पर जो चीजें हैं वहां पर आपको प्रेजेंट देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, है ना, कि कौन कौन सी चीज किस तरीके के रॉक्स में होती है। रॉक्स का एक बेसिक इंट्रोडक्शन भी मैंने आपको बता दिया कि जो इग्नियस रॉक है, मेटामॉर्फिक रॉक है, सेडिमेंट्री रॉक है, वो कैसे बनती है, उनके एग्जाम्पल्स वगैरह क्या हो सकते हैं, और जो अलग अलग तरीके के मिनरल्स होते हैं वो कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, ये भी चीज़ें मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस कर ली है। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट आपको समझ में आ रहे होंगे। बाकी आप देख सकते हैं अलग अलग तरीके के रॉक्स यहाँ पर आपके सामने प्रेजेंट किए गए हैं और अलग अलग तरीके का शेप है इनका, अलग अलग तरीके का करल कलर है, तो इस तरीके से ये डिफ्रेंशिएशन जो है वो आप यहाँ पर आसानी से कर सकते हो। ठीक है, अब हमने यहाँ पर ये देख लिया कि भाई जो भी अलग अलग तरीके के टाइप्स ऑफ मिनरल्स यहाँ पर हैं, फिर उसके बाद मैंने आपको डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मिनरल्स में ये सब चीज़ें यहाँ पर बताई है ना कि कौन कौन से रॉक में किस तरीके के मिनरल्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि मैं कॉन्टिनेंट वाइज यहाँ पर बात करूं, है ना, कि कौन से कॉन्टिनेंट में कहाँ पर कितने मिनरल्स हैं और उन कॉन्टिनेंट्स में से कौन कौन सी कंट्रीज हैं, कहाँ पर किस तरीके के मिनरल्स यहाँ पर प्रेजेंट हैं, तो वो जानना भी चीज़ें जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो अब उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। जैसे अगर आप पहली बात यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि आपको एशिया के बारे में पता है होना चाहिए। ठीक है, एशिया के बारे में बात करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इंडिया देखने को मिल रहा है, ये चाइना देखने को मिल रहा है, तो ये सभी कंट्रीज हैं जो कि एशियन कॉन्टिनेंट के अंतर्गत आपको देखने को मिलती हैं। तो अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि चाइना और इंडिया जो है यहाँ पर क्या है कि आयरन ओर के डिपॉजिट जो है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे। ठीक है, इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि वो पर्टिकुलर रॉक जहां पर आयरन की मात्रा बहुत ज्यादा प्रेजेंट है, वो आयरन ओर के जो डिपॉजिट्स होते हैं वो चाइना में और इंडिया में आपको बड़े स्केल पर देखने, देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो दो कंट्री यहां पर कौन कौन सी, वो एशिया में आयरन के लिए चाइना हो गई और इंडिया हो गई। The continent produces more than half of the world's tin. ठीक है, मतलब कि एशिया में आप ये कह सकते हैं कि जितना भी टिन होता है, ठीक है, टिन भी एक तरीके का mineral है, आप यहां पर ये कह सकते हैं कि जितना भी टिन का प्रोडक्शन यहां पर होता है उसका आधे से ज्यादा जो है वो कहां पर होता है, वो एशिया में होता है। ठीक है, तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि कौन सा कॉन्टिनेंट है जहां पर दुनिया में जितना भी टिन का प्रोडक्शन यहां पर होता है टोटल, है ना, उसका आधे से ज्यादा इस कॉन्टिनेंट में होता है, उस कॉन्टिनेंट का नाम बताओ, तो वो यहां पर कौन सा हो गया, वो एशिया हो गया। तो हम इस किसकी बात कर रहे हैं, हम टिन की बात कर रहे हैं।
China, Malaysia and Indonesia are among the world's leading tin producer, ठीक है। अब इसमें भी अगर आप देखोगे तो टिन प्रोड्यूसर जो यहाँ पर कंट्रीज हैं, इसमें अगर आप देखोगे तो ये चाइना हो गया, मलेशिया हो गया और इंडोनेशिया आपको देखने को मिल रहा है। तो चाइना तो मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया कि चाइना कहाँ पर प्रेजेंट है, ये चाइना हो गया। फिर उसके बाद मलेशिया, ये हो गया आपका मलेशिया यहाँ पर, और नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको इंडोनेशिया देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो चाइना, मलेशिया और इंडोनेशिया, यहाँ पर जो टिन है उसका प्रोडक्शन बड़े स्केल पर देखने को मिलता है। फिर उसके बाद China also leads in production of lead, ठीक है, एंटीमनी एंड टंगस्टन, ठीक है। तो ये कुछ और यहाँ पर अलग अलग तरीके के मिनरल्स हैं, जैसे लेड हो गया, एंटीमनी हो गया और टंगस्टन हो गया, ठीक है। ये सब चीजें I hope आपने साइंस में यहाँ पर पढ़ी होंगी, ठीक है। जैसे टंगस्टन बेसिकली जो बल्ब का फिलामेंट होता है ना, जैसे बल्ब में अगर आपने देखा होगा जो पुराने बल्ब आते थे, है ना, येलो कलर वाले, तो उसमें अगर आप देखोगे तो बल्ब का जो फिलामेंट होता था वो किसका बना होता है, वो टंगस्टन का यहाँ पर बना होता है, है ना। जैसे वो जलता है नहीं है फिलामेंट, जब बल्ब जलता है तो उसके अंदर आपको लगता होगा एक चीज जल रही है, तो टंगस्टन का बना होता है। सो लेड हो गया, एंटीमनी हो गया, टंगस्टन हो गया, ये सब चीजें यहाँ पर क्या होती हैं आप ये देख सकते हैं। इन सब चीजों में चाइना जो है वो यहाँ पर नंबर वन कंट्री देखने को मिल रहा है। एशिया में आपको यहाँ पर डिपॉजिट मैंगनीज के भी देखने को मिलते हैं, बॉक्साइट को भी देखने को मिलते हैं, निकल को भी देखने को मिलते हैं, जिंक और कॉपर, है ना। इन सभी जो यहाँ पर मिनरल्स हैं, चाहे वो मैंगनीज हो, चाहे वो बॉक्साइट हो, चाहे वो निकल हो, जिंक हो, कॉपर हो, इन सब का भी जो यहाँ पर डिपॉजिट होता है वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो सिंपल सी बात यहाँ पर क्या हो गई भाई, सिंपल सी बात अगर हम चाइना को थोड़ा समराइज यहाँ पर करेंगे तो चाइना में सॉरी जो एशिया कॉन्टिनेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, चाइना को नहीं, एशिया कॉन्टिनेंट को अगर हम यहाँ पर थोड़ा समराइज करेंगे तो चाइना और इंडिया में आयरन ओर जो है वो डिपॉजिट्स हैं। फिर उसके बाद जितना भी यहाँ पर दुनिया भर में प्रोडक्शन होता है टिन का, है ना, उससे ज़्यादा जो है, आधे से ज़्यादा वो एशिया कॉन्टिनेंट में होता है। चाइना, मलेशिया और इंडोनेशिया जो है ये टिन के प्रोडक्शन में नंबर वन कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद चाइना में लेड, एंटीमनी और टंगस्टन का प्रोडक्शन भी बहुत होता है। और एशिया में अगर हम बात करेंगे तो मैग्नीज, बॉक्साइट, निकल, जिंक और कॉपर, है ना, ये सब चीज़ें भी बड़े स्केल पर आपको इनके डिपॉजिट्स जो हैं ये भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ें आपको एशिया के बारे में यहाँ पर बताई गई हैं। थोड़ा जानकारी होनी चाहिए और जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, तो वो आपको लिखना पड़ेगा। जैसे अगर आप देखेंगे यहां पर आपको बताया गया है कि world distribution of iron, copper and bauxite, ठीक है भाई, आयरन कहां पर है, कॉपर कहां पर है, बॉक्साइट कहां पर है, तो आप देख सकते हैं। जैसे ये वाली जो चीज है ये यहाँ पर क्या है, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है, ठीक है, ये अफ्रीका आपको देखने को मिल रहा है, ये ऑस्ट्रेलिया आपको देखने को मिल रहा है, ये आपको यहाँ पर यूरोप देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये आपको एशिया देखने को मिल रहा है, मतलब यूरोप ऊपर वाला भी पार्ट है, ठीक है, वैसे यूरोप ये वाला है मेनली, लेकिन रशिया भी है, और ये आपको एशिया देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पर अगर अपनी बुक में देखोगे तो अलग अलग तरीके की चीज़ें प्रेजेंट हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर ये वाली चीज़, जैसे अगर आप देखोगे ना इसमें अलग अलग चीज़ें, तो आपकी बुक में ये मैप दिया हुआ है। तो आयरन अगर आप देखोगे तो देखो आयरन, आयरन यहाँ पर भी आपको दिख रहा है, ये हो गया आयरन एक साउथ अमेरिका में, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका में भी आयरन यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है, ये आयरन यहाँ पर है। फिर उसके बाद यूरोप में भी है, ठीक है, ये आयरन है। फिर यहाँ पर अफ्रीका में भी आपको देखने को मिल रहा है, एशिया में बहुत ज़्यादा आयरन यहाँ पर प्रेजेंट है, ऑस्ट्रेलिया में भी आयरन है, तो काफ़ी जगह पे आयरन आपको प्रेजेंट दिखने को मिलता है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम यहाँ पर कॉपर देखेंगे, ठीक है, तो कॉपर देखो नॉर्थ अमेरिका में बहुत ज़्यादा कॉपर है, साउथ अमेरिका में भी कॉपर आपको देखने को मिल रहा है, यूरोप वगैरह में भी कॉपर यहाँ पर है, ठीक है, अफ्रीका में भी कॉपर है। फिर उसके बाद यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे थोड़ा इस वाले रीजन में भी, एशिया वगैरह में भी कॉपर आपको देखने को मिलता है। फिर बॉक्साइट अगर आप देखोगे तो बॉक्साइट में अगर हम देखें तो बॉक्साइट वाले जो है, जैसे ये नॉर्थ अमेरिका वाला रीजन, ठीक है, ये सेंट्रल अमेरिका वाला रीजन, साउथ अमेरिका, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी यूरोप वगैरह वाले रीजन में भी है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर अफ्रीका में भी है, है ना, फिर यहाँ पर एशिया में भी है, तो काफ़ी जगह पर ये भी आपको देखने को मिलेगा, ये मलेशिया वगैरह, इंडोनेशिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया वगैरह वाला पार्ट, तो यहाँ पर ये सारे अलग अलग चीज़ें दिखाई गई हैं। तो मतलब डिस्ट्रीब्यूशन बताया गया है कि आयरन का, कॉपर का और बॉक्साइट का कहाँ कहाँ पर कितना बड़े लेवल पर आपको देखने को मिलता है। तो ज़्यादातर कॉन्टिनेंट्स में अगर हम देखेंगे तो तीनों चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं। अब अगली बात करते हैं यूरोप के बारे में। तो यूरोप में देखो यहाँ पर क्या चीज़ें बताई गई हैं। यूरोप में यहाँ पर ये बोला गया है कि Europe is the leading producer of iron ore in the world, ठीक है। तो भारत और चाइना जो है वो भी अगर आप देखोगे तो वो भी यहाँ पर क्या है कि आयरन ओर का प्रोडक्शन यहाँ पर करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप यूरोप के बारे में देखेंगे, जैसे आयरन यहाँ पर ये है ना, तो जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो देखो ये तीन यहाँ पर हो गए, ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, ये हो गया, ये हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा आयरन जो है वो आपको यूरोप में देखने को मिल रहा है, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि कौन सा कॉन्टिनेंट है जो कि यहाँ पर आयरन ओर के प्रोडक्शन में नंबर वन है, तो वो यहाँ पर यूरोप है। So Europe is the leading producer of iron ore in the world. The countries with large deposit of iron ore are Russia, Ukraine, Sweden and France, ठीक है। मतलब कि सबसे ज्यादा जो आयरन ओर है, है ना, उनके डिपॉजिट्स, डिपॉजिट्स का मतलब ये हुआ कि कहाँ पर जो मिनरल्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। तो अगर उनमें आप देखोगे तो रशिया, यूक्रेन, स्वीडन और फ्रांस, ठीक है, ये कुछ कंट्रीज हैं जहां पर अगर आप देखते हैं तो वहां पर क्या है, वहां पर आपको डिपॉजिट जो है वो आयरन ओर के देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये वाला रीजन जो है ये एशिया, यहाँ पर ये रशिया वगैरह हो गया, ठीक है, यूक्रेन वगैरह आपको देखने को मिलेगा। आजकल न्यूज़ में भी यहाँ पर आपको रशिया यूक्रेन देखने को मिलता है, ठीक है। तो रशिया, यूक्रेन, स्वीडन और फ्रांस, ठीक है। स्वीडन की राजधानी क्या है, कैपिटल क्या है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी रशिया की मॉस्को है, यूक्रेन की कीव है, फ्रांस की पेरिस है। आपको स्वीडन की राजधानी जो है वो कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। फिर उसके बाद बोला जा रहा है कि minerals deposit of copper, lead, zinc, manganese and nickel are found in eastern Europe and European Russia, ठीक है। मतलब रशिया का यहाँ पर यूरोपियन रशिया क्यों बोला गया है, क्योंकि रशिया यहाँ पर क्या है कि एक यूरेशियन कंट्री है, ठीक है। यूरेशियन कंट्री का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जिसका कुछ पार्ट यूरोप में भी आता है और कुछ पार्ट रशिया में भी, आ, एशिया में भी आता है, ठीक है। मतलब रशिया एक ऐसी कंट्री है जिसका कुछ पार्ट यहाँ पर कहाँ पर है, यूरोप में है, और कुछ पार्ट आपको एशिया में देखने को मिलेगा। तो अब रशिया का जो यहाँ पर यूरोपियन पार्ट है, ठीक है, रशिया का जो यूरोप में रीजन है और जो ईस्टर्न यूरोप आपको देखने को मिलेगा, है ना, वहां पर अगर आप देखोगे तो copper, lead, zinc, manganese, nickel वगैरह जो है वो आपको एक बड़े स्केल पर देखने को मिलता है। एक यहाँ पर फैक्चुअल इंफॉर्मेशन भी यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा यूरोप की वो कौन सी कंट्री है जहां पर कोई नॉन mineral डिपॉजिट आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो उसका नाम है स्विट्जरलैंड। ठीक है, स्विट्जरलैंड की राजधानी आपको बर्न यहां पर देखने को मिलती है, जहां पर कोई नॉन mineral का डिपॉजिट यहां पर नहीं है। तो ये कुछ मैंने यूरोप के बारे में इंफॉर्मेशन बताई कि यूरोप में कहां कहां पर किस किस तरीके की चीजें जो हैं वो यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो यूरोपियन रशिया वाला पार्ट और ईस्टर्न यूरोप है ना, ये वाला जो रीजन आप अगर आप देखोगे ना, ये ये वेस्टर्न यूरोप है, तो ईस्टर्न यूरोप वाले पार्ट में जो है वो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, वहां पर आपको थोड़ा सा ये जो मैंगनीज निकल वगैरह हो गया, ये सब चीजें आपको देखने को मिलती हैं। चलिए अब अगली बात करते हैं नॉर्थ अमेरिका के बारे में। तो नॉर्थ अमेरिका के बारे में बताया गया है कि the mineral deposit in North America are located in the three zones. ठीक है, तीन जोन्स के बारे में यहाँ पर बात करी गई है। ठीक है, ये तीन जोन्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो जो भी यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका है, ठीक है, जैसे आप ये देखोगे ना, तो नॉर्थ अमेरिका में ये आपका कनाडा हो गया, ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हो गया और ये आपका मैक्सिको। ठीक है, ये तीन मेजर कंट्रीज हैं जो आपको नॉर्थ अमेरिका में देखने को मिलती हैं। तो अगर हम नॉर्थ अमेरिका में mineral डिपॉजिट्स के बारे में बात करेंगे तो वो तीन जोन्स में यहाँ पर क्या है कि वो लोकेटेड देखने को मिलेंगे। जैसे पहली बात, Canadian region north of the Great Lakes, the Appalachian region and the mountain ranges of the west. ठीक है, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीजें जो यहाँ पर आपको बताई गई हैं, ठीक है, जैसे एक minute, just give me one minute, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि जो कैनेडियन रीजन है, ठीक है, जैसे आप ये देखोगे ये आपका कैनेडियन रीजन है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये वाली जो चीज है ना, ये आपको ग्रेट लेक्स देखने को मिल रहा है। ठीक है, ये ग्रेट लेक्स है, ये कनाडा है, नीचे यूनाइटेड स्टेट्स, ये मैक्सिको, ये ग्रेट लेक्स है। तो बोला जा रहा है कि the Canadian region north of Great Lakes, Great Lakes के जो नॉर्थ में यहाँ पर आपको कैनेडियन रीजन देखने को मिल रहा है, the Appalachian region and the mountain ranges of the west. ठीक है, तो जो अपेलेचियन रीजन है और जो भी आपको माउंटेन रेंजेस यहाँ पर देखने को मिलती है, एक तो ये जोन हो गया। Iron ore, nickel, gold, uranium and copper are mined in the Canadian Shield region, coal in the Appalachian region. ठीक है, मतलब इसमें iron ore, nickel, gold, uranium वगैरह जो है आपको ना इतना ज्यादा रीजन वगैरह याद रखने की आवश्यकता नहीं है, बस आप ये ध्यान रखिएगा कि इस तरीके का जो रीजन है वो लोकेटेड कहाँ पर है। ठीक है, वो नॉर्थ अमेरिका में है। बाकी iron ore, nickel, gold, uranium वगैरह कहाँ पर प्रेजेंट है वो देखिएगा। फिर उसके बाद western Cordilleras have vast deposit of copper, lead, zinc, gold and silver. तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप देखेंगे तो बाकी जो रीजन यहाँ पर है वहां पर भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको कॉपर वगैरह, लेड, जिंक, गोल्ड और सिल्वर वगैरह भी देखने को मिलता है। तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो नॉर्थ अमेरिका में भी काफी सारे जो डिपॉजिट्स हैं मिनरल्स के वो अवेलेबल हैं, चाहे वो कैनेडियन रीजन के बारे में देख लो, चाहे वो यूएस वाले रीजन के बारे में देख लो, चाहे वो मैक्सिको के बारे में देख लो, ठीक है। अब ये देखो आप ऊपर की तरफ अगर आप देखोगे तो आयरन वगैरह भी है, है ना। फिर उसके बाद कॉपर वगैरह भी आपको प्रेजेंट देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये सब जो है ये कॉपर है, ठीक है। फिर उसके बाद बॉक्साइट वगैरह भी आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। बॉक्साइट थोड़ा कम है, लेकिन यहाँ पर ये सेंट्रल अमेरिकन वगैरह जो कंट्रीज हैं यहाँ पर आपको बॉक्साइट ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका में प्रेजेंट हैं। बस आपको याद ये रखना है कि ये जो अपेलेचियन रीजन है वो कहाँ पर है, नॉर्थ अमेरिका में है, ठीक है। फिर उसके बाद ये जो आपको ग्रेट लेक्स देखने को मिलेगा ये कहाँ पर है, ये नॉर्थ अमेरिका में है। फिर कैनेडियन शील्ड रीजन, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका में। फिर उसके बाद वेस्टर्न जो कॉर्डिलेराज वगैरह हैं ये भी आपको नॉर्थ अमेरिका में देखने को मिलेंगे। बस ये लोकेशंस यहाँ पर याद रखिएगा ताकि आप अपने आंसर्स वगैरह को सही तरीके से यहाँ पर लिख पाएँ। बाकी यहाँ पर क्या है कि थोड़ा याद करने वाली चीज़ें हैं, मैं मानता हूँ इस बात को, ठीक है, क्योंकि इनको मैं समझा भी रहा हूँ आपको, लेकिन इनको आपको ना फैक्चुअल क्योंकि डेटा है तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर मगअप करना पड़ेगा, है ना, तभी यहाँ पर क्या है कि हम क्वेश्चंस वगैरह में सही तरीके से आंसर दे पाएंगे। बाकी ऐसा नहीं है कि मतलब कोई बहुत मुश्किल यहाँ पर चीज़ें हैं, ज़्यादातर अगर आप देखोगे तो चीज़ें आपको नॉर्थ अमेरिका में अवेलेबल देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये मैंने आपको यहाँ पर जो है एक दूसरा मैप है, इसमें बोला गया है कि world distribution of mineral oil and coal, ठीक है, mineral ऑयल कोल वगैरह कहाँ पर है। तो अगर आप देखोगे तो जैसे कोल आपको यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका में भी देखने को मिल रहा है, ठीक है, कोल आपको थोड़ा सा साउथ अमेरिका में भी देखने को मिल रहा है, ठीक है, कोल जो है ये आपको अफ्रीका वगैरह में भी देखने को मिल रहा है, यूरोप में ज़्यादा है, है ना, इधर भी यूरोप में है, फिर यहाँ पर भी यूरोप में है, इंडिया में भी कोल है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में भी थोड़ा सा कोल देखने को मिल रहा है, ठीक है, तो ये कोल वगैरह है। फिर उसके बाद अगर हम mineral ऑयल के बारे में बात करेंगे तो ये नॉर्थ अमेरिका में भी mineral ऑयल है, मैक्सिको वगैरह में भी है, यहाँ पर साउथ अमेरिका में भी है, ठीक है, साउथ अमेरिका में यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। फिर उसके बाद यहाँ यूरोप में भी है, ये भी रीजन है, ठीक है, ये रीजन भी अगर आप देखोगे मिडिल ईस्ट वगैरह वाला रीजन है, ठीक है, वहाँ पर भी mineral ऑयल है। साउथ अफ्रीका में भी यहाँ पर mineral ऑयल आपको देखने को मिल रहा है, इंडिया में भी है, ठीक है, थोड़ा सा ये, ये जो मलेशिया इंडोनेशिया वाला पार्ट है यहाँ पर भी है। तो अलग-अलग तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर बताया गया है कि कहाँ कहाँ पर mineral ऑयल और जो कोल वगैरह का डिस्ट्रीब्यूशन है वो यहाँ पर किस तरीके से प्रेजेंट है, ठीक है। चलिए साउथ अमेरिका में बात करेंगे तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि Brazil is the largest producer of high grade iron ore in the world, ठीक है। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि भाई हाई ग्रेड, हाई ग्रेड का मतलब ये है कि आयरन का भी अलग-अलग क्वालिटी होता है, है ना, तो उसमें से जो सबसे अच्छी क्वालिटी वाला आयरन ओर यहाँ पर प्रोड्यूस करता है वो दुनिया भर में कौन सी कंट्री करता है, तो इसका नाम है ब्राजील, ठीक है। ब्राजील की राजधानी जो है वो रियो डी जेनिरो नहीं है, ब्राजील की कैपिटल आपको ब्राजीलिया देखने को मिलेगी और ये साउथ अमेरिका में है, ठीक है। Chile and Peru are leading producer of copper, ठीक है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई जो लीडिंग प्रोड्यूसर होते हैं कॉपर के वो कौन से हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा साउथ अमेरिकन कंट्री चिली और पेरू, है ना। चिली की कैपिटल आपको देखने को मिलेगी सेंटियागो, पेरू की कैपिटल आपको मिलेगी लीमा। ये लोग यहाँ पर क्या है कि ये कॉपर के प्रोड्यूसर जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद ब्राजील और बोलिविया हो गया, ठीक है, ये वर्ल्ड के जो लार्जेस्ट टिन प्रोड्यूसर हैं, जो टिन का प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। जैसे मैंने आपको चाइना, मलेशिया, इंडोनेशिया के बारे में बताया था ना, वहाँ पर भी टिन वगैरह का प्रोडक्शन जो है वो बड़े स्केल पर होता है। तो उसी तरीके से ब्राज़ील और बोलिविया जो है वहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो टिन का प्रोडक्शन बड़े स्केल पर आपको देखने को मिलता है। बाकी Brazil high grade iron ore को प्रोड्यूस करने में नंबर वन है। चिली और पेरू जो है वो हाईएस्ट लीडिंग प्रोड्यूसर जो है वो आपको कॉपर के देखने को मिलते हैं। South America also has large deposit of gold, silver, ठीक है, zinc, chromium, manganese, bauxite, mica, platinum, asbestos and diamond, ठीक है। एस्बेस्टस बेसिकली यहाँ पर जो भी यहाँ पर कपास वगैरह है ना, तो उसमें भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि जो अलग अलग तरीके की चीज़ें हैं, ठीक है, जैसे gold, silver, zinc, chromium, manganese, bauxite, mica, ठीक है। माइका का जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है वो भारत में होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। प्लेटिनम, एस्बेस्टस और डायमंड वगैरह, तो ये चीज़ें आपको साउथ अमेरिका में भी देखने को मिलती हैं। फिर उसके बाद mineral oil is found in Venezuela, Argentina, Chile, Peru and Colombia. तो ये mineral ऑयल वगैरह जो पेट्रोलियम वगैरह होता है ना, वो कहाँ कहाँ पर है? वेनेजुएला में है, अर्जेंटीना में, चिली में, पेरू में और कोलंबिया, ठीक है। वेनेजुएला की कैपिटल कराकस, फिर उसके बाद Argentina Buenos Aires, Chile Santiago, Peru Lima, Colombia की कैपिटल बोगोटा। तो याद रखिएगा वेनेजुएला का जो यहाँ पर चीज़ें हैं ना वो न्यूज़ में भी रहती हैं। क्यों? क्योंकि वेनेजुएला के ऊपर यूएसए ने सैंक्शन यहाँ पर लगा दिए, इनके दोनों कंट्रीज़ के बीच में रिलेशन बहुत अच्छे नहीं है, और इस वजह से क्या होता है कि वेनेजुएला से ज़्यादा लोग यहाँ पर ऑयल वगैरह परचेस नहीं करते हैं, क्योंकि अगर वो ऑयल परचेस करेंगे तो यूएसए क्या कर देगा, उनके ऊपर सैंक्शन लगा देगा। सैंक्शन लगाने का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि फिर आप यहाँ पर इंटरनेशनल मार्केट में दूसरी कंट्रीज़ के साथ, स्पेशली यूएस के साथ किसी भी तरीके का कोई रिलेशन यहाँ पर नहीं रख पाएंगे, ठीक है। तो वेनेजुएला में भी अगर आप देखोगे तो mineral ऑयल वगैरह जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। Venezuela, Argentina, Chile, Peru, Colombia, ये सारी कंट्रीज है जहां पर आपको mineral ऑयल देखने को मिलता है। तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो जितने भी अलग अलग तरीके के मैंने अभी तक यहाँ पर कॉन्टिनेंट्स आपके साथ डिस्कस किए हैं, तो उनमें अगर आप देखोगे तो बहुत सारे यहाँ पर जो कॉन्टिनेंट्स हैं जहाँ पर आपको अलग अलग तरीके के मिनरल्स हैं, कहीं पर आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, कहीं पर कम देखने को मिलेगा, है ना। लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें तो बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स में अलग अलग तरीके के जो मिनरल्स हैं वो यहाँ पर आपको प्रेजेंट देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अफ्रीका के बारे में। अफ्रीका के बारे में बोला गया है कि इसमें is rich in mineral resource, ठीक है, मतलब अफ्रीका में जबरदस्त यहाँ पर जो मिनरल्स हैं वो आपको प्रेजेंट यहाँ पर देखने को मिलते हैं। It is the world largest producer of diamond, gold and platinum, ठीक है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि कौन सा कॉन्टिनेंट है जहां पर डायमंड का, गोल्ड का और प्लेटिनम, मतलब जितनी महंगी महंगी चीजें हैं, ठीक है, सबका जो प्रोडक्शन यहाँ पर होता है वो कहाँ पर सबसे ज्यादा होता है, वह अफ्रीका में आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलता है।
South Africa, Zimbabwe and Zaire, ठीक है, produce a large portion of world's gold, ठीक है। मतलब दुनिया में अगर सबसे ज्यादा गोल्ड अगर हम बात करेंगे तो कहाँ कहाँ पर प्रोडक्शन है, साउथ अफ्रीका में है, जिम्बाब्वे में है और जायरे। तो ये सारी कंट्रीज हैं जहां पर दुनिया का सबसे ज्यादा जो गोल्ड है उसका प्रोडक्शन आपको देखने को मिलता है, मतलब सबसे ज्यादा पोर्शन यहीं से कवर होता है। और भी बहुत सारे मिनरल्स हैं जैसे कॉपर हो गया, आयरन हो गया, आयरन ओर, ठीक है, क्रोमियम हो गया, ठीक है, कोबाल्ट, बॉक्साइट वगैरह, ये सब भी चीज़ें हैं। और ऑयल याद रखिएगा, ऑयल जो है वो नाइजीरिया, लीबिया और अंगोला, ठीक है। सो नाइजीरिया जो है वहाँ पर बहुत ऑयल है, तो अफ्रीका में सबसे अगर आप ये मान सकते हैं कि जो रिच कंट्री है ऑयल के मामले में वो नाइजीरिया है। लीबिया में भी आपको यहाँ पर ऑयल देखने को मिलेगा और अंगोला में भी आपको जो ऑयल है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। इससे रिलेटेड जो मैप वगैरह के क्वेश्चंस होंगे वो भी मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। लेकिन जब मैं क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करूंगा ना, तब मैं मैप बेस्ड यहाँ पर चीज़ें आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी चीज़ें हैं और वो किस तरीके से सीबीएसई ने यहाँ पर लोकेट करने के लिए मैप पे यहाँ पर आपको बोली है, ठीक है। तो उनके बेसिस पे ये चीज़ें मैं आपको कराऊंगा। लेकिन अभी के लिए आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि अलग अलग कंट्रीज हैं, वो अलग अलग कंट्रीज कहाँ पर लोकेटेड है, जैसे नाइजीरिया, लीबिया, अंगोला वगैरह, ये सब अफ्रीका में लोकेटेड है। तो इस बेसिस पे आपको चीज़ें जो है वो यहाँ पर पता होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर देखोगे तो एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है कि a green diamond is the rarest diamond, ठीक है। मतलब एक ग्रीन डायमंड होता है जो कि बहुत मुश्किल से यहाँ पर मिलता है, मतलब कि रेयरेस्ट जो डायमंड है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। The oldest rock in the world are in the Western Australia, ठीक है। जो सबसे पुरानी रॉक्स आपको देखने को मिलेंगी वो ऑस्ट्रेलिया जो है उसके वेस्ट पार्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे अगर हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, तो ये ऑस्ट्रेलिया है, तो ऑस्ट्रेलिया का वेस्टर्न पार्ट मतलब यहाँ की जो बात है वो यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। वेस्टर्न पार्ट में जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। They date from 4300 million years ago, only 300 million years ago after the earth was forms, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि करीब 4300 मिलियन ईयर्स एगो पुरानी आपको जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपको बताई गई हैं, ग्रीन डायमंड जो है वो रेयरेस्ट डायमंड है और ओल्डेस्ट रॉक जो है वो आपको वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलती है। रॉक्स के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि रॉक्स में ही आपको अलग अलग तरीके के जो मिनरल्स यहाँ पर होते हैं वो प्रेजेंट देखने को मिलते हैं। तो I hope आपको जितनी भी चीज़ें मैंने अभी तक यहाँ पर बताई हैं वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अच्छा, एक बात ये ध्यान रखिएगा कि अगर कोई कॉन्टिनेंट है ना किसी चीज़ के प्रोडक्शन में अगर नंबर वन है तो उसको आपको एकदम याद रखना है, ठीक है। जैसे अफ्रीका के बारे में अगर हम बात करेंगे तो अफ्रीका जो है वो डायमंड का, ठीक है, गोल्ड का या फिर प्लेटिनम का जो प्रोडक्शन है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर करता है, ठीक है। तो इस बात को आपको एकदम एग्जैक्टली याद रखना है, ठीक है। This is important thing. I hope आपको ये चीज़ें जो है वो यहाँ पर समझ में आ रही होंगी, ठीक है। अब अगला जो कॉन्टिनेंट हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे इसको हम यहाँ पर कह रहे हैं ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया में अगर हम बात करेंगे तो Australia is the largest producer of bauxite in the world, ठीक है। अब ये ध्यान रखना है आपको, आपसे पूछा जा सकता है कि भाई कौन सी कंट्री है, कौन सा कॉन्टिनेंट है जहां पर बॉक्साइट का प्रोडक्शन जो है वो सबसे ज्यादा होता है। अच्छा, बॉक्साइट से हमको क्या मिलता है? एल्यूमिनियम मिलता है, ठीक है। तो एल्यूमिनियम की जो ओर होती है उसको हम बॉक्साइट ओर यहाँ पर कहते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर जो है बॉक्साइट का दुनिया में वो कौन है? वो ऑस्ट्रेलिया है।
ऑस्ट्रेलिया के बारे में दो फैक्ट मैंने बताए थे। The oldest rocks in the world are in the Western Australia, है ना, मतलब दुनिया की जो सबसे पुरानी रॉक्स आपको देखने को मिलेंगी वो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलेंगी। They date from 4300 million years ago, only 300 million years after the earth was formed. मतलब आप ये कह सकते हैं कि करीब 4300 साल यहाँ पर मिलियन ईयर्स एगो वो पुरानी है। और आप ये कह सकते हैं कि जब अर्थ का फॉर्मेशन यहाँ पर हुआ था ना, उसके 300 मिलियन ईयर्स एगो के बाद ये रॉक्स आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो ये ऑस्ट्रेलिया में ही आपको देखने को मिल रही है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात, अगर हम ऑस्ट्रेलिया के केस में यहाँ पर देखेंगे तो जैसे गोल्ड हो गया, डायमंड हो गया, आयरन ओर हो गया, टिन और निकल, है ना, तो सारी चीजें आपको मिल रही हैं। बाकी ऑस्ट्रेलिया का मैप अगर आप देखोगे तो ये इंडियन ओशियन है, ये कैनबेरा आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर पैसिफिक ओशियन है, ये पपुआ न्यू गिनी, इंडोनेशिया वगैरह के पास, ये ऑस्ट्रेलिया आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबेरा यहाँ पर देखने को मिलती है। और यहाँ पर क्या है कि बॉक्साइट तो है ही, लेकिन साथ ही साथ में gold, diamond, iron ore, tin और निकल वगैरह भी जो है वो देखने को मिलता है। अभी जैसे ऑस्ट्रेलिया के कुछ रीजन्स हैं, ठीक है, उन रीजन्स के नाम आपको पता होने चाहिए। जैसे यहाँ पर बोला जा रहा है कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ये कॉपर में, लेड में, जिंक में, मैंगनीज वगैरह में भी ये यहाँ पर क्या है कि रिच है, मतलब यहाँ पर इस तरीके के मिनरल्स भी प्रेजेंट हैं। जैसे यहाँ पर बोला जा रहा है कि Kalgoorlie and Coolgardie areas of Western Australia have the largest deposits of gold. ठीक है, तो याद रखिएगा, आपसे एक नंबर में क्वेश्चन पूछ लेंगे कि ऑस्ट्रेलिया के कौन से रीजन में जो है वो गोल्ड के डिपॉजिट्स आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेंगे, तो याद रखिएगा कैलगुर्ली एंड कूलगार्डी। ठीक है, ये एरियाज हैं जो कि आपको कहां पर मिलेंगे, ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वाला जो पार्ट है, है ना, जैसे ये वाला जो पार्ट आपको देखने को मिल रहा है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया का, यहाँ पर ये कालगुर्ली और कूलगार्डी जो रीजन्स हैं वो देखने को मिलते हैं, जहां पर आपको ये टोटल जो पूरा का पूरा गोल्ड का डिपॉजिट होता है बड़े स्केल पर आपको देखने को मिल रहा है। तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये मैंने आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बता दी, और ऑस्ट्रेलिया जो है वो बॉक्साइट का प्रोडक्शन जो है वहां पर सबसे ज्यादा होता है। फिर अगला जो कॉन्टिनेंट है ये अंटार्कटिका है। अंटार्कटिका मतलब बर्फ से घिरा हुआ continent. The geology of Antarctica is sufficiently well known to predict the existence of variety of minerals deposit, some probably large. ठीक है, तो आप ये कह सकते हैं कि जो भी यहाँ पर अंटार्कटिका के बारे में अभी तक उसके इंटीरियर के बारे में हमको यहाँ पर पता चला है, और ये यहाँ पर क्या है कि ये सफिशिएंटली हमारे पास अवेलेबल है कि हम यहाँ पर बता सकते हैं कि यहाँ पर कई सारे इंपॉर्टेंट जो mineral डिपॉजिट्स हैं वो यहाँ पर अवेलेबल हैं, है ना। और कुछ मिनरल्स अगर आप देखोगे तो लार्ज एक्सटेंट में यहाँ पर आपको अवेलेबल देखने को मिलेंगे। Significant size of deposit of coal in the trans जो अंटार्कटिक माउंटेन्स हैं and iron near the Prime Charles mountains of East Antarctica is forecasted. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या बोला गया है, यहाँ पर कुछ रीजन्स बताए गए हैं जहां पर बोला गया है कि कोल यहाँ पर है और यहाँ पर आपको आयरन वगैरह भी देखने को मिलेगा। तो अंटार्कटिका, अंटार्कटिका बेसिकली कहां पर है, साउथ पोल में आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो वहां पर बोला जा रहा है कि सफिशिएंट या सिग्निफिकेंट साइज जो है वो कोल के डिपॉजिट्स यहाँ पर प्रेजेंट हैं। तो याद रखिएगा कहां पर है वो, वो आपको ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन्स में देखने को मिलेंगे।
और उसके बाद आयरन जो आपको देखने को मिलेगा ये प्रिंस चार्ल्स माउंटेन्स हैं जो कि आपको ईस्ट अंटार्कटिका में देखने को मिलेगा। वहां पर इसको फोरकास्ट किया गया है कि यहां पर आपको कोल भी देखने को मिलेगा और फिर आयरन भी देखने को मिलेगा। आयरन जो है वो कहां पर है, वो प्रिंस चार्ल्स माउंटेन्स पे है, ठीक है। प्रिंस चार्ल्स जो माउंटेन्स हैं वो कहां पर है, वो आपको अंटार्कटिका के ईस्टर्न में देखने को मिलेगा, ठीक है। Iron ore, gold, silver and oil are also present in the commercial quantities. मतलब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये एक्सेसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पर बर्फ वगैरह आपको ज़्यादा बड़े स्केल पर देखने को मिलती है, लेकिन अलग अलग कंट्रीज जो है वो यहाँ पर प्लानिंग कर रही हैं कि यहाँ पर जो रिसोर्सेज वगैरह अवेलेबल हैं इनको भी हम यहाँ पर यूटिलाइज करें, है ना। लेकिन अगर आप मान लीजिए कि इसका ओवर एक्सप्लॉयटेशन यहाँ पर होगा तो आप इससे ये कह सकते हैं कि जो हमारा इन्वायरमेंट है उसको एक नुकसान यहाँ पर पहुँच सकता है। क्लाइमेट चेंज जैसी चीज़ें जो हो रही हैं, है ना। क्लाइमेट चेंज का मतलब जैसे क्या होता था कि पहले ठंडी होती थी, ठंडी के बाद स्प्रिंग का सीज़न आता था जिसको हिंदी में बसंत कहते हैं, उसके बाद यहाँ पर गर्मी आती थी। लेकिन अभी क्या है कि अगर आप देखोगे तो टेम्परेचर जो है वो लगातार ही यहाँ पर बढ़ने लग जाता है। तो इस वजह से ये जो पूरी की पूरी सिचुएशन यहाँ पर चेंज हो रही है इसको हम क्लाइमेट चेंज कहते हैं, ठीक है, जलवायु परिवर्तन। तो ये प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिलती है। लेकिन अंटार्कटिका में भी अगर आप देखेंगे तो काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट अवेलेबल रिसोर्सेज यहाँ पर हैं जिनको मिनरल्स की कैटेगरी में यहाँ पर बता सकते हैं, ठीक है। जैसे ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन्स हो गया, प्रिंस चार्ल्स माउंटेन्स यहाँ पर हो गए, तो यहाँ पर आपको आयरन भी प्रेजेंट देखने को मिल रहा है और दूसरी बात जो है वो यहाँ पर कोल वगैरह की प्रेजेंस भी देखने को मिलती है। ये अंटार्कटिका का जो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट माउंटेन्स वगैरह हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने अलग अलग जो यहाँ पर आपके कॉन्टिनेंट्स हैं, महाद्वीप हैं, वहां पर किस तरीके की चीजें प्रेजेंट हैं, है ना, कौन कौन से मिनरल्स हैं, किन पर्टिकुलर मिनरल्स में वो पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट जो है वो ज़्यादा प्रोडक्शन वगैरह करता है, उन सब चीज़ों का मैंने एक क्रिस्टल क्लियर एक आइडिया आपको दे दिया। मतलब चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं कि कौन कौन सी चीज़ें हैं, वो कहाँ पर प्रेजेंट हैं और किस तरीके से यहाँ पर काम हो रहा है, ठीक है। अब हमको एक बात ये समझ में आ गया कि मिनरल्स क्या करते हैं कि हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। मतलब कई सारी चीज़ें हम अपने डेली लाइफ में यहाँ पर यूज़ करते हैं जिसमें यहाँ पर क्या होता है कि मिनरल्स का प्रेजेंस होना ज़रूरी है। मतलब आप ये कह सकते हो कि मिनरल्स हैं तभी यहाँ पर क्या है कि वो चीज़ें आपको प्रेजेंट देखने को मिलेंगी, ठीक है। जैसे गोल्ड वगैरह की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, है ना, सिल्वर की इंपॉर्टेंस हो गया, कॉपर का इंपॉर्टेंस हो गया, आयरन का इंपॉर्टेंस हो गया, निकल का इंपॉर्टेंस हो गया, हर एक चीज़ की इंपॉर्टेंस आपको देखने को मिलती है। और इसी वजह से अब यहाँ पर यह जानना भी ज़रूरी होता है कि भाई जो मिनरल्स होते हैं उनका यहाँ पर यूज़ क्या क्या हो सकता है, मतलब किस किस तरीके से हम मिनरल्स जो हैं उनका प्रयोग यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे पहली बात, मिनरल्स को हम अलग अलग तरीके के इंडस्ट्रीज में यहाँ पर यूज करते हैं। मतलब जो इंडस्ट्रीज हैं, है ना, अब जैसे मान लीजिए कि आयरन वाली इंडस्ट्रीज आपको देखने को मिलेंगी तो वहां पर भी क्या करते हैं हम, मिनरल्स का जो है वो यहाँ पर यूज करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद minerals which are use for gems are usually hard, ठीक है, जो अलग अलग तरीके के पत्थर वगैरह होते हैं ना, उसमें जो मिनरल्स का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है वो हार्ड होते हैं, ठीक है।
फिर उसके बाद these are then set in the various styles of jewellery, ठीक है। फिर उसको हम क्या करते हैं कि अलग-अलग तरीके की जो ज्वेलरी वगैरह की स्टाइल होती है ना, जैसे आप देखते हो ना अलग-अलग तरीके के जो प्रीशियस यहाँ पर स्टोन्स होते हैं, जेम्स वगैरह होते हैं, वहां पर क्या करते हैं कि उसको उसी फॉर्मेट में फिर हम चीज़ों को जो है वो यहाँ पर चेंज करते हैं। Copper is another metal used in the everything from the coin to pipes, ठीक है। कॉपर के जो है वो सिक्के भी आपको देखने को मिलेंगे और जो अलग-अलग तरीके की पाइप्स वगैरह होती हैं वो भी अगर आप देखोगे तो वो कॉपर से बनी होती हैं, ठीक है। कॉपर मतलब बहुत ज़्यादा कॉपर का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। Silicon use in the computer industries obtained from quartz, ठीक है। सिलिकॉन जैसे अगर आप देखोगे तो बेंगलुरु एक शहर है जिसको हम सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया बोलते हैं। सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया क्यों बोलते हैं? क्योंकि वहां पर कंप्यूटर और कंप्यूटर से रिलेटेड जो इंडस्ट्रीज होती हैं वो आपको बड़े स्केल पर देखने को मिलती हैं। तो सिलिकॉन सेमीकंडक्टर वगैरह में यहाँ पर हम यूज़ करते हैं, तो कंप्यूटर इंडस्ट्री में इसका प्रयोग होता है। इसको कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है? क्वार्ट्ज जो यहाँ पर एक mineral है उससे इसको ऑब्टेन यहाँ पर किया जाता है। फिर उसके बाद aluminium obtained from its ore bauxite, है ना, मैंने आपको बताया था एल्यूमिनियम की जो ओर है उसका नाम क्या है, उसका नाम है बॉक्साइट। तो बॉक्साइट से हम क्या करते हैं, एल्यूमिनियम को ऑब्टेन करते हैं और इसका प्रयोग किया जाता है ऑटोमोबाइल्स में, है ना, जो भी आपके गाड़ी वगैरह होते हैं, है ना, उनकी बॉडी वगैरह बनाने में, एयरप्लेन्स में हो गया, ठीक है। फिर जो बॉटल वगैरह होती हैं उन इंडस्ट्रीज में इनका प्रयोग होता है। Buildings and even in the kitchen cookware, जो घर के खाने वगैरह के बनाने के सामान वगैरह होते हैं ना, बर्तन वगैरह होते हैं, वो भी आपको एल्यूमिनियम के देखने को मिलते हैं। तो सिंपल सी बात यहाँ पर हमको ये समझ में आ गई कि बहुत सारे अलग-अलग तरीके की इंडस्ट्रीज हैं, चाहे वो जेम्स वाली इंडस्ट्रीज हो, ठीक है, चाहे फिर उनको आप अलग-अलग प्रीशियस स्टोन में कन्वर्ट करो, उसमें अगर आप देखेंगे कॉपर का यूज़ हो गया, सिलिकॉन का यूज़ हो गया, एल्यूमिनियम का यूज़ हो गया, ठीक है, आयरन का यूज़ तो सब लोग जानते ही हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि मिनरल्स को अलग-अलग तरीके से हम यूज़ करते हैं ताकि जो हमारी डेली लाइफ की यहाँ पर चीज़ें हैं उनको हम यहाँ पर सही तरीके से बता सकें। मैं ये चाहता हूँ कि आप मुझे जो चीज़ें मैंने यहाँ पर अभी तक डिस्कस करी है ना, जो अलग-अलग तरीके के मिनरल्स डिस्कस किए हैं, इसके अलावा दो किसी भी mineral का जो यूज़ है, है ना, जैसे बहुत सारे मिनरल्स अभी बचे हुए हैं आपके, तो उनका जो यूज़ है ना आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे आपके पास जो आंसर है ना वो थोड़ा और इन्हेंस हो जाएगा, क्योंकि आप भी बताओगे, आप जैसे जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं वो भी यहाँ पर बताएंगे, तो मिनरल्स के क्या-क्या यहाँ पर यूज हो सकते हैं वो चीज़ें भी आप यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। मैंने कुछ यहाँ पर बता दिए हैं, कुछ आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, उसके बारे में पढ़ो, है ना, तो उससे क्या होगा कि एक और mineral जो है वो आपका यहाँ पर कवर हो जाएगा। तो अब हमको एक बात ये समझ में आ गया कि मिनरल्स जो है वो हमारी डेली लाइफ में बहुत यूजफुल हैं, और अगर कोई चीज़ हमारी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूजफुल यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब यहाँ पर यह है कि हमें उसका कंजर्वेशन जो है वो भी यहाँ पर करना पड़ेगा, है ना, मतलब उसको बचाना पड़ेगा, उसको सुरक्षित करना पड़ेगा, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर बनती है।
सो, आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो भी मिनरल्स हैं उनका कंजर्वेशन हमें क्यों करना है, क्योंकि सबसे पहली बात यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा कि मिनरल्स जो है वो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, ठीक है। नॉन रिन्यूएबल का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि एक बार अगर आपने इनका प्रयोग कर लिया तो फिर यहाँ पर क्या है कि दोबारा नहीं आएंगे, है ना। अब जैसे एक जगह पर अगर आपने कोल वहाँ का पूरा बाहर निकाल लिया तो दोबारा वहाँ पर कोल आएंगे क्या? नहीं, क्योंकि कोल बनने की जो प्रोसेस है वो यहाँ पर एक दिन की या कुछ घंटों की नहीं है, है ना। कोल बनने की जो प्रोसेस है वो भी अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ी प्रोसेस है, उसमें बहुत साल लगते हैं तब कहीं जाकर ये प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट होती है। आज के टाइम पीरियड पर जो भी हम यहाँ पर कोल वगैरह का यूज़ करते हैं ना, अगर आप उनको देखोगे तो वो बहुत टाइम से यहाँ पर चला आ रहा है, तब उन चीज़ों का प्रयोग हम आज के टाइम पीरियड पर कर पा रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए बोला गया है कि मिनरल्स जो है वो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं, मतलब इनका हम जो है अगर ये खत्म हो जाएंगे तो ये दोबारा यहाँ पर रिप्लेनिश होते हुए आपको दिखाई नहीं देंगे। It takes a thousand of years for the formation and concentration of minerals, ठीक है, मतलब हजारों साल यहाँ पर लग जाते हैं तब कहीं जाकर आप ये कह सकते हैं कि मिनरल्स का फॉर्मेशन होता है और वो एक जगह पर आपको इकट्ठे होते हुए यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो फॉर्मेशन एंड कंसंट्रेशन में मिलियन ऑफ ईयर्स यहाँ पर आपको लगते हुए दिखाई देंगे, थाउजेंड ऑफ ईयर्स यहाँ पर लगते हुए दिखाई देते हैं। The rate of formation is much smaller than the rate of which the humans consume these minerals, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो चीजें फॉर्म हो रही हैं, फॉर्मेशन में क्या होता है कि उसमें समय लगता है, लेकिन अगर उसका हम एक्सप्लॉइटेशन करें, उसका यूज करें तो उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो फॉर्मेशन की जो स्पीड है वो कम है और मनुष्य जिस तरीके से जिस स्पीड में यहाँ पर चीज़ों का यूज़ कर रहा है वो स्पीड आपको ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो आप ये कह सकते हैं कि इनपुट कम है, आउटपुट ज़्यादा है, तो चीज़ें खत्म हो जाएंगी ना। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि the rate of formation is much smaller than the rate of rate at which the human consume these minerals, मतलब जिस तरीके से वो इसको कंज्यूम कर रहा है वो यहाँ पर उसकी स्पीड ज़्यादा है। So it is necessary to reduce wastage in the process of mining. जब भी हम यहाँ पर माइनिंग करते हैं, माइनिंग मैंने आपको दो तरीके की माइनिंग बताई थी, एक ओपन कास्ट माइनिंग, एक शाफ्ट माइनिंग। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि माइनिंग वगैरह में जो वेस्टेज यहाँ पर होता है उसको हम यहाँ पर क्या करें, थोड़ा सा रिड्यूस करें, है ना, ताकि यहाँ पर क्या है कि चीजें जो है वो पूरी की पूरी प्रोसेस में जो है वो यहाँ पर वेस्ट होती हुई ना दिखाई दे। Recycling of metals is another way in which the minerals resource can be conserve, ठीक है। तो चीजों को आप रिसाइकिल करो, है ना। जैसे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि रीयूज, ठीक है, रिड्यूस और रिसाइकिल। तो मिनरल्स को यहाँ पर क्या करिए कि अगर पॉसिबल है तो उन चीजों का रीयूज करो, उनका जो कंजम्पशन है उसको रिड्यूस करो, और किसी चीज को अगर एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज करके हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं तो रिसाइकिल करो। तो यहाँ पर यह बात ध्यान रखना है कि रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकिल, है ना। जब इस चीज के ऊपर हम फोकस करेंगे तो हमारे जो अलग-अलग तरीके के मिनरल्स यहाँ पर होते हैं उनका कंजर्वेशन जो है वो यहाँ पर आसान हो जाएगा। अगर हम ये सोचेंगे कि भाई अलग-अलग तरीके से केवल सरकार ही जो है वो यहाँ पर क्या करेगी, फोकस करे, इस तरीके की पॉलिसीज यहाँ पर बनाए, तो वो पॉसिबल नहीं होता है। हमें मेनली यहाँ पर ये फोकस करना है कि हम अपनी तरफ से भी अगर कुछ चीज़ों का यूज़ यहाँ पर कर सकते हैं तो वो चीज़ें यहाँ पर मेक श्योर करी जाएँ। तो इससे यहाँ पर क्या होगा कि हम ये कह सकते हैं कि रीयूज़, ठीक है, रिड्यूस और रिसाइकिल करने से मिनरल्स का कंजर्वेशन बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज आप ये समझिए कि मान लीजिए कि अगर हम अलग-अलग तरीके की चीज़ें यहाँ पर देखें, है ना, तो जो भी अलग-अलग तरीके के पॉइंट्स मैंने अभी तक डिस्कस किए हैं, जिससे आपको ये पता चल रहा है कि मिनरल्स यहाँ पर हमारे लिए कितने आवश्यक हैं। तो अगर मान लीजिए कि ये मिनरल्स एक दिन यहाँ पर खत्म हो जाएंगे तो फिर जो हमारी डेली लाइफ है, जो इंडस्ट्रीज में यहाँ पर काम होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, जो चीज़ें बनाकर हम दूसरी कंट्रीज को भेजते हैं और वहाँ से जो हमको रिवेन्यू मिलता है, पैसे मिलते हैं, वो सारी एक्टिविटीज़ जो हैं वो यहाँ पर रुक जाएंगी। और इसी वजह से यहाँ पर ये बात यहाँ पर बताई जा रही है कि मिनरल्स का जो कंजर्वेशन है वो यहाँ पर करना बहुत ज़रूरी है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो I hope आपको ये चीज़ें जो हैं वो अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी। तो अगर अब आप देखोगे तो इस चैप्टर का नाम अगर देखेंगे तो इसमें लिखा है mineral and Power Resources, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज़ें जो हैं वो आपको बताई गई हैं। तो अभी तक मैंने आपको मिनरल्स के बारे में जितनी भी चीज़ें थी, है ना, वो सब चीज़ें मैंने एक्सप्लेन कर दी। कहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें कौन से पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट में देखने को मिल रही है, कौन सी कंट्री कौन से mineral के प्रोडक्शन में बहुत तेज है, आगे चल रहा है, वो सब चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। अब जो हमारा अगला सेगमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये है Power Resources, ठीक है। तो Power Resources के बारे में हम बात करेंगे। तो Power Resources का सिंपल सा मीनिंग जो है, सिंपल सा जो कनेक्शन है वो एनर्जी के साथ है, है ना। आज के टाइम पीरियड पर जो भी कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं, जो भी इंडस्ट्रीज आपको काम करती हुई दिखाई दे रही हैं, इवन जो ह्यूमन होता है वो भी अगर यहाँ पर सही तरीके से काम कर पा रहा है तो इसका मतलब है कि उसको यहाँ पर कुछ एनर्जी की रिक्वायरमेंट थी जो यहाँ पर वो फुलफिल हो रही है। तो अगर एनर्जी की रिक्वायरमेंट यहाँ पर फुलफिल नहीं होगी तो क्या कोई व्यक्ति, कोई इंडस्ट्रीज या कोई भी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ पर काम कर पाएगा क्या? बिल्कुल नहीं कर पाएगा, बिल्कुल शून्य यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि उसका आउटपुट होने वाला है। और इसीलिए कुछ ऐसे रिसोर्सेज यहाँ पर होते हैं जो हमें क्या करते हैं कि जो हमारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, है ना, वो फुलफिल करते हैं। जैसे खाना हमारे लिए क्या है, एक पावर रिसोर्स है। क्यों? क्योंकि उससे हमें एनर्जी मिलती है। इसी तरीके से अलग-अलग तरीके के यहाँ पर रिसोर्सेस अवेलेबल होते हैं जिससे अलग-अलग तरीके की जो रिक्वायरमेंट होती है एनर्जी की अलग-अलग सेगमेंट्स में, वो यहाँ पर फुलफिल होती है। और उसी को हम यहाँ पर Power Resources के अंतर्गत जो है अब यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो जो भी अगर आपको कोई डाउट होता है, कुछ समझ में नहीं आता है, है ना, या किसी भी तरीके का चैप्टर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। मैं कोशिश करता हूं कि सबसे आसान शब्दों में मैं उस चीज़ को एक्सप्लेन करूं ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। आप इस बात की बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा कि सर चैप्टर तो समझ में आ रहा है, है ना, लेकिन पेपर में क्वेश्चन तो अलग तरीके के आएंगे, उनका आंसर कैसे लिखेंगे, है ना, तो रोना नहीं है बिल्कुल, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको अभी पहले चैप्टर एक्सप्लेन करूंगा, फिर आपको मैं बिल्कुल तैयार कर दूंगा आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए कि वहां पर क्वेश्चंस कैसे आएंगे और आपको उन क्वेश्चंस को किस तरीके से प्रिपेयर करना है। तो कोई भी दिक्कत आपको जो है वो यहाँ पर नहीं होने वाली है, ये मैं बिल्कुल गारंटी ले रहा हूं, ठीक है। अभी आप चैप्टर को जो है अच्छी तरीके से समझो।
तो अब हम यहाँ पर बात करते हैं Power Resources के बारे में। बोला जा रहा है कि पावर और energy plays a vital role in our life, ठीक है, मतलब कि शक्ति या जो ऊर्जा, ठीक है, तो शक्ति और ऊर्जा जो है ये दोनों यहाँ पर क्या करते हैं कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल हमारे जीवन में प्ले करते हैं। We also need power from industry, agriculture, transport, communication and defence, ठीक है, मतलब हमको यहाँ पर क्या है, हमको यहाँ पर पावर की जरूरत है, चाहे वो हमारी अलग-अलग तरीके की इंडस्ट्रीज हो, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज हो, ट्रांसपोर्ट एक्टिविटीज हो, कम्युनिकेशन हो, डिफेंस, ठीक है, तो अलग-अलग तरीके की चीजें आपको देखने को मिलेंगी जहां पर हमें पावर की जरूरत होती है, है ना। अभी क्या है कि मान लो कि हमने टैंक खरीद लिया, ठीक है, अब टैंक के पास ये नहीं है कि उसकी पावर को हम इंश्योर कर पा रहे हैं, तो टैंक आगे नहीं बढ़ पाएगा। मिसाइल हमने बना ली, हमारे पास ऐसा कोई सॉल्यूशन अवेलेबल नहीं है जिससे हम मिसाइल को पावर यहाँ पर दे सकें तो ताकि वो अपने रास्ते को ट्रेवल कर सके, तो फिर उस मिसाइल का कोई मतलब होगा क्या? बिल्कुल नहीं होगा। तो इसीलिए यहाँ पर ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है कि इंडस्ट्रीज़ के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, ट्रांसपोर्ट एक्टिविटीज़, कम्युनिकेशन और डिफेंस, इन सभी चीज़ों के लिए जो भी यहाँ पर पावर की रिक्वायरमेंट होती है उसको यहाँ पर फुलफिल किया जाए। तो अगली बात बताई जा रही है कि Power Resources may be broadly categorise as conventional and non conventional resources, ठीक है। तो जैसे हमने क्या किया था कि मिनरल्स को अलग-अलग तरीके से हमने डिवाइड किया था, उसी तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जो Power Resources होते हैं इनको भी हम दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, एक होता है कन्वेंशनल, एक होता है नॉन कन्वेंशनल। कन्वेंशनल का मतलब ये है कि जो ज्यादातर टाइम हम यहाँ पर यूज करते रहते हैं, और नॉन कन्वेंशनल का मतलब ये हुआ कि जिनको अभी हम इतना ज्यादा फ्रीक्वेंटली यूज नहीं करते हैं। कन्वेंशनल मेथड्स का बेसिक मतलब ये है कि जो बहुत पहले से चले आ रहा है, और नॉन कन्वेंशनल का मतलब है कि उनके अलावा जो भी यहाँ पर अलग-अलग तरीके के रिसोर्सेज होते हैं उनको हम नॉन कन्वेंशनल के नाम से यहाँ पर जानते हैं। तो ये एक सिंपल सा डिफरेंस है, थोड़ा सा ये आपको ध्यान रखना है कि पावर जो भी यहाँ पर रिसोर्सेज होंगे उनको हम यहाँ पर किस तरीके से कैटेगराइज करेंगे। तो अब मैंने आपको बता दिया कि कन्वेंशनल होगा, नॉन कन्वेंशनल होगा, ये बात क्लियर हो गई। अब अगली बात अगर हम देखेंगे तो पहला जो दिया गया है इसमें बात की जा रही है कन्वेंशनल सोर्सेस के बारे में। तो जो कन्वेंशनल सोर्सेज होते हैं, है ना, या रिसोर्सेज होते हैं, वो यहाँ पर क्या होते हैं, इनके बारे में मैं आपके साथ बात करूंगा। तो conventional sources of energy are those which have been in common use for a long time. वही पॉइंट जो मैंने अभी डिस्कस किया ना कि ये सब चीजें क्या हैं, ये वो चीजें हैं जो बहुत पहले से हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि यूज लगातार कर रहे हैं। मतलब हमारे दादाजी ने भी किया, उनके दादाजी ने भी किया, सब लोगों ने इसी तरीके से यूज किया। तो जो चीजें बहुत टाइम से यहाँ पर कॉमनली सब लोगों के द्वारा यहाँ पर यूज की जाती है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम कन्वेंशनल सोर्सेस के नाम से यहाँ पर जानते हैं। दूसरी बात, जैसे फायरवुड हो गया, ठीक है, फॉसिल फ्यूल्स हो गए, are the two main conventional energy sources, ठीक है। तो याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टली यहाँ पर पूछा जा सकता है कि भाई साहब दो कन्वेंशनल सोर्सेस के नाम बता दो, है ना। तो आग जलाने के लिए लकड़ी का जो प्रयोग करते हैं और यहाँ पर फॉसिल फ्यूल्स है ना, फॉसिल फ्यूल्स में जो पेट्रोल हो गया, डीजल वगैरह हो गया, केरोसिन वगैरह हो गया, इन सब चीज़ों का जो प्रयोग किया जाता है ये सब कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेस आपको देखने को मिलते हैं, क्योंकि ये सारे के सारे वो सोर्सेस हैं जो बहुत टाइम पीरियड से यहाँ पर यूज किए जा रहे हैं, ठीक है। मतलब इसमें कोई रिप्लेसमेंट नहीं हुआ है, जो हमारे पूर्वजों ने किया उनके पूर्वजों ने किया, हमारे आगे की जो जनरेशन है वो भी उसी तरीके की चीजें यहाँ पर यूज करती हुई दिखाई दे रही है। तो ऐसे जो सोर्सेज होते हैं, रिसोर्सेज होते हैं, इनको हम कन्वेंशनल बोलते हैं। कन्वेंशनल में एग्जाम्पल याद रखना है और ये ध्यान रखना है क्योंकि ये बहुत टाइम पीरियड से लगातार यहाँ पर यूज किए जा रहे हैं, इसलिए हम इसको कन्वेंशनल बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब अगली बात करते हैं। इसमें दो चीजों के बारे में बात करी गई है, एक तो फायरवुड के बारे में, एक फॉसिल फ्यूल्स के बारे में। तो पहली बात करेंगे फायरवुड के बारे में। So it is widely use for cooking and heating, है ना। कहीं पर अगर खाना वगैरह बनाना है, है ना, या कभी मान लीजिए कि ठंडी वगैरह होती है तो हम लकड़ी वगैरह जलाकर बैठ नहीं जाते हैं हाथ तापने के लिए, है ना, और नीचे से फिर हमने क्या कर दिया कि चाय भी बना ली और चाय भी पी रहे हैं और हाथ भी ताप रहे हैं, है ना, एकदम क्या है कि सीन बन जाता है। तो बस वही बात बताई जा रही है कि कुकिंग के लिए और हीटिंग पर्पस के लिए आप किसका यूज करते हो, जो लकड़ियां होती हैं उनका प्रयोग करते हो। In our country more than 50% of energy use by villagers come from the firewood, ठीक है। हम लोग यहाँ पर ये बात करते हैं कि भाई हम लोगों ने गांव वगैरह में जो सिलेंडर वगैरह है वो प्रोवाइड कर दिया। जैसे आप लोगों ने एक स्कीम है जिसको बोलते हैं प्रधानमंत्री उज्ज्वला स्कीम, है ना। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला स्कीम के तहत हमने क्या किया है कि जितने भी बिलो पॉवर्टी लाइन है, मतलब जितने भी गरीब लोग हैं उनको यहाँ पर क्या किया जाएगा, एलपीजी कनेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा। एलपीजी कनेक्शन में जैसे मान लीजिए कि एक सिलेंडर मिल गया आपको, अब वो सिलेंडर खाली हो गया, तो ये भी यहाँ पर जो है वो चीज़ें बताई गई हैं कि भाई एक एलपीजी सिलेंडर जो है वो भरकर वापस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे, ताकि जो लोग यहाँ पर लकड़ी वगैरह का प्रयोग करते थे ना वो चीज़ें कम हो जाएं और सेफ, जब हम यहाँ पर हमारे जो अलग अलग एनर्जी सोर्सेज होते हैं उनका प्रयोग करेंगे तो बीमारियां वगैरह नहीं होंगी, है ना। जैसे क्या होता है कि जल गए, है ना, स्किन वाली प्रॉब्लम्स हो गई, या उससे जो धुआं निकल रहा है उससे कई सारे लंग्स वगैरह से रिलेटेड प्रॉब्लम्स यहाँ पर हो सकती हैं। तो काफ़ी सारे इश्यूज जो हैं वो आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि वो सब चीज़ें करने के बाद भी अगर आप देखोगे तो आज के टाइम पीरियड पर करीब 50% यहाँ पर जनसंख्या ऐसी है जो गांव में रहती है और वो क्या करती है कि फायरवुड का प्रयोग करके अपनी जो डेली एक्टिविटीज़ होती हैं, ठीक है, चाहे वो खाना बनाने वाला हो चाहे वो हीटिंग वाला हो, उन चीज़ों को यहाँ पर फुलफिल किया जाता है। Remains of plants and animals which were buried under the earth for million of years got converted by the heat and pressure into the fossil fuels. मतलब आप ये कह सकते हैं कि इसमें दो चीजें यहाँ पर आपको बताई गई हैं। जैसे पहला पॉइंट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि अलग-अलग तरीके की चीजें हैं। अब जैसे मान लीजिए कि एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे कुछ रिमेन्स वगैरह होते हैं प्लांट्स के, एनिमल्स के, है ना, जिनको यहाँ पर क्या है कि मतलब जो धरती के नीचे यहाँ पर बहुत साल पहले, मिलियन ईयर्स से वो पहले जो है वो दब गए थे, वो यहाँ पर क्या है कि अलग-अलग तरीके से जो हीट और प्रेशर वगैरह है उससे यहाँ पर क्या हो गए हैं कि वो फॉसिल फ्यूल्स के रूप में यहाँ पर आपको कन्वर्ट होते हुए दिखाई दिए, है ना। मतलब सिंपल सी बात यहाँ पर यह है कि आप ये कह सकते हैं कि वो सारों का सार जो है वो कन्वर्जन किसमें हो गया है, हीट और प्रेशर में चेंजेस हुए हैं ना, इस वजह से वो फॉसिल फ्यूल्स में यहाँ पर आपको चेंज होते हुए दिखाई दिए। फॉसिल फ्यूल जैसे कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, नेचुरल गैस हो गया, are the main sources of conventional energy, है ना। मतलब कन्वेंशनल एनर्जी में अगर आप मेन सोर्सेस के बारे में देखेंगे तो उसमें आपको कोल भी देखने को मिलेगा, पेट्रोलियम हो गया, नेचुरल गैस, ठीक है, जो नेचुरल गैस वगैरह होती है, उन सब चीज़ों की मदद से हम ये कह सकते हैं कि ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो कन्वेंशनल एनर्जी का एक पार्ट जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो मैंने इसमें आपको थोड़ा सा फायरवुड के बारे में बता दिया और थोड़ा सा मैंने आपको इसी में अगर आप देखोगे तो इसमें मैंने आपको जो अलग अलग तरीके के फॉसिल फ्यूल्स वगैरह होते हैं उनके बारे में भी मैंने यहाँ पर डिस्कशन कर लिया है। अच्छा, एक बात ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ना फायरवुड है, लेकिन यहीं पर मैं आपको फॉसिल फ्यूल्स के बारे में भी एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ। क्यों? क्योंकि इससे पहले अगर आपने देखा होगा तो मैंने आपको कन्वेंशनल एनर्जी जो सोर्सेस है ना उसमें मैंने फायरवुड और फॉसिल फ्यूल्स, ठीक है, दोनों के बारे में बात करी थी। तो उसमें यहाँ पर क्या हुआ कि इसमें जो है वो फायरवुड अकेला लिखा रह गया, ठीक है, फॉसिल फ्यूल्स जो है वो मिस हो गया। तो कोई बात नहीं, मैंने आपको बता दिया है कि फॉसिल फ्यूल्स के बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए फॉसिल फ्यूल्स में अगर अगली बात हम देखेंगे तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि the reserves of these minerals are limited, है ना। अब यहाँ पर क्या है कि फॉसिल फ्यूल्स अगर आप देखोगे तो वो क्या है कि वो तो लिमिटेड ही है भाई, है ना, वो ज्यादा है क्या? नहीं, वो लिमिटेड है। अगर आप फायरवुड्स के बारे में भी अगर बात करोगे तो वो भी लिमिटेड है, पेड़ तो लिमिटेड ही है ना, पेड़ वैसे लगते बहुत सारे हैं लेकिन अगर आप उसको काटते रहोगे काटते रहोगे तो एक दिन तो समाप्ति हो जाएगा, क्योंकि लगाने का तो किसी का मन नहीं करता है, ठीक है। तो लगाओगे तब तो मजा आएगा, ठीक है, तब काटोगे तो चलो ठीक है फिर एक्सेप्टेबल है, लेकिन लगा कुछ नहीं रहे हो, है ना, और आप यहाँ पर क्या कर रहे हो कि केवल कटिंग ही कर रहे हो, तो चीजें जो है वो रिप्लेनिश नहीं होंगी, है ना। रिप्लेनिश होने का मतलब ये है कि दोबारा उस चीज की भरपाई हो जाना। The rate at which the growing world population is consuming them is far greater than the rate of their formation. मतलब कि जो फॉर्मेशन यहाँ पर हो रहा है, जो इनपुट यहाँ पर हो रहा है, इनपुट बहुत धीरे की स्पीड में हो रहा है, लेकिन आउटपुट मतलब जब चीजों का आप यहाँ पर कंज्यूम कर रहे हो, जो आप चीजों को कट कर रहे हो, उसका स्पीड ज्यादा है। तो अगर आप यहाँ पर क्या है कि उसको एक्सप्लॉइट करना है ना, एक्सप्लॉइट करना मतलब जरूरत से ज्यादा यूज करना, तो अगर आप उसको कंज्यूम तेजी से कर रहे हो लेकिन वो चीजें यहाँ पर क्या है कि वो चीजें उतनी स्पीड में नहीं यहाँ पर जनरेट हो रही हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि फिर तो चीजें खत्म ही होती हुई आपको दिखाई देंगी। तो ये पॉइंट आपको समझना है। So these are likely to be exhausted soon, मतलब कभी भी यहाँ पर खबर आ सकती है थी आज की ब्रेकिंग न्यूज, जितने भी फॉसिल फ्यूल थे सब यहाँ पर खत्म हो गए। तो फिर क्या होगा कि सबकी जो गाड़ियां हैं वो यहाँ पर क्या होंगी, बंद हो जाएंगी, और फिर क्या करेंगे लोग, अपनी गाड़ियां यहाँ पर घर में रख देंगे और फिर पैदल चलने लगेंगे। तो इसलिए हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर ये बनती है कि अगर कोई ओवर एक्सप्लॉइटेशन हम यहाँ पर कर रहे हैं चीज़ों का, है ना, अगर कुछ गलत तरीके से प्रयोग कर रहे हैं तो उन चीज़ों को थोड़ा सा यहाँ पर हम कंट्रोल करें। जब हम चीज़ों को कंट्रोल करेंगे तब यहाँ पर क्या होगा कि आपको बेनिफिट जो है वो देखने को मिलेगा। तो ये पॉइंट आपको समझना है। तो मैंने आपको यहाँ पर कन्वेंशनल जो यहाँ पर रिसोर्सेज हैं, है ना, या सोर्सेज हैं, उनमें अगर हम देखेंगे तो दो चीज़ें आपको बताई गई थी। एक तो आपका फायरवुड बताया गया था और एक फॉसिल फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल्स में अगर आप देखोगे तो कोल हो गया, ठीक है, फ्यूल हो गया, फिर जो भी आपकी नेचुरल गैस वगैरह होती है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर प्रेजेंट देखने को मिल रही हैं। तो फॉसिल फ्यूल्स में काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर कवर्ड हैं। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर समझाए गए हैं। I hope ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको समझ में आई होंगी, मतलब कन्वेंशनल में ये सब चीज़ें यहाँ पर इंक्लूडेड होती हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि fossil fuel such as coal, petroleum and natural gas are the main sources of conventional energy. चलिए अब अगली बात करते हैं। अब ये बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा इसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, जहां पर चीज़ें एक्सप्लेन करने वाली होंगी वो मैं आपको बता दूंगा। अब बात करते हैं कोल के बारे में, ठीक है। कोल का मतलब यहां पर क्या है, कोयला। तो बोला जा रहा है कि this is the most abundantly found fossil fuel, मतलब कि सबसे ज्यादा अगर कोई यहाँ पर फॉसिल फ्यूल मिलता है, ठीक है, चाहे वो अगर आप नेचुरल गैस के बारे में बात कर लो, फ्यूल्स के बारे में बात कर लो, है ना, और कोल के बारे में बात कर लो, तो सबसे ज्यादा जो यहाँ पर मिलता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं fossil fuel. It is used as a domestic fuel in industries such as iron and steel, steam engines and to generate electricity. मतलब डोमेस्टिक फ्यूल की तरह अगर आप देखेंगे तो घर वगैरह में भी कोयले वगैरह का जो यूज होता है वो यहाँ पर किया जाता है। इंडस्ट्रीज वगैरह में आयरन और स्टील वगैरह की जो इंडस्ट्रीज वगैरह होती हैं, है ना, वहां पर आग लगानी होती है, कुछ यहाँ पर फर्नेस वगैरह में जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज करना होता है, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि उसमें कोयले का प्रयोग करेंगे, ठीक है। स्टीम इंजन वगैरह जो होते हैं, अब इलेक्ट्रिक इंजन जो होते हैं उसमें इलेक्ट्रिसिटी से ट्रेन चलती है, लेकिन स्टीम इंजन में आपने देखा होगा ना, कोयला निकालते हैं, कोयले को इंजन में इस तरीके से डालते हैं, आग चलती रहती है, तो उससे यहाँ पर टरबाइन वगैरह मूव करती है, फिर ट्रेन यहाँ पर आगे बढ़ती है। तो स्टीम इंजन में प्रयोग होता है ताकि इलेक्ट्रिसिटी वगैरह जो है उसको यहाँ पर जनरेट किया जा सके, है ना। तो ये चीज आपको देखने को मिल रही है। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर बोला जा रहा है कि electricity from coal is called thermal power, ठीक है। कभी भी ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जब भी यहाँ पर क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन होगा किससे, कोल से, तो ऐसी पावर को हम क्या बोलते हैं, थर्मल पावर, ठीक है। जैसे आप ये थर्मल पावर स्टेशन वगैरह यहाँ पर देख सकते हैं। The coal which we are using today was formed million of years ago when giant ferns and swamps got buried under the layers of the earth. मतलब आज के टाइम पीरियड पर जो हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं, किसका, जो कोल वगैरह है उसका जो हम यूज करते हैं वो मिलियंस ऑफ ईयर एगो पहले यहाँ पर क्या था कि जमीन के नीचे दब गए थे, फिर उसमें क्या होता है कि टेम्परेचर हो गया, हीट वगैरह हो गए, प्रेशर वगैरह हो गए, वो सिचुएशन जैसे जैसे यहाँ पर चेंज होती जाती है, आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि फिर उनका फॉर्मेशन हुआ और आज के टाइम पीरियड पर हम उसका यहाँ पर यूज कर पा रहे हैं। So coal is therefore referred to as a buried sunshine, ठीक है। तो मतलब ये दबा हुआ था लेकिन आज के टाइम पीरियड पर हमारे लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है, इसलिए हम इसको बरीड सनशाइन भी जो है वो यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। क्योंकि कोल का यूज हो रहा है, पहले दब गए थे लेकिन सोचो बाहर निकलकर हमारी कितनी मदद कर रहे हैं, इसलिए बरीड सनशाइन जो है उसको यहाँ पर हम कहते हैं। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। कोल से रिलेटेड मैंने आपको चीजें जो है वो यहाँ पर एक्सप्लेन करी हैं।
अब यहाँ पर यह ध्यान रखिएगा कि अगर आपसे कोई पूछे कि भाई लीडिंग जो कोल प्रोड्यूसर्स हैं वो कौन-कौन से हैं, तो वो आपको चाइना देखने को मिलेगा, USA, Germany, Russia, South Africa और फ्रांस, ठीक है। तो चाइना, यूएसए, जर्मनी, ठीक है, जर्मनी की राजधानी बर्लिन है, साउथ अफ्रीका और फ्रांस, ठीक है। तो ये सारी कंट्रीज हैं जिनको आप यहाँ पर क्या करेंगे, लीडिंग प्रोड्यूसर की कैटेगरी में रखोगे, ठीक है। तो इसको नोट कर लेना, जब आप रेगुलर बेसिस पे इसको थोड़ा याद करते रहोगे तब आपको चीजें एकदम परफेक्टली यहाँ पर पता चल जाएंगी। अब अगर मान लीजिए कि हम लोग यहाँ पर बात करें, ठीक है, कि हमारे देश में जो कोल प्रोड्यूसिंग एरियाज हैं, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे मैप के ऊपर भी क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर बनेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा हमारे देश में जो कोल प्रोड्यूसिंग एरियाज हैं वो यहाँ पर रानीगंज, ठीक है, झारिया, धनबाद और बोकारो, ठीक है, ये आपको कहां पर मिलेंगे, झारखंड में, ठीक है। तो झारखंड में यहाँ पर ये रीजन्स हैं अलग-अलग, ठीक है, रानीगंज, झारिया, धनबाद और बोकारो, ये पर्टिकुलर एरियाज हैं जहां पर आपको कोल का जो प्रोडक्शन है वो आपको बड़े स्केल पर देखने को मिलता है। तो भारत में कोल का प्रोडक्शन कहां-कहां पर होगा, अलग-अलग जो साइट्स यहां पर है, माइंस वगैरह हैं जहां पर कोल का प्रोडक्शन किया जाता है, वो आपको ध्यान रखना है। रानीगंज, झारिया, धनबाद और बोकारो जो है ये झारखंड में है, जहां पर ये सब चीजें आपको देखने को मिलती हैं। तो ये पॉइंट आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। तो I hope ये सारी चीजें जो अभी तक मैंने यहाँ पर कोल के बारे में आपके साथ डिस्कस करी हैं, ये सब चीजें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन। अब अगला जो डिस्कशन हम यहाँ पर करेंगे इसमें हम पेट्रोलियम के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो हम अलग-अलग तरीके के जो Power Resources हैं उनके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, जिसमें मैंने कोल के बारे में आपको पढ़ा दिया ऑलरेडी, और अब हम यहाँ पर डिस्कशन जो करेंगे उसमें हम पेट्रोलियम के बारे में बात करेंगे, ठीक है। पेट्रोलियम का बेसिक सा मतलब यहाँ पर ये होता है कि पेट्रोल डीजल है ना, ये हम लोग जानते हैं। लेकिन पेट्रोलियम में और भी अलग-अलग तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, जिससे हमारे जो ऑटोमोबाइल्स वगैरह होते हैं वो सही तरीके से आपको चलते हुए, काम करते हुए यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि the petrol that keeps your car running as well as oil that keeps your cycle from squeaking both begin as a thick black liquid called petroleum, ठीक है। सिंपल सी बात यहाँ पर ये बताई जा रही है कि हम सभी लोगों की, ठीक है, जिसके पास बाइक है, कार है, वो सब चीजें जो आसानी से यहाँ पर रन कर रही हैं। और आपने देखा होगा कि कई बार क्या होता है कि गाड़ी में अलग-अलग तरीके की आवाज़ आती है, ठीक है। तो आवाज़ अगर वहां पर आ रही है तो उस चीज़ को भी कंट्रोल करना पड़ेगा। तो जैसे गाड़ी वगैरह हम सर्विसिंग के लिए देते हैं ना, तो उसमें बोला जाता है कि भाई ऑयल चेंज करना पड़ेगा, तो वो चीज़ भी यहाँ पर क्या है कि पेट्रोलियम से ही रिलेटेड है। तो जो पेट्रोल डीजल होता है और जो ऑयल यहाँ पर हम गाड़ी का चेंज कराते हैं, ये सब चीज़ें जो हैं, है ना, वो जिस फॉर्म में आपको देखने को मिलेगी ओरिजिनली वो उस फॉर्म में नहीं होती हैं, वो एक थिक ब्लैक लिक्विड यहाँ पर आपको देखने को मिलता है जिसको हम यहाँ पर पेट्रोलियम कहते हैं, ठीक है। तो पेट्रोलियम से वो चीजें यहाँ पर स्टार्ट होती हैं। पेट्रोलियम के अलावा अगर आप एक शब्द यहाँ पर इस यूज करेंगे तो इसको हम यहाँ पर क्रूड ऑयल कहते हैं, ठीक है। क्रूड ऑयल, जैसे हम बोलते हैं ना कि हमने भाई भारत जो है वो दूसरी कंट्रीज से कच्चा तेल यहाँ पर खरीद रहा है, तो कच्चे तेल का मतलब यहाँ पर होता है क्रूड ऑयल के बारे में, ठीक है। अब एक बात यहाँ पर ये समझिएगा कि जैसे ये वर्ड मैंने आपको पेट्रोलियम यहाँ पर बताया है, तो पेट्रोलियम शब्द जो है वो डिराइव कहाँ से हुआ है, एक लैटिन वर्ड है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। पेट्रोलियम जो शब्द है वो एक लैटिन वर्ड से यहाँ पर डिराइव हुआ है, और वो लैटिन वर्ड यहाँ पर कौन सा है, उसका नाम है पेट्रा, ठीक है, जिसका मीनिंग होता है rock, oleum meaning oil, so petroleum means rock oil, ठीक है। तो पेट्रो का मतलब यहाँ पर क्या होता है कि पेट्रो का मतलब होता है यहाँ पर रॉक, और जो यहाँ पर ओलियम है इसका मतलब होता है ऑयल, है ना। तो यहाँ पर क्या है, पेट्रा मतलब रॉक हो गया, ओलियम मतलब ऑयल हो गया। तो ओवरऑल अगर हम पेट्रोलियम को देखेंगे तो पेट्रोलियम को यहाँ पर क्या बोलते हैं, रॉक ऑयल के नाम से यहाँ पर जाना जाता है, ठीक है। तो ये एक नंबर का प्यारा सा क्वेश्चन जो है वो आपको देखने को मिल रहा है। तो ये चीज आपसे डायरेक्टली पूछी जा सकती है। लैटिन वर्ड है पेट्रा और जिसका मीनिंग है रॉक, और ओवरऑल हम पेट्रोलियम को यहाँ पर रॉक ऑयल जो है वो यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद अगली बात यहाँ पर करेंगे, it is found between the layers of rock. आप मुझे ये बताएंगे कि जो पेट्रोलियम होता है वो किस तरीके की रॉक में आपको देखने को मिलता है, है ना। इसके पहले मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ इग्नियस रॉक में क्या मिलता है, सेडिमेंट्री रॉक में क्या मिलता है, मेटामॉर्फिक रॉक में क्या मिलता है। आपको क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर कॉमेंट सेक्शन में देना है कि जो यहाँ पर पेट्रोलियम होता है वो किस तरीके की रॉक में आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको याद होगा तो अभी मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको upsc ने भी अलग-अलग एग्जामिनेशन में यहाँ पर पूछा है। अच्छा, upsc क्या है भाई? upsc है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जो आपके सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन हो गए, है ना, एनडीए एग्जामिनेशन हो गया, इस तरीके के अलग-अलग जो एग्जामिनेशन होते हैं वो यहाँ पर कंडक्ट करवाते हैं, ठीक है। फिर उसमें बोला जा रहा है कि भाई ये रॉक्स के बीच में मिलता है and is drilled from oil field located in offshore and coastal areas. तो जो भी यहाँ पर कोस्टल एरियाज वगैरह होते हैं, ठीक है, या आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो भी आपको ऑफशोर यहाँ पर चीजें लोकेटेड देखने को मिलती हैं वहां से इनको ड्रिल किया जाता है, ठीक है। जैसे अगर आप देखोगे तो मैंने आपको एक फोटो यहाँ पर पहले दिखाई थी जब मैं आपको अलग-अलग तरीके की चीजें यहाँ पर समझा रहा था, तो उस टाइम पीरियड पर अगर आप देखोगे तो एक ये डायग्राम जो है वो आपके सामने आया था, ठीक है। Just give me one minute, मैं आपको फोटो दिखा देता हूँ ताकि चीजें जो है एकदम आपके दिमाग में फिट हो जाएं, है ना। तो आप ये देख सकते हैं ड्रिलिंग वाली प्रोसेस है, ड्रिलिंग वाली प्रोसेस से जो पेट्रोलियम है उसको यहाँ पर बाहर निकाला जा रहा है। तो ये प्रोसेस यहाँ पर काम करती है और इस तरीके से ये चीजें आपको देखने को मिल रही हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। जो भी चीजें आपने पढ़ी हैं उनको कनेक्ट करो आप, है ना। जब उनको आप एक बार कनेक्ट करने लगोगे ना तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और आसानी से क्वेश्चंस का जो आंसर है वो आप यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जब आपने एक बार क्रूड ऑयल को बाहर निकाल लिया, है ना, या जो पेट्रोलियम है उसको यहाँ पर ऑफशोर या कोस्टल एरियाज जो यहाँ पर होते हैं वहां से बाहर निकाल लिया, this is then sent to the refineries which process the crude oil and produce a variety of product like diesel, petrol, kerosene, wax, plastics and lubricants, ठीक है। लुब्रिकेंट्स का प्रयोग क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा ना ब्रेक वगैरह के बीच में लुब्रिकेशन यहाँ पर होता है। लुब्रिकेशन का बेसिक पर्पस यहाँ पर ये होता है कि दो पार्ट्स के बीच में जो फ्रिक्शन है ना उसको हम यहाँ पर रिड्यूस कर सकें। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ से क्रूड ऑयल निकाला बाहर, क्रूड ऑयल के बाद इसको यहाँ पर क्या करते हैं हम, रिफाइनरीज जो होती हैं अलग अलग वहां पर भेजते हैं, वहां पर इसका डिस्टिलेशन यहाँ पर किया जाता है, प्रोसेस किया जाता है और इसके बाद अलग अलग तरीके के जो ऑयल और उसके प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, चाहे वो डीजल हो, पेट्रोल हो, केरोसिन हो, वैक्स हो, प्लास्टिक हो, लुब्रिकेंट्स हो, इन सब चीज़ों को बनाया जाता है। तो पेट्रोल डीजल बनाना जो है वो एक आसान काम नहीं है। पहले आप क्या करोगे, उसको यहाँ पर बाहर निकालोगे रॉक से, फिर उसको क्रूड ऑयल के रूप में मिलेगा, है ना, एकदम काला काले रंग का वो होता है। फिर उसको यहाँ पर अलग अलग तरीके की जो रिफाइनरीज होती हैं, ठीक है, वहां पर लेकर जाएंगे, वहां पर इनको रिफाइन किया जाएगा, अलग अलग तरीके की प्रोसेस इनके ऊपर अप्लाई की जाएगी और उसके बाद फिर अलग अलग तरीके के जो प्रोडक्ट्स यहाँ पर होते हैं उनको यहाँ पर फॉलो करते हैं हम, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी चीजें जो हैं वो आपको यहाँ पर बताई गई हैं, तो इनके बारे में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि किस तरीके से ये पूरा का पूरा जो डिस्टिलेशन वाला प्रोसेस होता है, रिफाइनिंग होती है, वो यहाँ पर कैसे कंप्लीट की जाती है, ठीक है। बहुत आसान चैप्टर है, इसमें बस आपको कुछ बेसिक सी चीजें हैं वो याद रखनी है, है ना। अब जैसे ये पर्टिकुलर टर्म है, है ना, ये सब आपको याद रखना पड़ता है, बाकी तो फिर आप आसानी से आंसर वगैरह जो है वो लिख सकते हैं। Petroleum and its derivatives are called black gold as they are very valuable, ठीक है। जैसे आपने एक नाम सुना होगा ना, उसको हम बोलते हैं यहाँ पर ग्रीन रिवॉल्यूशन। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन यहाँ पर क्या था, बेसिकली जो अलग अलग तरीके के हमारे ग्रीनरीज वगैरह होते हैं, जैसे राइस हो गया, वीट वगैरह हो गया, उसके प्रोडक्शन को कैसे इंक्रीज करना है, that revolution was related to green revolution, ठीक है। या फिर हम उस पर्टिकुलर रिवॉल्यूशन को ग्रीन रिवॉल्यूशन यहाँ पर कह सकते हैं। उसी तरीके से पेट्रोलियम जो होता है ना, पेट्रोलियम के लिए जो हम यहाँ पर रिवॉल्यूशन यूज करते हैं टर्म, उसको हम बोलते हैं ब्लैक रिवॉल्यूशन, ठीक है। ब्लैक रिवॉल्यूशन का बेसिक मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि पेट्रोलियम वगैरह वाली जो चीजें हैं इनके यूज को और इनका जो प्रोडक्शन वगैरह है उसको यहाँ पर बढ़ाना, तो ये ब्लैक रिवॉल्यूशन है। क्योंकि आज के टाइम पीरियड पर अगर आप देखेंगे तो अलग अलग कंट्री की जो डिपेंडेंसी है, है ना, वो किसके ऊपर है, वो पेट्रोलियम के ऊपर आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। अलग अलग तरीके की मशीनरीज हैं, अलग अलग तरीके के पावर प्लांट्स हैं, वो सब लोग किसके ऊपर डिपेंडेंट हैं, ऑयल एंड नेचुरल गैस के ऊपर डिपेंडेंट है। तो इसीलिए यहाँ पर क्या है कि इसका भी रिवॉल्यूशन बढ़ाना पड़ेगा, तो याद रखिएगा। और इसी की इंपॉर्टेंस की वजह से आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि इसको हम ब्लैक गोल्ड के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। जैसे गोल्ड वैल्यूएबल है ना, उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, सोना जो होता है, उसी तरीके से इसको हम काला सोना जो है वो भी कहते हैं, मतलब ब्लैक गोल्ड के नाम से भी यहाँ पर इसको जानते हैं। The chief petroleum producing countries are Iran, Iraq, Saudi Arabia and Qatar. मतलब कि ऑयल का जो प्रोडक्शन यहाँ पर होता है वो अगर आप देखोगे तो ईरान में भी होता है, इराक में भी होता है, सऊदी अरेबिया में भी होता है, कतर में। ये प्रोडक्शन की बात हो रही है। फिर अलग अलग कंट्रीज क्या करती हैं कि अपने हिसाब से अलग अलग कंट्रीज से उस ऑयल को जो है वो यहाँ पर इंपोर्ट करती हैं। दूसरी बात अगर आप देखोगे और भी कुछ यहाँ पर मेजर प्रोड्यूसर्स हैं, जैसे यूएसए हो गया, रशिया हो गया, वेनेजुएला के बारे में भी मैंने आपको बताया था, ठीक है, अल्जीरिया यहाँ पर हो गया, ये सारी अलग अलग कंट्रीज हैं, ठीक है। जैसे इसमें अगर आप देखोगे, अगर ओवरऑल एक कंट्रीज के बारे में बात करें तो जो मिडिल ईस्ट कंट्रीज हैं उनका इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। अब अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है कि सर ये मिडिल ईस्ट यहाँ पर क्या होता है, तो मिडिल ईस्ट अगर आपको देखना है तो मैं एक बार आपको ना मैप यहाँ पर दिखाता हूँ, तब आपको जो चीजें हैं ना वो यहाँ पर थोड़ा समझ में आ जाएंगी, ठीक है। जैसे ये देखिए, यहाँ पर क्या है, ये आपको इंडिया यहाँ पर देखने को मिल रहा है, है ना, ये जो पोजीशन है ये इंडिया की पोजीशन है, है ना। इसके वेस्ट, वेस्ट में अगर हम जाएंगे तो ये वाला जो रीजन है, ठीक है, ये वाला रीजन, ये रीजन यहाँ पर क्या है कि ऑयल के प्रोडक्शन के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। मतलब यहाँ पर जो ऑयल का प्रोडक्शन होता है वो बड़े स्केल पर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यूएसए में, रशिया में, वेनेजुएला में, अल्जीरिया वगैरह में, यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो ऑयल का प्रोडक्शन बड़े स्केल पर यहाँ पर किया जाता है। तो सभी कंट्रीज के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। The leading producers in India are Digboi in Assam, ठीक है, ये याद रखिएगा आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एशिया की सबसे पुरानी यहाँ पर ऑयल रिफाइनरी है, जिसका नाम यहाँ पर क्या है, जिसका नाम आपको देखने को मिलेगा कि ये है आपका दिगबोई, ठीक है। तो दिगबोई कहाँ पर है, दिगबोई आसाम में आपको देखने को मिलता है। फिर उसके बाद बॉम्बे हाई आपको देखने को मिलेगा। बॉम्बे हाई वगैरह में भी जो है वो प्रोडक्शन यहाँ पर किया जाता है, जो कि मुंबई में है। And the deltas of Krishna and Godavari river, ठीक है, आप सभी को पता है कि जो रिवर होती हैं, ठीक है, जो आपकी वेस्टर्न फ्लोइंग यहाँ पर रिवर्स होती हैं या ईस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स होती हैं, ठीक है, जैसे नर्मदा और तापी क्या है, वो वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर्स हैं, मतलब अरेबियन सी में ड्रेन करती हैं, तो वो डेल्टा नहीं बनाती। और उसके बाद अगर आप यहाँ पर बे ऑफ बंगाल की तरफ देखेंगे तो जो रिवर्स यहाँ पर ड्रेन करती हैं वो डेल्टा बनाती हैं। डेल्टा का बेसिक मतलब यहाँ पर ये हुआ कि ऐसे रिवर आ रही है, फिर अलग-अलग चैनल्स में जो है वो यहाँ पर डिवाइड हो गई, और यहाँ पर क्या है कि फिर जो अपने साथ ये पार्टिकल्स वगैरह लेकर आती हैं ना, तो वो ऐसे डिपॉजिट कर देती हैं। तो डिपॉजिट करने की वजह से ये जो पर्टिकुलर एरिया यहाँ पर होता है ये बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर फर्टाइल देखने को मिलता है, ठीक है। तो जो कृष्णा और गोदावरी रिवर है, ठीक है, ये दोनों रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं, ये महाराष्ट्र से यहाँ पर ओरिजिनेट होती हैं। तो इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि दिगबोई हो गया आसाम में, बॉम्बे हाई हो गया मुंबई में, और जो कृष्णा और गोदावरी रिवर का यहाँ पर डेल्टाज हैं, ठीक है, इनको अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या होता है कि जो ऑयल वगैरह होता है, पेट्रोलियम वगैरह होता है, इसका प्रोडक्शन आपको बड़े स्केल पर यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। ये थोड़ा सा पेट्रोलियम के बारे में मैंने जानकारी बताई है, है ना, कौन-कौन सी कंट्री में पेट्रोलियम का प्रोडक्शन होता है वो भी आपको पता होना चाहिए, और भारत में कहाँ-कहाँ पर प्रोडक्शन होता है वो भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये दोनों चीज़ें आपसे एग्जामिनेशन में पूछी जा सकती हैं, शॉर्ट नोट लिखने को आ सकता है, तो ये सारी चीज़ें एकदम क्रिस्टल क्लियर आपके दिमाग में फिट होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अब अगली बात करेंगे। अगला जो हमारा पॉइंट यहां पर दिया गया है, जो Power Resources हैं, इसमें हम नेचुरल गैस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। नेचुरल गैस यहां पर क्या होती है, अब इसको देख लेते हैं। देखिए, natural gas is found with petroleum deposit and is released when crude oil is brought to the surface, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है कि जहां से आपने देखा कि जहां से आप ये क्रूड ऑयल लेकर आ रहे हो ना, वहीं पर क्या होता है कि वहां पर ही आपको नेचुरल गैस देखने को मिलती है। जब आप एक बार क्या करते हो कि क्रूड ऑयल को यहां पर सरफेस पे ले आते हो, उसको बाहर निकाल लेते हो, तो आप यहां पर ये कह सकते हैं कि ये जो नेचुरल गैस होती है वो भी यहां पर आपको रिलीज होती हुई दिखाई देती है।
मतलब आपने क्या किया कि भाई जो पेट्रोलियम है, जो क्रूड ऑयल है, उसको बाहर निकालने के लिए आपने ड्रिलिंग करी। अब आप यहाँ पर क्रूड ऑयल बाहर निकाल रहे हो, तो जब यहाँ पर क्रूड ऑयल आप बाहर निकालते हो ना, तो उसके साथ ही साथ यहाँ पर नेचुरल गैसेस होती हैं जो यहाँ पर उनके साथ डिपॉजिट होती हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्रूड ऑयल दिखा लोगे, वहां पर आपको थोड़ा सा जगह देखने को मिलेगी, तो इसकी वजह से नेचुरल गैस जो है वो यहाँ पर रिलीज होना स्टार्ट होती है। It can be use as a domestic and industrial fuel. हम घर में जो है उसका भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं नेचुरल गैस का। और जो इंडस्ट्रियल फ्यूल होता है, है ना, अलग अलग इंडस्ट्रीज में जहां पर भी गैस की जरूरत होती है वहां पर भी इसका यूज किया जा सकता है। अब अगर आप देखोगे कि नेचुरल गैस का जो प्रोडक्शन यहाँ पर होता है, ठीक है, इसमें से कौन कौन सी कंट्रीज हैं जो नंबर वन कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगी, है ना, मतलब नंबर वन कंट्रीज का आपको यहाँ पर नाम बताना है, है ना, कि भाई कौन कौन सी कंट्रीज है जहां पर प्रोडक्शन बड़े स्केल पर होता है। जैसे रशिया हो गया, नॉर्वे हो गया, यूके हो गया, नीदरलैंड हो गया, ये सारी की सारी कंट्रीज नेचुरल गैस के प्रोडक्शन में नंबर वन कंट्रीज हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, इसमें आपको रशिया देखने को मिल रहा है, नॉर्वे, यूके और नीदरलैंड। रशिया की राजधानी मॉस्को हो गया, नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो हो गया, यूके की कैपिटल जो है लंदन हो गया और नीदरलैंड की कैपिटल एम्स्टर्डम आपको देखने को मिलेगा। कई बार क्या होता है कि जैसे मेरी हैबिट यहाँ पर यह है कि अगर कोई भी कंट्री वगैरह इस तरीके से पढ़ते दौरान यहाँ पर आती है तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि उनकी कैपिटल्स वगैरह भी आपको बताते चलूँ, है ना, क्योंकि एक टाइम ऐसा आएगा जब आपको कैपिटल्स याद करनी पड़ेंगी, है ना। जैसे अलग अलग तरीके के एग्जामिनेशन होते हैं, जैसे ओलंपियाड हो गया, एनटीएससी हो गया, इस तरीके के एग्जामिनेशन में कई बार क्वेश्चंस ऐसे आते हैं कि भाई इस कंट्री की कैपिटल बताओ, है ना, तो वो चीज़ आपको पता होना जरूरी है। इंडिया में अगर हम बात करेंगे तो जैसलमेर, ठीक है, जैसलमेर कहां पर है? जैसलमेर आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा। कृष्णा गोदावरी जो डेल्टा है, ठीक है, जहां पर अभी हमने पेट्रोलियम के बारे में बात करी है, वहीं पर आपको नेचुरल गैसेस भी देखने को मिलते हैं। त्रिपुरा एक स्टेट है जिसकी राजधानी अगरतला है। And some areas offshore in Mumbai have natural gas resources. तो मुंबई वगैरह में भी आपको थोड़ा सा नेचुरल गैस के जो रिसोर्सेज हैं वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। Very few countries in the world have sufficient natural gas reserve of their own, ठीक है, मतलब बहुत कम कंट्रीज आपको ऐसी देखने को मिलेंगी जहां पर क्या है कि उनके पास इतना नेचुरल यहाँ पर रिसोर्स है कि वो उनके लिए सफिशिएंट आपको देखने को मिले। जो नेचुरल गैस के रिसोर्सेज है ना, वो इतना नहीं है उनके पास कि ये सफिशिएंट देखने को मिलता है। इसी वजह से क्या होता है कि नेचुरल गैस की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए वो दूसरी कंट्रीज से जहां पर एबेंडेंट जो है वो नेचुरल गैस का प्रोडक्शन यहाँ पर होता है, वहां से वो लोग क्या करते हैं कि वो इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। जैसे भारत भी अगर आप देखोगे तो दूसरी कंट्रीज से यहाँ पर नेचुरल गैस वगैरह मंगाता है। अब देखो यहाँ पर क्या है कि एक फैक्ट दिया हुआ है, ठीक है, इसमें सीएनजी के बारे में बात करी गई है, ठीक है, जिसको बोलते हैं compressed natural gas is a popular eco friendly automobile fuel as it causes less pollution than petroleum and diesel, ठीक है। तो आपको मुझे ये बताना है कि जो सीएनजी होता है ना, इसके कॉन्स्टिट्यूएंट कौन से होते हैं, मतलब जब हम सीएनजी की बात यहाँ पर कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या है कि कौन सी गैस होती है जो आपको कंप्रेस्ड नेचुरल गैस में देखने को मिलती है। जैसे आपने देखा होगा ना आजकल सीएनजी ऑटो वगैरह होते हैं, दिल्ली वगैरह में तो काफ़ी ज़्यादा बड़े स्केल पर देखने को मिलते हैं, लेकिन अब आपके शहर में भी हो सकता है कि सीएनजी ऑटो वगैरह देखने को मिले। तो सीएनजी से क्या होता है कि भाई ये इको फ्रेंडली है, इससे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन वगैरह जो है वो आपको देखने को नहीं मिलता है, इसलिए सीएनजी जो यहाँ पर वाहन है वो आपको बड़े स्केल पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा नेचुरल गैस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। कहाँ कहाँ पर इंडिया में मिलता है, है ना, और दूसरी कंट्रीज कौन कौन से इसके लीडिंग प्रोड्यूसर हैं, वो चीज आपको पता होना जरूरी है। अब अगली बात देखेंगे, the sharp increase in our consumption of fossil fuels has led to their depletion at the alarming rate, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि भाई आज के टाइम पीरियड पर अगर देखोगे आप तो पॉपुलेशन बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ने के साथ ही साथ लोगों की यहाँ पर जो डिमांड है वो बढ़ रही है, तो इंडस्ट्रीज वगैरह में जो काम होता है वो भी बड़े स्केल पर हो रहा है। तो जब बड़े स्केल पर काम होगा तो जो फ्यूल्स वगैरह की रिक्वायरमेंट होती है वो भी यहाँ पर आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। दूसरी बात, ऑटोमोबाइल्स वगैरह जो व्हीकल्स वगैरह होते हैं उनकी भी यहाँ पर डिमांड बहुत बढ़ रही है, क्योंकि भाई पॉपुलेशन बढ़ रही है तो लोगों को यहाँ पर क्या है कि गाड़ी वगैरह भी यहाँ पर चाहिए। तो इसकी वजह से भी आप ये कह सकते हैं कि पेट्रोल डीजल वगैरह की डिमांड जो है वो बड़े स्केल पर है। जैसे आपने देखा पेंडेमिक के दौरान यहाँ पर क्या हुआ कि भाई सप्लाई वगैरह जो है वो बंद हो गई है ना, तो उस टाइम पीरियड पर क्या हो पाया कि बहुत ज़्यादा ऑयल वगैरह जो है वो यहाँ पर सप्लाई नहीं हो पाया। लेकिन वो तो अच्छी बात यह है कि लॉकडाउन वगैरह लगने की वजह से जो ट्रांसपोर्टेशन था वो भी बंद हो गया था, अदरवाइज सिचुएशन बहुत ज़्यादा खराब यहाँ पर हो जाती, ठीक है, क्योंकि हमारा जो यूज है फॉसिल फ्यूल्स का, जो पेट्रोल डीजल है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर हो गया है। और इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि अगर डिमांड ज़्यादा है तो सप्लाई मेंटेन करना पड़ेगा, तो सप्लाई हमको इतना करना पड़ रहा है कि ये जो अलग-अलग तरीके के रिसोर्सेज है ना, इनका डिप्लीशन यहाँ पर हो रहा है। डिप्लीशन का मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये आपको कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अलार्मिंग सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट कर रहा है कि अगर भविष्य में इनके ऊपर हमने सोचा नहीं, कोई दूसरे जो रिसोर्सेज हैं उनका अल्टरनेटिव जो है वो हम लेकर नहीं आएंगे, तो प्रॉब्लम जो है वो बड़े स्केल पर आपको देखने को मिल सकती है। और हो सकता है कि जो फॉसिल फ्यूल्स वगैरह हैं ये सब चीजें आपको समाप्त होती हुई दिखाई दें, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको थोड़ा सा कंसीडर करके चलना है। The toxic pollutants release from burning these fuels are also a cause of concern, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि जहरीले जो पॉल्यूशंस वगैरह होते हैं, ठीक है, आपने देखा है कि पॉल्यूशन वगैरह की वजह से जो आपकी रेस्पिरेटरी इलनेस है, सांस लेने में भी काफी दिक्कत होती है, स्किन से रिलेटेड भी काफी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो बहुत सारे इश्यूज जो है वो ऑलरेडी क्रिएट हो रहे हैं। तो इसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि जो पॉल्यूशन है इनसे जो पॉल्यूटेंट्स यहाँ पर निकल रहे हैं, ठीक है, पॉल्यूटेंट्स वो लोग होते हैं जो यहाँ पर पॉल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है, उनको हम पॉल्यूटेंट्स कहते हैं। तो ये भी क्या है कि कॉज फॉर कंसर्न आपको देखने को मिलेगा।
Unchecked burning of fossil fuel is like an unchecked dripping tap, ठीक है, which will eventually run dry, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं कि अगर जो फॉसिल फ्यूल जिस तरीके से बर्न हो रहा है, जैसे आपने देखा होगा गाड़ी वगैरह का पीयूसी सर्टिफिकेट होता है, है ना, कई लोग इसको भी इग्नोर कर देते हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारी गाड़ी से कितना टॉक्सिक पॉल्यूटेंट जो है वो यहाँ पर निकल रहा है, तो वो भी यहाँ पर प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि पीयूसी सर्टिफिकेट वगैरह जो है ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है जिसके ऊपर हमको फोकस करना पड़ेगा। नहीं तो क्या होगा कि अगर बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल्स को आप यहाँ पर मॉनिटर नहीं करोगे तो जैसे क्या होता है कि कोई नल है, है ना, उससे पानी लगातार गिर रहा है तो एक दिन क्या होगा, पानी पूरा खत्म हो जाएगा। उसी तरीके से सिचुएशन जो है वो इस केस में भी आपको देखने को मिलेगी। This has led to the tapping of various non-conventional sources of energy that are cleaner alternative to the fossil fuels. और इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि आज के टाइम पीरियड पर अगर आप देखेंगे तो भारत के अलावा कई ऐसी कंट्रीज हैं, ठीक है, जो यहाँ पर क्या करती हैं कि इस चीज के ऊपर फोकस कर रही हैं कि भाई हमें कुछ ऑल्टरनेटिव्स जो हैं वो यहाँ पर फाइंड आउट करना होगा। ऑल्टरनेटिव्स का बेसिक मतलब यहाँ पर ये हुआ कि कुछ ऐसे नॉन कन्वेंशनल सोर्सेस, क्योंकि ये सब चीजें तो कन्वेंशनल है जो पहले से यहाँ पर यूज होती हुई आ रही हैं, तो हमें कुछ ऐसे सोर्सेस के बारे में सोचना होगा जो नॉन कन्वेंशनल है, जिनका प्रयोग लोग यहाँ पर नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन वो क्या है, वो क्लीनर सोर्सेस हैं, है ना, मतलब उससे क्या है कि पॉल्यूशन के ऊपर बहुत ज्यादा यहाँ पर इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, तो उसके ऊपर भी हमको यहाँ पर सोचना पड़ेगा, अदरवाइज सिचुएशन क्या है कि इन फ्यूचर बहुत ज्यादा खराब हो सकती है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। I hope आपको ये चीजें जो है वो यहाँ पर समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट अगर होता है तो कमेंट सेक्शन आप सबके लिए ओपन है, आप उसमें मेंशन करिएगा अपने डाउट्स। मैं पर्सनली अपने वीडियोस के जो यहाँ पर कमेंट होते हैं मॉनिटर करूंगा, ठीक है, और उसके बाद जो भी रिस्पॉन्स होगा वो मैं आपको यहाँ पर रीजनेबल क्वेश्चंस के यहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। समझ में आ गया सब कुछ? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिनके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अब अगली जो बात हम यहाँ पर करेंगे, अगला जो हमारा डिस्कशन है इसमें हम बात करने वाले हैं हाइडल पावर के बारे में, ठीक है। हाइडल पावर मतलब जैसे ये होता है ना कि हम पानी वगैरह से रिलेटेड यहाँ पर कुछ रिसोर्सेज हैं, है ना, पानी का भी क्या यूज कर सकते हैं क्या, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि रेन वाटर और river water stored in a dams is made to fall from heights, ठीक है। जैसे क्या होता है कि कोई भी अगर यहाँ पर रेन वाटर है, है ना, जो बारिश का पानी होता है या जो रिवर का वाटर होता है, तो हम लोग क्या करते हैं कि अलग अलग तरीके के डैम्स वगैरह यहाँ पर बना लेते हैं और फिर क्या करते हैं कि उस पानी को स्टोर कर लेते हैं, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि जैसे ब्रह्मपुत्रा रिवर है तो उसके ऊपर हमको डैम्स बनाने हैं और हम क्या करेंगे, उस पानी को रोकेंगे। तो पानी को रोकना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो ब्रह्मपुत्रा रिवर में टोटल वाटर फ्लो होता है ना वो बहुत ज्यादा हो जाता है। तो इससे क्या हो सकता है कि नॉर्थ ईस्ट वाले जो स्टेट्स हैं हमारे, आसाम वगैरह हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, वहां पर बाढ़ वाली सिचुएशन, फ्लड वाली सिचुएशन भी आपको देखने को मिल सकती है। तो डैम्स को अगर हम रोक लेंगे तो वाटर फ्लो को हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि जो डैम आपने यहाँ पर बनाए हैं इसको अगर आप यहाँ पर क्या करोगे, इसको अगर आप हाइट से जो है वो यहाँ पर गिराओगे, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए कि मैं एक डायग्राम आपको दिखाता हूं, इस डायग्राम से आपको थोड़ा सा क्लियरिटी यहाँ पर होगी, ठीक है।
अब आप ये देखोगे तो ये क्या है कि ये हाइडल पावर का जो है वो एक डायग्राम है, है ना, रिवर है भाई, आपने क्या कर लिया यहाँ पर ये इस तरीके से डैम बना लिया, ठीक है, ये पूरा का पूरा जो है ये आपको डैम देखने को मिल रहा है, ठीक है। आप लोग जो वीडियो यहाँ पर देख रहे हो, ठीक है, आप मुझे ये बताइएगा कि आपके एरिया में, ठीक है, जहां आप रहते हो वहां पर इस तरीके का कोई डैम है क्या, ठीक है, और अगर वो डैम है तो उसका नाम क्या है, और आप ब्रैकेट में ये भी मेंशन करना कि आप किस पर्टिकुलर जगह की बात यहाँ पर कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि ये आपको डैम दिखने को मिल रहा है, पानी स्टोर है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि इसमें कुछ चीजें हैं, जैसे अगर आप देखोगे तो ये टरबाइन है, ठीक है। टरबाइन बेसिकली क्या करता है कि घूमता है ऐसे, है ना, और इसके लिए यहाँ पर क्या है कि थोड़ा सा आपको जनरेटर वगैरह, इंजन वगैरह देखने को मिलता है। तो हम क्या करते हैं, वाटर को जब ऊपर से यहाँ पर गिराएंगे टरबाइन के ऊपर, है ना, तो वाटर की जो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी है उससे हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, उससे हम इलेक्ट्रिसिटी जो है उसका प्रोडक्शन करेंगे। जैसे आपको दिख रहा है ना, ये वायर वगैरह आपको देखने को मिल रहे हैं, तो इससे प्रोडक्शन यहाँ पर होता है। तो डैम्स वगैरह के माध्यम से भी हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि चीजें जो हैं वो यहाँ पर प्रोड्यूस कर सकते हैं, मतलब पावर वगैरह जो है उसको यहाँ पर जनरेट यहाँ पर किया जा सकता है। तो बोला जा रहा है कि वाटर को हमने डैम में इकट्ठा किया, उसको हाइट से गिराया। The falling water flows through pipes inside the dam over turbine blades placed at the bottom of the dam. मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जो भी वाटर वगैरह होता है वो यहाँ पर क्या होता है कि पाइप वगैरह के सहारे, ठीक है, वो यहाँ पर क्या करेगा, टरबाइन ब्लेड्स के ऊपर गिरेगा, जिसको बॉटम, जो डैम के बॉटम एरिया में आपको देखने को मिलेगा। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे ना, ये टरबाइन दिख रहा है, तो अलग-अलग तरीके की पाइप्स वगैरह होती हैं, तो इनकी ब्लेड्स के ऊपर क्या किया जाता है, इनकी ब्लेड्स के ऊपर जो है वो पानी को गिराया जाता है। The moving blades then turn the generator to produce electricity, और इससे क्या होगा कि ये जनरेटर को जो है वो यहाँ पर क्या करेंगे कि जनरेटर ऑन यहाँ पर होगा और इससे इलेक्ट्रिसिटी वगैरह जो है वो आपको प्रोड्यूस होती हुई दिखाई देगी। और इस तरीके से जो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है उसको हम हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कहते हैं। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का मतलब ये हुआ कि पानी के माध्यम से जो इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन यहाँ पर किया जा रहा है उसको हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर कहते हैं। तो सिंपल सा लॉजिक यहाँ पर ये है कि भाई यहाँ पर क्या हो रहा है कि पानी गिर रहा है, ठीक है, पाइप के माध्यम से टरबाइन की ब्लेड पर, टरबाइन की ब्लेड घूमेगी, जनरेटर के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, जनरेटर यहाँ पर आपको ऑन होता हुआ दिखाई देगा और उससे इलेक्ट्रिसिटी का जो जनरेशन है वो किया जाएगा। फिर वहां पर आपको पावर हाउस वगैरह देखने को मिलते हैं जहां पर इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर यहाँ पर किया जाता है। The water discharge after the generation of electricity is used for irrigation, ठीक है, एक बार आपने क्या कर लिया कि पानी वगैरह का जो प्रयोग है वो यहाँ पर कर लिया, पानी वगैरह को फिर आप क्या करोगे, डिस्चार्ज करोगे, मतलब आगे की तरफ वो फ्लो होता हुआ दिखाई देगा, जिसको आप खेत वगैरह में इरिगेशन पर्पस के लिए चीजों को यहाँ पर यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर ये दिया गया है कि भाई वो पहली कंट्री कौन सी है जिसने यहाँ पर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जो है वो डेवलप किया, मतलब पानी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने वाली पहली कंट्री कौन सी है, तो इसका नाम है नॉर्वे, ठीक है। नॉर्वे की राजधानी आपको ओस्लो देखने को मिलेगी, यूरोपियन कंट्री है, है ना, बहुत अच्छी कंट्री है, बहुत ज्यादा इन्होंने लोगों के डेवलपमेंट के ऊपर यहाँ पर काम किया है। तो आप ये कह सकते हैं कि नॉर्वे पहली कंट्री है दुनिया की जिसने यहाँ पर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को यहाँ पर जनरेट किया था।
One fourth of the world's electricity is produced by the hydel power. मतलब आज के टाइम पीरियड पर जैसे मान लो कि टोटल है ना एक इलेक्ट्रिसिटी, मैं एग्जांपल बता रहा हूं, एक इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हुई है तो इसका वन बाई फोर पार्ट जो है वो किसके द्वारा यहाँ पर किया जाता है, वो हाइडल पावर के द्वारा किया जाता है। आज के टाइम पीरियड पर भारत में कई सारे डैम्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, चाहे वो आपको भाखड़ा नांगल डैम देखने को मिले, राणा प्रताप सागर डैम देखने को मिले, गांधी सागर डैम आपको देखने को मिले, ठीक है, फिर उसके बाद हीराकुंड देखने को मिले, टिहरी डैम आपको देखने को मिले, बहुत सारे डैम्स हैं, है ना, हमारे देश में। और यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि दुनिया में जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर जनरेट होती है उसका वन बाई फोर्थ जो पार्ट है वो यहाँ पर हाइडल पावर, मतलब कि पानी के माध्यम से यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट यहाँ पर किया जाता है। The leading producer of hydel power in the world are Paraguay, Norway, Brazil and China. ठीक है, तो पराग्वे हो गया, नॉर्वे हो गया, ठीक है, ब्राजील हो गया और चाइना, ये कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं जो यहाँ पर क्या करती हैं कि हाइडल पावर के क्षेत्र में काफी इन्होंने अच्छा काम किया है। मतलब हाइडल पावर का जो प्रोडक्शन यहाँ पर हुआ है वो इन कंट्रीज में बड़े स्केल पर होता है। ठीक है, तो कौन कौन सी कंट्रीज हैं, Paraguay, Norway, Brazil and China. बाकी सब कंट्रीज की कैपिटल तो आपको पता होगी। मैं ये चाहता हूं कि पराग्वे जो यहाँ पर कंट्री है इसकी कैपिटल आप मुझे कमेंट सेक्शन में यहाँ पर जरूर बताएं। अगर हम इंडिया के बारे में बात करेंगे तो इंडिया में कुछ इंपॉर्टेंट हाइडल पावर स्टेशन हैं जो आपको देखने को मिलते हैं। तो इंडिया में जो यहाँ पर हाइडल पावर स्टेशन हैं उनमें अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो वो कौन कौन से हैं, जैसे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर कुछ चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर दिखा हुआ है भाखड़ा नांगल यहाँ पर है, ठीक है, फिर गांधी सागर है, फिर नागार्जुन सागर आपको देखने को मिलेगा, दामोदर वैली, ये कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, जहां पर क्या होता है कि पानी के माध्यम से इलेक्ट्रिसिटी जो है वो यहाँ पर जनरेट की जाती है। तो इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी जो है वो यहाँ पर होनी चाहिए, है ना, कि भारत में कौन कौन से डैम्स हैं। ऐसे तो बहुत सारे डैम्स हैं, लेकिन यहाँ पर तीन चार चीज़ों के बारे में बताया गया है, तो इनको आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई यहाँ पर, अगर आप हाइडल पावर से रिलेटेड यहाँ पर कोई चीज़ लिखने को आया पेपर में तो इंडिया के रिस्पेक्ट में ये सारे एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं। इनके अलावा भी अगर आपको कोई डैम यहाँ पर पता है तो उनके बारे में भी लिख सकते हो। ऐसा नहीं है कि केवल जो यहाँ पर बताए गए हैं केवल उन्हीं के बारे में आपको लिखना है। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर है, है ना, इंपॉर्टेंट फैक्ट में लिखा हुआ है कि the site of the world first solar and wind powered bus shelter is in Scotland. ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि अभी हम सोलर एनर्जी के बारे में, विंड एनर्जी के बारे में भी पढ़ेंगे, तो उसी से रिलेटेड ये फैक्ट है कि दुनिया का पहला जो यहाँ पर सोलर एंड विंड पावर्ड यहाँ पर बस शेल्टर है वो कहाँ पर है, वो आपको स्कॉटलैंड में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। मतलब ये सारी कंट्रीज हैं जो सोलर एनर्जी के रूप में, है ना, या जो विंड एनर्जी वगैरह होती है उसके फील्ड में बहुत अच्छा यहाँ पर काम करते हैं, और इसी वजह से ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको यहाँ पर बताए गए हैं। तो आपको ये मैंने पूरा का पूरा जो है वो बता दिया है काम कि किस तरीके से होगा, है ना, ये आपकी बुक में भी यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर क्या है कि कुछ चीजें जो है वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ।
जैसे अगर मान लीजिए कि यहाँ पर कुछ पॉइंट्स जो है वो यहाँ पर डिस्कस किए जाएं, ठीक है, जैसे ऑयल वगैरह क्या है, ऑयल के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है, फिर जो नेचुरल गैस है उसके बारे में बात करेंगे। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि भाई ऑयल वगैरह या नेचुरल गैस का अगर हम यहाँ पर प्रयोग करते हैं तो इसके एडवांटेज यहाँ पर क्या है। पहली बात अगर देखोगे ऑयल का जो एडवांटेज यहाँ पर है वो है ईजियर टू ट्रांसपोर्ट, है ना, मतलब कि ऑयल वगैरह को आसानी से जो है वो एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। जैसे आपने अलग अलग तरीके के ट्रक्स वगैरह देखे हैं ना, जिनको हम टैंकर्स यहाँ पर कहते हैं, तो टैंकर में भर लो और एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाया जा सकता है, तो आसानी से ट्रांसफर किया जा सकता है। फिर उसके बाद आप ये कह सकते हैं कि बेसिस ऑफ पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो भी पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज यहाँ पर काम करेगी उनके लिए ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर प्ले करता है। नेचुरल गैसेस की वगैरह में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर क्या होता है कि ईजियर टू ट्रांसपोर्ट, पाइपलाइंस वगैरह के माध्यम से आप चीज़ों को आसानी से जो है वो यहाँ पर ट्रांसपोर्ट कर सकते हो। Cleaner than oil and coal, है ना, नेचुरल गैस जो होती है वो क्या होती है, जो ऑयल वगैरह होता है, जो कोल वगैरह होता है, उससे यहाँ पर क्लीन होती है, मतलब इससे ज़्यादा पॉल्यूशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। और नेचुरल गैस जो होती है वो ऑयल से यहाँ पर आपको थोड़ा सा सस्ती देखने को मिलती है, मतलब कि चीपर देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये दोनों के अलग अलग तरीके के एडवांटेज हैं। तो एडवांटेज आपको पता होना चाहिए कि एडवांटेज क्या होगा, है ना, मतलब अगर कोई चीज़ गलत भी है तो उसका भी एडवांटेज पता होना चाहिए एटलीस्ट कि वो एडवांटेज क्या दे सकता है। फिर उसके बाद अगर हम देखेंगे जो भी यहाँ पर डिसएडवांटेज है, मतलब कि जो कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी में अगर हम डिसएडवांटेजेस यहाँ पर देखेंगे तो जैसे depletion of oxygen due to oil spillage and gas leakage. अब क्या होता है कि जैसे मान लीजिएगा कि आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि पानी वगैरह के माध्यम से ऑयल वगैरह लेकर जाया जाता है, है ना, समुद्र वगैरह से। तो अगर मान लीजिए कि वहां पर किसी भी तरीके का यहाँ पर कोई स्पिल हो जाता है, है ना, मतलब आप ये कह सकते हैं कि कोई लीकेज वगैरह यहाँ पर हो जाएगा तो पानी वगैरह में ऑक्सीजन वगैरह की कमी हो जाएगी, जिससे जो एक्वेटिक लाइफ है उसके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद pollutants release cause acid rain. अब जो भी यहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड हो गए या नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड्स वगैरह होते हैं जो गाड़ियों से या जो भी यहाँ पर केमिकल्स वगैरह होते हैं फैक्ट्रीज से यहाँ पर निकलते हैं, तो यहाँ पर क्या है कि वातावरण में वो प्रेजेंट होते हैं, तो जब बारिश वगैरह होती है तो फिर आपको एसिड रेन देखने को मिलेगी, तो ये भी प्रॉब्लम है। फिर उसके बाद exploration of new fuel fuel is not easy, मतलब कि अगर आपको कहीं पर नई जगह पर यहाँ पर फ्यूल मिला है, है ना, तो उसको एक्सप्लोर करना कि भाई वो किस तरीके से यहाँ पर अवेलेबल है, उसके ऊपर कैसे फोकस किया जाएगा, क्या क्या चीज़ें हम यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं, वो चीज़ें आसान नहीं होती, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट आपको देखने को मिलती है। फिर यहाँ पर ये फायरवुड है, कोल है, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस के बारे में बात की गई है, है ना। जैसे फायरवुड का एडवांटेज ये है कि भाई इजीली एक्सेस है, कहीं से भी पेड़ काट लो आप, है ना। Provides energy to a large number of people, बहुत सारे लोग हैं जो आज के टाइम पीरियड पर भी फायरवुड वगैरह का यहाँ पर यूज करते हुए दिखाई देते हैं।
डिसएडवांटेज में अगर आप देखोगे तो फायरवुड को यहाँ पर कलेक्ट करना है ना, एक एक लकड़ी जो है वो ढूंढ कर इकट्ठा करना, इसमें कलेक्शन में टाइम लगता है, पॉल्यूशन यहाँ पर होता है। फिर उसके बाद है जो ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। ग्रीन हाउस इफेक्ट कैसे होगा भाई कि इससे अलग अलग तरीके की जो गैसेस हैं, ग्रीन हाउस गैसेस, वो यहाँ पर रिलीज होगी, जो यहाँ पर क्या करेंगे, जो रेडिएशंस होते हैं, जो अर्थ से यहाँ पर निकलता है रेडिएशन, उसको ट्रैप करके रखेंगे। तो ओवरऑल ग्लोबल वार्मिंग वगैरह भी यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती है। लोग क्या करते हैं कि लकड़ी वगैरह के चक्कर में जंगल वगैरह यहाँ पर कट करेंगे तो डिफॉरेस्टेशन भी आपको यहाँ पर प्रमोट होता हुआ दिखाई देता है। तो ये इसके कुछ डिसएडवांटेजेस देखने को मिल रहे हैं। फिर कोल के बारे में बात करेंगे तो कोल जो है वो एक्सटेंसिवली यहाँ पर अवेलेबल है, है ना, बड़े स्केल पर अवेलेबल देखने को मिलता है। और एफिशिएंट कन्वर्जन टू इलेक्ट्रिसिटी, मतलब इसमें हम इतने टाइम से यहाँ पर काम कर रहे हैं कि बहुत ज़्यादा एफिशिएंसी हमको मिल गई है कि किस तरीके से कोल से हम इलेक्ट्रिसिटी जो है थर्मल पावर प्लांट वगैरह से जनरेट यहाँ पर कर सकते हैं। फिर उसके बाद पॉल्यूशन यहाँ पर होगा, इसका डिसएडवांटेज में देखेंगे तो पॉल्यूटिंग सोर्स है। और उसके बाद ये है बल्कि टू ट्रांसपोर्ट। आपने देखा होगा ना कि भाई इसमें क्या होता है कि बहुत वजन होता है, इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में जो है वो उतना आसान नहीं है जितना आसान आपको देखने में लगता है, ठीक है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो आपको देखने को मिलती हैं। तो एक तो ये बात हो गई। फिर उसके बाद ये जो नीचे वाला पॉइंट है ना, ये हाइडल पावर से रिलेटेड है। तो हाइडल पावर के एडवांटेज में अगर आप देखोगे तो एडवांटेज ये है कि इससे कोई पॉल्यूशन नहीं होगा, है ना। डैम वगैरह से अगर हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट यहाँ पर करते हैं पानी के माध्यम से तो कोई यहाँ पर पॉल्यूशन नहीं होता है। फिर उसके बाद इरिगेशन और फिशिंग वगैरह जो है उसका प्रमोशन होगा, है ना, खेती वगैरह अच्छे से हो पाएगी, फिशिंग वगैरह की एक्टिविटीज अच्छे से हो पाएंगी। और इसमें क्या है कि चीप है, मतलब एक बार अगर आपने इंस्टॉल कर लिया तो आसानी से बहुत साल तक ये आसानी से काम करता हुआ दिखाई देगा। फिर उसके बाद डिसएडवांटेज में अगर आप देखोगे तो क्या होता है कि आसपास के जो इलाके हैं वहां पर जो लोकल कम्युनिटी रह रही होती है उसको डिस्प्लेस करना होता है। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए कि कभी डैम वगैरह में पानी बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो गया तो रिलीज करना पड़ेगा, तो आगे जो यहाँ पर कम्युनिटी रह रही है उसको बाढ़ वगैरह का खतरा यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद इनंडेट्स लो लाइंग रीजन, ठीक है, जो लो लाइंग रीजन है जहां पर नीचे की तरफ जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं उनके लिए खतरा यहाँ पर उत्पन्न हो सकता है, बाढ़ वगैरह वाली सिचुएशन जो मैंने आपको बताई। और उसके बाद इसको सेटअप करना जो है वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है, थोड़ा सा महंगा आपको देखने को मिलता है। तो जितने भी यहाँ पर ये कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी हैं, ठीक है, चाहे वो ऑयल हो, नेचुरल गैस हो, फायरवुड हो, कोल हो, है ना, हाइडल पावर हो, इन सब के बारे में मैंने आपको बता दिया कि भाई इनका प्रयोग करके हम जो लोग अभी आसानी से यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी वगैरह का जनरेशन कर रहे थे उसके एडवांटेज क्या हो सकते हैं, डिसएडवांटेज क्या हो सकते हैं। ये टेबल आपकी बुक में भी यहाँ पर बनी हुई है, ठीक है। तो इसको एक बार आप गो थ्रू करिएगा ताकि आपको चीज़ें अच्छी तरीके से यहाँ पर क्लियर हों, क्योंकि आपसे जो है वो किसी के बारे में भी किसी का एडवांटेज और डिसएडवांटेज जो है वो क्लियरली यहाँ पर पूछा जा सकता है। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको अभी तक जो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी है इनके बारे में चीज़ें आपको क्लियर हो गई हों। तो अब हमारा जो अगला डिस्कशन यहाँ पर होगा उसमें हम नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज के बारे में बात करेंगे। नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज का मतलब यहाँ पर यह हुआ कि वो सोर्सेस जिनका हम अभी उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, या उसका बहुत पहले से यहाँ पर यूज़ नहीं हो रहा है।
तो जैसे होता है ना कन्वेंशनल टेक्निक, है ना, ये तो मैं ऐसे ही करता हूँ, है ना, ये तो मेरी आदत है, मैं इसी तरीके से यहाँ पर काम करता हूँ। So that is your conventional technique. Non conventional का मीनिंग यहाँ पर ये हुआ कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हो कि भाई नॉन कन्वेंशनल का सिंपल सा मीनिंग ये है कि आप यहाँ पर जो है उन चीज़ों के ऊपर सोच रहे हो जिसके ऊपर अभी तक किसी ने नहीं सोचा, है ना, या आप ये कह सकते हैं कि उन Power Resources के बारे में आप यहाँ पर सोच रहे हो जिससे अभी पावर जनरेट अभी यहाँ पर नहीं कर रहे थे, अब हम यहाँ पर प्लान कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि इसका कारण क्या है। The increasing use of fossil fuels is leading to its shortage, ठीक है। किसी भी चीज का अगर आप यहाँ पर क्या करोगे, ज्यादा प्रयोग करोगे तो इससे यहाँ पर क्या होगा, इससे आप ये कह सकते हैं कि शॉर्टेज जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। मतलब कि फॉसिल फ्यूल्स जो है वो होगा, ठीक है, अगर आप उसका लगातार प्रयोग करते रहोगे तो चीजें कम हो जाएंगी। It is estimated that if the present rate of consumption continues the reserves of the fossil fuel will get exhausted, ठीक है। सिंपल सी बात यह है कि जैसे हम आज के टाइम पीरियड पर फॉसिल फ्यूल्स, पेट्रोल, डीजल वगैरह इन सब चीजों का यहाँ पर प्रयोग कर रहे हैं, अगर हम आगे भी इसी तरीके से प्रयोग करते रहेंगे तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो फॉसिल फ्यूल्स हैं, ठीक है, वो यहाँ पर आपको एग्जॉस्टेड देखने को मिलेंगे। मतलब कुछ समय के बाद आप ये कह सकते हैं कि चीजें जो हैं वो यहाँ पर एग्जॉस्ट यहाँ पर हो जाएंगी, पूरी तरीके से समाप्त हो जाएंगी, है ना। ये पॉइंट समझ में आ रहा है। फिर उसके बाद moreover their use also cause environmental pollution, है ना। आप ये देख सकते हैं कि आज के टाइम पीरियड पर क्या हो गया है कि ठंडी के बाद स्प्रिंग सीजन आया ही नहीं, है ना, डायरेक्टली समर स्टार्ट हो गया। मार्च अप्रैल वगैरह में इतनी गर्मी पड़ने लगती है कि मतलब मई जून का याद यहाँ पर आ जाता है, और मई जून में तो सोचो क्या होने वाला है। तो इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। Therefore there is a need for using non conventional sources. जो नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज हैं जिनसे पॉल्यूशन वगैरह यहाँ पर कम होता है और जो रिन्यूएबल हैं, मतलब कि उनकी जो मात्रा है वो खत्म नहीं होगी, वो एग्जॉस्टेड आपको देखने को नहीं मिलेंगे, तो ऐसे रिसोर्सेज का हमें प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे आप देख सकते हैं सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, टाइडल एनर्जी वगैरह हो गया, इनका आप यहाँ पर यूज करो। अभी हम इसके बारे में सबके बारे में पढ़ेंगे तो आपको एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि इनमें से कौन सा कन्वेंशनल एनर्जी है, है ना। चार ऑप्शन दे देंगे तो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कन्वेंशनल एनर्जी का जो एग्जाम्पल है वो यहाँ पर कौन सा है, या कन्वेंशनल जो सोर्सेज हैं उनका एग्जाम्पल बताओ, या जो नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज हैं उनका एग्जाम्पल बताओ। तो उस तरीके से आपको चीजें जो है वो यहाँ पर समझनी जरूरी है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सोलर एनर्जी के बारे में। Sun's heat and light energy can be felt by us every day, मतलब कि जो सूरज की गर्मी है, ठीक है, और सूरज की जो लाइट है वो हम सबको यहाँ पर फील होती है ना। कई लोगों तो इतनी फील हो जाती है कि उनके हाथ पांव के जो कलर है ना वो भी चेंज हो जाते हैं। समझ में आ रहा है आपको, जिसको क्या बोलते हैं, टैनिंग हो गई है ना। क्यों? सूरज के एक्सपोजर में हम यहाँ पर आए और जो हमारे स्किन वगैरह के कलर हैं वो भी यहाँ पर आपको चेंज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो सन की जो हीट है और जो लाइट है, है ना, आप उससे ये कह सकते हैं कि उससे हमको यहाँ पर प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिलती रहती है, उस चीजों से जो है वो एक्सपोजर हमको मिलता रहता है। Solar energy trapped from the sun can be used in the solar cell to produce electricity, है ना। अलग अलग तरीके के जो सोलर सेल्स वगैरह होते हैं उनमें हम इसका यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं और उससे यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रिसिटी को जो है वो प्रोड्यूस किया जा सकता है। आप इस तरीके की चीजें देख सकते हैं। हो सकता है कि आप में से कई लोगों के घर में इस तरीके के जो सेल्स वगैरह हैं वो यहाँ पर लगे हों, पैनल्स वगैरह जो दिख रहे हैं ना ऐसे लगे हों। तो यही सब चीजें जो है वो यहाँ पर क्यों यूज की जाती हैं, ताकि हम सोलर एनर्जी को यहाँ पर ट्रैप कर सकें। Many of these cells are joined into the solar panels to generate power for heating and lighting purposes. ठीक है, तो इसको क्या करेंगे हम, इन्हीं पैनल्स के साथ जो अलग-अलग तरीके के सेल्स होते हैं उनको कनेक्ट कर देते हैं और उससे फिर यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, जिससे हीटिंग और लाइटिंग पर्पस के लिए हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। जैसे पानी वगैरह गर्म करना, बल्ब वगैरह जलाना, इन सब पर्पस के लिए इन चीजों का यहाँ पर प्रयोग किया जा सकता है। The technology of utilizing solar energy benefits a lot of tropical countries that are blessed with the abundant sunshine. ठीक है, ट्रॉपिकल कंट्रीज का बेसिक मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर ये ग्लोब बनाया, ठीक है, ये जो पर्टिकुलर यहाँ पर लैटिट्यूड है ये जीरो डिग्री है, है ना। अब ऊपर की तरफ अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये है 23.5 डिग्री नॉर्थ, जिसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं, है ना। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये है आपका 23.5 डिग्री साउथ, जिसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न बोलते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर रीजन है ना, यहाँ पर क्या होती है कि सनरेज डायरेक्टली फॉल करती है, मतलब कि सनरेज जो है उनका जो इंपैक्ट है ये इस पर्टिकुलर रीजन में आपको ज्यादा देखने को मिलता है। तो भारत भी इसी कैटेगरी में आपको देखने को मिलेगा। तो आप ये कह सकते हैं कि ये वो कंट्रीज हैं जो ब्लेस्ड हैं, जहां पर सनशाइन आपको बड़े स्केल पर देखने को मिलती है। तो सोलर एनर्जी के ऊपर हम लोग बड़े स्केल पर यहां पर काम कर सकते हैं। Solar energy is also use in the solar heaters, ठीक है, सोलर हीटर्स वगैरह में यूज होते हैं। सोलर कुकर आपको देखने को मिलेंगे, है ना। सोलर कुकर देखा है आपने सभी ने, जिसमें खाना वगैरह बनाया जाता है। फिर सोलर ड्रायर्स वगैरह होते हैं, beside being use for the community lighting and traffic signals, ठीक है। ट्रैफिक सिग्नल्स वगैरह में भी जो लाइट होती है वो सोलर, जब यहाँ पर सन लाइट पड़ती है तो उससे चार्ज हो जाता है और रात में फिर आपको जलती हुई दिखाई देती है। तो इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि सोलर एनर्जी के भी काफी सारे यूज आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। एक एडिशनल और बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मैं बताता हूँ। एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बोलते हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है। एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है। तो ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये यहाँ पर अभी फाउंडेशन हुआ है, इसमें टोटल 102 कंट्रीज। जब आप ये वीडियो देख रहे हो तब यहाँ पर हो सकता है कि नंबर चेंज हो गए हो, लेकिन जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब 102 कंट्रीज जो हैं वो इसके मेंबर हैं। इसका हेडक्वार्टर आपको गुरुग्राम में देखने को मिलेगा, जिसको हम गुड़गांव बोलते थे। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है वो इसीलिए बनाया गया है, जिसमें भारत भी है, फ्रांस भी है, बहुत सारी कंट्रीज हैं, यूएसए भी है, इसलिए बनाया गया ताकि हम सोलर एनर्जी के ऊपर अच्छी तरीके से बड़े स्केल पर यहाँ पर काम कर सकें, ठीक है। सोलर एनर्जी को हमको यहाँ पर क्या करना है कि फोकस करना है, है ना, और हम ज्यादा से ज्यादा कंट्रीज को यहाँ पर मदद करें, इसके ऊपर फोकस किया जाए, तभी हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि क्लाइमेट जो परिवर्तन यहाँ पर हो रहा है उन चीजों को यहाँ पर थोड़ा सा रोका जा सकता है, ठीक है। चलिए अब अगला यहाँ पर जो नॉन कन्वेंशनल सोर्स है इसको बोलते हैं wind energy. So wind is in Exhaustible source of energy, ठीक है। हवा जो है वो कभी खत्म होगी क्या? बिल्कुल नहीं, हवा चलेगी, चाहे वो गर्म हवा हो चाहे वो ठंडी हवा हो, दोनों चीजें आपको देखने को मिलती हैं। So windmills have been used for grinding grain and lifting water since times immemorable. तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो विंड मिल्स वगैरह होती हैं उनका बहुत पहले से, मतलब जैसे ये पंखियां आपको देखने को मिल रही हैं, इससे कनेक्शन यहाँ पर कर देंगे तो फिर उसके बाद क्या होगा कि ग्रेन्स वगैरह को जो है वो यहाँ पर क्या करने के लिए, जो है वो ग्राइंड करने के लिए, पानी वगैरह को लिफ्ट करने के लिए बहुत पहले से जो है वो विंड मिल्स का यहाँ पर यूज किया जाता है। मॉडर्न टाइम्स में wind mills, the high speed winds rotate the wind mill which is connected to a generator to produce electricity. अब जैसे अगर ये विंड मिल्स आपको देखने को मिल रही हैं तो ये रोटेट करेंगी हवा से, है ना, इनको यहाँ पर क्या करेंगे, जनरेटर से कनेक्ट कर देते हैं और जनरेटर से जब यहाँ पर ये कनेक्ट हो जाता है तो इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन जो है वो आपको देखने को मिलेगा। जो यहाँ पर आपने देखा था ना हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी में, उसमें पानी टरबाइन को घुमा रहा था, यहाँ पर जो विंड है वो जनरेटर को यहाँ पर जो है वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए यहाँ पर मजबूर करती हुई आपको दिखाई देगी। Wind farms having clusters of such windmills are located in the coastal region and in mountain passes where strong and steady winds blow. तो ज्यादातर अगर आप इस तरीके के जो विंड वगैरह होते हैं वो देखोगे ना तो आपको कोस्टल रीजन्स में देखने को मिलेंगे, ठीक है, और जो माउंटेन पासेस वगैरह होते हैं वहां पर देखने को मिलते हैं, जहां पर स्ट्रॉन्ग और स्टेडी विंड्स जो हैं वो लगातार आपको ब्लो करती हुई दिखाई देती हैं। जैसे भारत में अगर आप देखेंगे तो गुजरात और तमिलनाडु वगैरह वाला जो एरिया है वो विंड मिल्स के लिए पर्याप्त जो है वो यहाँ पर सिचुएशन क्रिएट करता है कि विंड एनर्जी के लिए हम यहाँ पर आसानी से काम कर सकते हैं। सो माउंटेन पासेस और जो भी यहाँ पर स्टेडी विंड्स वगैरह होती हैं वो आपको यहाँ पर ब्लो करती हुई दिखाई दे रही हैं। तो विंड एनर्जी इस तरीके से यहाँ पर काम करेगी। फिर उसके बाद wind farms are found in Netherland, Germany, Denmark, UK, USA and Spain are noted for their wind energy production. ठीक है, मतलब यूरोप की बहुत सारी कंट्रीज यहाँ पर हैं, यूएसए भी यहाँ पर है, स्पेन भी है। तो आप ज्यादातर कंट्रीज को देखोगे तो ये लोग यहाँ पर क्या है कि विंड प्रोडक्शन वगैरह के ऊपर अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं। ठीक है, भारत में भी बहुत सारा स्कोप है, लेकिन अभी थोड़ा सा वो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि उसमें थोड़ा समय लगेगा, चीजें जो है वो इंप्रूव होंगी, तब आप ये कह सकते हैं कि भारत में भी विंड एनर्जी के ऊपर अच्छी तरीके से फोकस किया जा सकता है। लेकिन भारत में सोलर एनर्जी के ऊपर जो है वो बड़े स्केल पर काम किया जा रहा है। ठीक है, तो आगे चलकर जो है वो विंड एनर्जी के ऊपर भी आपको अलग अलग तरीके की चीजें देखने को मिलेंगी। तीसरा जो हमारा यहाँ पर रिसोर्स है नॉन कन्वेंशनल रिसोर्स, इसको बोलते हैं न्यूक्लियर पावर। ठीक है, मतलब न्यूक्लियर पावर प्लांट वगैरह की बात हो रही है, तो आप ये देख सकते हैं इस तरीके से न्यूक्लियर पावर प्लांट है। So nuclear power is obtained from energy stored in the nuclei of atom of naturally occurring radioactive element like uranium and thorium. ठीक है, तो याद रखिएगा यूरेनियम और जो भी यहाँ पर थोरियम वगैरह है इनका प्रयोग करके हम क्या करते हैं कि न्यूक्लियर रिएक्टर से जो एनर्जी वगैरह होती है उसको हम यहाँ पर क्या करते हैं कि उसको यहाँ पर एनर्जी प्राप्त करते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह जनरेट करते हैं। तो याद रखिएगा उसमें फ्यूल के रूप में हम जिसका यूज करते हैं उसका नाम क्या है, फ्यूल के रूप में हम यहाँ पर यूज करेंगे यूरेनियम का और थोरियम का। ठीक है, यूरेनियम और थोरियम जो है वो यहाँ पर यूज होगा। तो नेचुरल अकरिंग यहाँ पर रेडियो एक्टिव एलिमेंट यहाँ पर होते हैं, जैसे यूरेनियम और यहाँ पर थोरियम पीरियोडिक टेबल में भी आपको देखने को मिलेगा।
तो इनको हम एज अ फ्यूल यहां पर यूज करेंगे। These fuels undergo nuclear fission in a nuclear reactor and emit power. अब देखो एक चीज यहां पर होती है जिसको बोलते हैं न्यूक्लियर फिजन, ठीक है। साइंस में हो सकता है कि आपने यहां पर पढ़ा हो। तो न्यूक्लियर फिजन में क्या होता है कि एक बड़ा न्यूक्लियाई होता है, इसके ऊपर हम न्यूट्रॉन की बम्बार्टमेंट करते हैं, तो यहां पर क्या होता है कि दो छोटे छोटे यहां पर ये मॉलिक्यूल्स में टूटता है। तो जब ये दो छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में यहां पर टूट रहा है न्यूट्रॉन की बम्बार्टमेंट के बाद, ठीक है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर फिजन बोलते हैं। इसके बाद एनर्जी वगैरह यहां पर लिबरेट होती है, जिसका हम प्रयोग करते हैं अलग अलग काम को फुलफिल करने के लिए। तो ये प्रोसेस जो होती है वो यहां पर क्या कहलाती है, न्यूक्लियर फिजन कहलाती है। एक चीज होती है जिसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। जैसे सन में क्या होता है कि हीलियम जो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन है ना, वो यहां पर मिलते हैं, हीलियम बनाते हैं। तो अगर मैं यहां से लेकर यहां अपोजिट डायरेक्शन में जाऊंगा तो यहां पर क्या होगा, ये आपको न्यूक्लियर फ्यूजन, फ्यूजन देखने को मिलेगा। न्यूक्लियर फ्यूजन में टेम्परेचर वगैरह बहुत ज्यादा होता है और इसको हम कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, लेकिन न्यूक्लियर फ्यूजन को हम यहाँ पर आसानी से जो है वो कंट्रोल यहाँ पर कर सकते हैं। इसलिए जो भी आपको न्यूक्लियर पावर जनरेशन देखने को मिलता है वो किस बेसिस पे होता है, वो न्यूक्लियर फ्यूजन के बेसिस पे देखने को मिलता है। न्यूक्लियर रिएक्टर में यही सब चीजें यहाँ पर यूज की जाती हैं। बट अभी के टाइम पीरियड पर फ्रांस वगैरह की जो कंट्रीज है ना, वो आप ये कह सकते हैं कि ये लोग न्यूक्लियर रिएक्टर ऐसे भी बना रहे हैं जो न्यूक्लियर फ्यूजन के ऊपर बेस्ड होंगे, ठीक है। लेकिन वो अभी काम चल रहा है उसके ऊपर, तो इन फ्यूचर हमको उसकी जो डेवलपमेंट होगी उसके ऊपर बात पता चलेगी। अब उसके बाद the greatest producer of nuclear power are USA and Europe, ठीक है। मतलब कि न्यूक्लियर पावर का जो प्रोडक्शन यहां पर होता है वो सबसे ज्यादा कहां पर होता है, वो यूएसए में होगा और आपको यहां पर यूरोप वगैरह में देखने को मिलता है। तो यूरोप यहां पर पूरा का पूरा जो है वो इंक्लूड कर लिया गया, मतलब अलग अलग कंट्रीज जो हैं उन सबको यहां पर शामिल किया गया है। इंडिया में अगर हम बात करेंगे, राजस्थान में और झारखंड में आपको डिपॉजिट मिलेंगे यूरेनियम के, है ना। मतलब जो राजस्थान है और उसके बाद जो झारखंड है, यहां पर आपको यूरेनियम के डिपॉजिट्स देखने को मिलते हैं। यूरेनियम के डिपॉजिट्स का मतलब ये है कि जैसे कोयला वगैरह मिल रहा था ना, उसी तरीके से राजस्थान में और यहाँ पर झारखंड जो एरिया है वहां पर आपको यूरेनियम के रिजर्व्स देखने को मिल रहे हैं। Thorium is found in large quantities in the monazite sands of Kerala. तो यहां पर क्या है कि ये ध्यान रखिएगा कि जो केरला में मोनोजाइट सैंड्स यहां पर होती है ना, मोनोजाइट सैंड्स कौन सी सैंड्स होती हैं, वो सैंड्स होती हैं जिसमें यहां पर आपको थोरियम देखने को मिलता है। तो थोरियम याद रखिएगा केरला में भी बहुत है, आंध्र प्रदेश वगैरह में भी बहुत आपको देखने को मिलता है। तो ये मोनोजाइट सैंड है, मोनोजाइट सैंड में क्या मिलता है, उसमें आपको थोरियम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज जो है वो केरला में अवेलेबल है। Nuclear power station in Tamil Nadu, ठीक है, जैसे बहुत सारे न्यूक्लियर पावर स्टेशन है जहां पर न्यूक्लियर पावर को जनरेट यहां पर किया जाता है, वो कहां कहां पर है, जैसे अगर आप देखोगे तो वो आपको कलपक्कम में देखने को मिलेगा, ठीक है। कलपक्कम कहां पर है, तमिलनाडु में है, तो ये लोकेट करने को आएगा मैप में। तारापुर, जैतापुर, ये सब महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलेगा, तो तारापुर हो गया, जैतापुर हो गया, ये महाराष्ट्र में हो गए।
फिर उसके बाद राणा प्रताप सागर जो कोटा राजस्थान में देखने को मिल रहा है, नरोरा जो है वो यूपी में है, कैगा कर्नाटका। कैगा ने जो है एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया है। कैगा ने लगातार, ठीक है, बहुत दिन तक, सबसे ज्यादा दिन तक लगातार काम करने का जो रिकॉर्ड है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, वो कैगा जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है जो कि कर्नाटका में आपको देखने को मिलेगा वहां पर है। तो याद रखिएगा कलपक्कम है, है ना, तमिलनाडु में, तारापुर महाराष्ट्र में, राणा प्रताप सागर कोटा राजस्थान, नरोरा यूपी, कैगा कर्नाटका, ये कुछ न्यूक्लियर पावर स्टेशन हैं जहां पर ये काम करते हुए आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। तो मतलब हमारे देश में यहां से न्यूक्लियर पावर का जनरेशन होता है। अब ये पूरा का पूरा क्या है, ये आपको चीजें बताई गई हैं। न्यूक्लियर रिएक्टर है, इसमें हॉट वाटर वगैरह आपको देखने को मिलता है, टरबाइन वगैरह लगे हुए हैं, है ना। तो इसमें क्या करोगे, यूरेनियम वगैरह की जो रॉड्स वगैरह होती है उनको यहाँ पर यूज करते हैं। अच्छा, एक बात ये ध्यान रखना है कि भारत में भले ही जो है वो यहाँ पर क्या है कि यूरेनियम आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन यूरेनियम के भी अलग अलग फॉर्म्स होते हैं, ठीक है। जो हम यहाँ पर यूज करते हैं वो कौन सा यूज होता है, वो यूरेनियम 235 है ना, हम इसका यूज करते हैं जो न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं वहां पर फ्यूल के रूप में। तो ऐसी चीजें जो है ना वो भारत में नहीं मिलती है। अगर भारत में यूरेनियम मिलता है ना तो उसको इनरिच करना होता है। इनरिच करने का मतलब यहां पर ये होता है कि आप ये कह सकते हैं कि हमें यूरेनियम को उस फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा जिससे हम न्यूक्लियर रिएक्टर में उसको यूज कर पाएं। तो उस तरीके की टेक्निक्स जो हैं, उस तरीके की जो टेक्नोलॉजी भारत के पास होनी चाहिए वो अभी के टाइम पर है नहीं। और इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि न्यूक्लियर पावर की फील्ड में जो है वो भारत थोड़ा सा भी पीछे है, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पर समय बीतता जाएगा आप देखेंगे कि भारत इस पर्टिकुलर फील्ड में भी बहुत अच्छा परफॉर्म करता हुआ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो ये न्यूक्लियर पावर के बारे में चीजें हैं, है ना। और ये न्यूक्लियर रिएक्टर की पूरी यहाँ पर जो है वो प्रोसेस है, ये न्यूक्लियर रिएक्टर है और यहाँ पर हीट वगैरह जो है वो जनरेट हो रही है, न्यूट्रॉन्स की बम्बार्टमेंट आप कर रहे हो, ठीक है। पानी वगैरह मॉडरेटर की तरह काम करते हैं, ग्रेफाइट वगैरह मॉडरेटर की तरह काम करते हैं, ताकि जो रेट ऑफ रिएक्शन है, है ना, जो रिएक्शन हो रही है उसको थोड़ा सा हम यहाँ पर कंट्रोल करें। फिर उसके बाद पानी वगैरह है, इससे स्टीम होगी, स्टीम से जो है वो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि जो टरबाइन है वो रोटेट करेगी और टरबाइन रोटेट होगी तो जनरेटर यहाँ पर क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी को जो है वो प्रोड्यूस यहाँ पर करेगा। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है और इस प्रोसेस से जो है वो आपका पूरा का पूरा काम है। तो बस आपको ये थोड़ा बेसिक आइडिया यहाँ पर होना चाहिए कि टरबाइन घूमेगा तो जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी जो है वो यहाँ पर प्रोड्यूस करेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो वही काम जो है वो न्यूक्लियर रिएक्टर के रूप में भी यहाँ पर होता है। लेकिन न्यूक्लियर रिएक्टर में प्रॉब्लम ये है कि थोड़ा सा खतरा है, है ना। जैसे आपने देखा होगा कि जापान वगैरह में, है ना, अभी यूक्रेन में आपने सुना होगा कि वहां पर भी क्या है कि चेरनोबिल एक न्यूक्लियर डिजास्टर जो है वो हुआ था 1986 में, है ना। तो उसमें यहाँ पर क्या था कि लीकेज हो गया था। तो लीकेज होने की वजह से क्या होता है कि जो आसपास के लोग हैं उनको काफी नुकसान यहाँ पर हो सकता है। और इसलिए भारत में भी अगर आप देखोगे तो अलग-अलग तरीके के जो न्यूक्लियर पावर प्लांट हैं वो अगर हम स्टेब्लिश करने की बात करते हैं तो आसपास की जो जनता है वो यहाँ पर प्रोटेस्ट वगैरह भी करती हुई आपको दिखाई देती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट रीजन है जिसकी वजह से सरकार को थोड़ा सा जो काम है वो सोच समझ कर यहाँ पर करना पड़ता है।
अब अगला जो यहाँ पर नॉन कन्वेंशनल पावर सोर्सेज हैं उसमें अगर हम देखेंगे तो ये है जियोथर्मल एनर्जी। तो जियोथर्मल एनर्जी का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, heat energy obtained from the earth is called geothermal energy. मतलब कि वो एनर्जी, ठीक है, जो यहाँ पर क्या होती है, जो कि यहाँ पर अर्थ से हमको यहाँ पर देखने को मिलती है, उसको हम यहाँ पर जियोथर्मल एनर्जी जो है वो यहाँ पर कहते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात यहाँ पर ये हो गया कि heat energy obtained from the earth is called geothermal energy. मतलब कि जो आप ये कह सकते हैं कि जो अर्थ है, ठीक है, उससे अगर आप देखोगे तो वहां पर क्या होता है कि जो आप उसमें जो हीट होती है ना, अर्थ के अंदर जो हीट है उसको ऑब्टेन करना, इस तरीके से जो एनर्जी यहाँ पर ऑब्टेन हो रही है उसको हम यहाँ पर जियोथर्मल एनर्जी जो है वो कहते हैं। The temperature in the interior of earth rises steadily as we go deeper. जैसे जैसे हम क्या करते हैं कि अर्थ के अंदर, ठीक है, जाते जाते हैं, डीप जाते जाते हैं, वैसे वैसे क्या होता है कि जो टेम्परेचर है वो लगातार आपको बढ़ता हुआ यहाँ पर दिखाई देता है। Sometime this heat energy may surface itself in the from, uh, form of hot springs. This heat energy can be used to generate power. अब यहाँ पर क्या होता है कि कई बार हम इस पर्टिकुलर जो हीट एनर्जी है ना, वो यहाँ पर क्या है कि may surface itself in the form of hot springs. तो हॉट स्प्रिंग्स के रूप में जो है वो यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको आती हुई दिखाई देगी और इसका प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं कि पावर वगैरह जो है वो यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं। मतलब कि जो अर्थ के इंटीरियर में आपको हीट एनर्जी यहाँ पर देखने को मिल रही है ना, उसका प्रयोग करके आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि पावर जो है वो यहाँ पर जनरेट कर सकते हो। Geothermal energy in the form of hot spring has been used for cooking, heating and bathing for several years. मतलब कुकिंग के लिए, हीटिंग के लिए, बाथिंग वगैरह के लिए जो है इन सब चीजों का आप यहाँ पर यूज कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे मैं एक फोटो आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, जैसे ये देखिए, है ना, ये यहाँ पर क्या है कि ये नेचुरल क्रैक आपको देखने को मिल रहा है, इससे जो ये स्टीम है ये आपको ऊपर आती हुई दिखाई दे रही है, है ना। आपने यहाँ पर क्या कर दिया, ऐसे गड्ढा खोद के जो है एक पाइप वगैरह लगा दिए, पाइप वगैरह से आपने टरबाइन यहाँ पर कनेक्ट कर दी और जनरेटर यहाँ पर आ गया, है ना। तो आप ये कह सकते हैं कि इस तरीके से जो स्टीम वगैरह यहाँ पर निकलती है ना, जैसे ये यहाँ पर क्या है कि पूरा का पूरा टेम्परेचर है, अब टेम्परेचर होगा तो यहाँ पर आपको हीट देखने को मिलेगी, तो हीट जो है वो बाहर निकलती हुई दिखाई देती है स्टीम के फॉर्म में, तो वो ऐसे भी होगा। अब भाई भाई ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे ऐसा कुछ हो रहा है, तो आप यहाँ पर क्या करिए, वेल बना लीजिए, वाटर वगैरह बना लीजिए और इसमें पाइप वगैरह से कनेक्ट करके वही जो टरबाइन वाला फंक्शन है वो लगा दो, जनरेटर लगा दो, तो इससे भी आप पावर जो है वो डायरेक्टली जनरेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज भी है, क्योंकि अगर आप इससे पहले वाले में देखोगे तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, स्टीम ही है, है ना, और स्टीम क्या कर रहा है, टरबाइन को रोटेट कर रहा है। तो अर्थ, जो अर्थ है, अर्थ का इंटीरियर अगर आप देखोगे तो वो भी तो हमें डायरेक्टली जो है वो स्टीम ही प्रोवाइड कर रहा है ना, तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं कि इस चीज के ऊपर भी थोड़ा सा फोकस यहाँ पर किया जा सकता है, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अब अगली बात करेंगे, USA has the world largest geothermal power plants followed by New Zealand, Iceland, Philippines and Central America, ठीक है। मतलब कि आप कह सकते हैं कि यूएसए में जियोथर्मल का सबसे बड़े आपको पावर प्लांट्स देखने को मिलेंगे, फिर न्यूजीलैंड है, फिर आइसलैंड है, ठीक है, फिलीपींस आपको देखने को मिलेगा, सेंट्रल अमेरिकन जो कंट्रीज हैं, है ना, जो कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में है, तो वो कंट्रीज भी इस पर्टिकुलर फील्ड में आपको बड़े स्केल पर काम करती हुई दिखाई देती हैं।
इंडिया में अगर हम जियोथर्मल प्लांट्स के बारे में बात करेंगे तो यह है मणिकरण, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में, एंड पुगा वैली लद्दाख, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि हिमाचल प्रदेश अगर कभी आप यहाँ पर जाओगे तो वहां पर क्या है कि मणिकरण एक गुरुद्वारा भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वहां पर अगर आप देखते हैं ना तो वहां पर क्या है कि जियोथर्मल जो प्लांट्स हैं वो देखने को मिलते हैं। तो वहां पर भी आपने एक्सपीरियंस करोगे, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब मैं वहां पर गया था तो वहां पर क्या है कि कई जगह पर अगर आप देखोगे तो गर्म पानी जो है वो यहाँ पर आ रहा है। तो गर्म पानी कैसे आ रहा है भाई, गर्म पानी का रीजन जो है वो आपको यही देखने को मिलेगा कि यहाँ से क्या है कि ये स्टीम देखने को मिलती है और स्टीम से ही क्या है कि वो चीजें जो हैं वो यहाँ पर गर्म हो जाती हैं। तो इस तरीके से भी आप इसका प्रयोग जो है वो यहाँ पर कर सकते हो। तो ये जो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में है, फिर उसके बाद ये पुका वैली लद्दाख वगैरह में, ठीक है, वहां पर जियोथर्मल जो प्लांट्स हैं वो आपको बड़े स्केल पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका जियोथर्मल एनर्जी। पता होना चाहिए कि जियोथर्मल एनर्जी है क्या और कौन-कौन सी कंट्रीज इसमें अच्छा कर रही हैं और भारत की तरफ से जो यहाँ पर कंट्रीब्यूशन है वो यहाँ पर किस लेवल पर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। चले भाई अगली बात करते हैं। अगला जो हमारा नॉन कन्वेंशनल सोर्स है इसको बोलते हैं टाइडल एनर्जी, ठीक है। आपको पता है कि जैसे टाइड्स होती है ना, टाइड्स वगैरह का मतलब यहां पर क्या है कि जो ओशन का सरफेस है, है ना, सरफेस का बढ़ जाना, सरफेस का कम हो जाना, पानी बढ़ जाना, पानी कम हो जाना, high tides low tides, high tides low tides. अब इससे यहां पर क्या कर सकते हैं कि जो हम पावर है वो जनरेट कर सकते हैं। तो मतलब energy generated from tides is called tidal energy. जब हम यहां पर क्या करते हैं कि टाइड से हम यहां पर जो एनर्जी है उसको जब हम जनरेट करते हैं तो उसको टाइडल एनर्जी जो है वो यहां पर कहा जाता है। Tidal energy can be harnessed by building dams at narrow openings of the sea, है ना, मतलब कि जो सी वगैरह होता है उसकी जो नैरो ओपनिंग्स होती हैं, जो थोड़ा आपको नैरो यहां पर ओपनिंग देखने को मिलेगी, वहां पर आप डैम बना दो तो आप यूज कर सकते हैं। During high tide the energy of the tide is used to turn the turbine installed in the dam to produce electricity. जब यहां पर क्या होगा कि थोड़ा सा सी लेवल आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा, ऐसी सिचुएशन को हम यहाँ पर हाई टाइड कहते हैं, ठीक है। तो हाई टाइड में क्या होगा कि जो भी आपने टरबाइन वगैरह लगाई है उसको घुमाने में यहाँ पर ये मदद करेगा और जिससे इलेक्ट्रिसिटी वगैरह आप यहाँ पर जनरेट आसानी से कर पाएंगे। रशिया, फ्रांस और गल्फ ऑफ कच्छ जो इंडिया में है वो आपको टाइडल मिल फार्म्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि रशिया में, फ्रांस में और जो बेसिकली गल्फ ऑफ कच्छ है, है ना, जो कि आपको गुजरात में देखने को मिलेगा, वहां पर हाई टाइड्स लो टाइड्स वाले फिनोमिना ज्यादा होते हैं, तो वहां पर हम इसका प्रयोग करके चीजों को जो है वो आसान बना सकते हैं, ठीक है। बेसिक मतलब यहाँ पर ये होता है कि आपके पास कुछ रिसोर्स ऐसे हों जिससे टरबाइन मूव करे। इवन टरबाइन जो है वो मूव करेगी तो जो जनरेटर है वो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी ऑटोमेटिकली यहाँ पर जनरेट करता हुआ आपको दिखाई देगा। जैसे अगर आप ये देखोगे तो ये यहाँ पर हो गया है ना। अब यहाँ पर क्या है कि ये लो टाइड आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये लो टाइड हो गया और ये लो टाइड है, यहाँ पर आपको हाई टाइड देखने को मिल रहा है और फिर ये हाई टाइड यहाँ पर है। तो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि हम ये देख सकते हैं कि जैसे हाई टाइड यहाँ पर होगा, है ना, हाई टाइड यहाँ पर होगा तो आप ये कह सकते हैं कि इसको मूव करेगा ये, समझ में आ रहा है, ये जो चीज है वो यहाँ पर क्या होगी, ये मूव होगी और मूव होने की वजह से ये पावर जो है इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो अब इसके बाद जैसे बोल सकते हैं कि low tidal energy is used to produce electricity, तो जो हाई टाइड यहाँ पर होगा तो जनरेटर जो आपका ये सब चीजें इनको मूव कर पाएंगे। और यहाँ से क्या होगा कि इस तरीके से लो टाइड और हाई टाइड की वजह से आप ये कह सकते हैं कि टोटल जो एनर्जी होती है वो यहाँ पर प्रोड्यूस होती हुई आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये इसका रीजन है। और ये हाई टाइड है मतलब कि टेम्परेचर जो वाटर है वो यहाँ पर हाई टाइड है मतलब ज्यादा है, और वाटर यहाँ पर जब ज्यादा होगा तो आप क्या करोगे, पानी यहाँ पर स्टोर हो जाएगा डैम में, है ना। फिर यहाँ पर पानी को रिलीज करोगे तो ये यहाँ पर क्या होगा कि टरबाइन घूमेगा और इससे फिर इलेक्ट्रिसिटी आपको जनरेट होती हुई दिखाई देगी, ठीक है। तो ये एक रीजन है, इधर भी इस तरीके से काम कर सकता है, उधर भी उसी तरीके से काम कर सकता है। हाई टाइड में क्या होगा कि पानी स्टोर होगा, फिर उसको हम रिलीज करके टरबाइन को मूव यहाँ पर करवा सकते हैं, जैसा हमने हाइडल एनर्जी में यहाँ पर करवाया था। अच्छा, एक फैक्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि the first tidal energy station was built in France, ठीक है। This is important, याद रखिएगा, ये डायरेक्ट क्वेश्चन जो है वो एमसीक्यू फॉर्मेट में बनेंगे आपसे कि पहला जो टाइडल एनर्जी स्टेशन था वो कहां पर बना था, तो फ्रांस में बना था, और फ्रांस की जो कैपिटल है वो आपको देखने को मिलेगी पेरिस। तो ये आपके नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज हैं, इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि इनका अभी हम उतने बड़े स्केल पर यूज नहीं करते हैं, और आप ये कह सकते हैं कि ये अनटैप्ड हैं, है ना। लेकिन इस फील्ड में अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा काम करेंगे तो आप यहाँ पर ये कह सकते हो कि चीजें जो हैं वो बड़े स्केल पर आपको इंप्रूव होती हुई यहाँ पर देखने को मिलेंगी, ठीक है। I hope ये सारी चीजें जो हैं वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रही होंगी, ठीक है। चलिए अब अगली बात करते हैं। अब इसमें हम बायोगैस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। आप सबको पता है कि बायोगैस यहाँ पर क्या होता है, है ना। तो बायोगैस के बारे में देख लेते हैं कैसे, जैसे इस तरीके के प्लांट्स वगैरह देखने को मिल रहे हैं ना, तो हम क्या करते हैं कि यहां से भी जो है वो पावर वगैरह जनरेट करते हैं। Organic waste such as dead plant and animal material, animal dung and kitchen waste can be converted into a gaseous fuel called biogas. तो बायोगैस जब हम यहाँ पर बना रहे हैं तो इसमें हम किस किस चीज का प्रयोग कर रहे हैं, जो भी यहाँ पर डेड प्लांट होते हैं, जो प्लांट्स यहाँ पर खत्म हो चुके हैं, एनिमल का मटेरियल हो गया, एनिमल का डंग हो गया, किचन का वेस्ट वगैरह होता है, उसको हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि कन्वर्ट कर सकते हैं बायोगैस के फॉर्म में। जैसे अभी के टाइम पीरियड पर गीला कचरा सूखा कचरा अलग करना होता है ना, है ना, तो वो आपको बोल देते हैं कि भाई आप अपना कचरा जो है वो पहले से सेग्रीगेट करके रखो, ताकि इस तरीके की जो प्रोसेसेस हैं वो यहाँ पर करी जा सकें। The organic waste is decomposed by the bacteria in biogas digester to emit biogas which is essentially a mixture of methane and carbon dioxide, ठीक है। तो याद रखिएगा यहां पर क्या होता है कि जो बायोगैस होता है उसमें कौन कौन सी गैस का ये मिक्सचर है, एक तो मीथेन गैस है और एक आपको कार्बन डाइऑक्साइड देखने को मिलेगा। तो हम क्या करते हैं कि जो भी सामान है उसको लेकर आएंगे और उसमें क्या है कि वो जो वेस्ट होता है वो यहाँ पर बैक्टीरिया वगैरह के माध्यम से डीकम्पोज होता हुआ दिखाई देगा, और जब वो डीकम्पोज यहाँ पर होगा तो आपको गैस यहाँ पर रिलीज होती हुई दिखाई देगी। उस गैस को हम बायोगैस बोलते हैं, जिसमें आपको मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। बायोगैस एक एक्सीलेंट फ्यूल होता है कुकिंग के लिए, लाइटिंग वगैरह के लिए, and huge amount of organic manure each year. और इससे फिर क्या होगा कि जब आप गैस वगैरह यहाँ पर प्रोड्यूस कर लोगे तो जो वेस्टेज वगैरह होता है अगर उसको हम सही तरीके से ट्रीट करें तो वो यहाँ पर क्या है कि मैन्योर के रूप में भी यहाँ पर काम करेगा। जैसे जो ऑर्गेनिक यहाँ पर आप ये कह सकते हैं ना कि फर्टिलाइजर होते हैं, तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर के रूप में भी यहाँ पर वो काम करते हैं, और जो भी अलग अलग तरीके के वेस्ट वगैरह होते हैं उनको भी आप आसानी से जो है वो यहाँ पर टैकल कर सकते हो। तो ये आपको यहाँ पर एक फॉर्मेट देखने को मिल रहा है, जिससे यहाँ पर ये बायोगैस वगैरह जनरेट होती है। Energy is everywhere but we can see that harnessing this energy is both difficult as well as costly, है ना। हमको हर जगह पर लगेगा कि हम लोग यहाँ पर अच्छी तरीके से काम कर सकते हैं। जैसे ये देखो, ये मिक्सिंग टैंक वगैरह हो गया, गैस टैंक हो गया, गैस का बाहर निकाल लो, सॉइल वगैरह, फिर जो भी यहाँ पर चीजें होती हैं वो इस तरीके से यहाँ पर आपको काम करती हुई दिखाई देती हैं। मैन्योर वगैरह भी आपको देखने को मिल रहा है, जिनको आप एग्रीकल्चर वगैरह में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि एनर्जी तो हर जगह पर है, लेकिन क्या है कि उन चीजों का प्रयोग करना, ठीक है, वो यहाँ पर क्या है कि थोड़ा डिफिकल्ट भी होता है, थोड़ा कॉस्टली भी होता है। Each one of us can make a difference by not wasting energy. तो यहाँ पर वो हमेशा की तरह एक बात बोलता हूँ ना कि देखिए, हम ये सोचते रहते हैं कि सामने वाला करेगा तब हम करेंगे, उससे फर्क नहीं पड़ेगा। अगर हम थोड़ा थोड़ा अपनी तरफ से भी यहाँ पर यूज करने लग जाएंगे तो हम एनर्जी को वेस्ट होने से यहाँ पर बचा सकते हैं। Energy saved is energy generated. अगर आप एनर्जी यहाँ पर जनरेट नहीं कर पा रहे हो तो अगर आप एनर्जी को यहाँ पर सेव भी कर लेते हो तो भी इसको इसी रूप में मान सकते हैं कि आपने अपनी तरफ से भी जो है वो कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है। Act now and make brighter energy future. तो अभी से आप जो है वो शुरुआत यहाँ पर करिए, ताकि हम अपना जो भविष्य है, अपने प्लेनेट का जो भविष्य है, जो फ्यूचर जनरेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, उन सभी का फ्यूचर जो है वो हम यहाँ पर सही तरीके से आगे बढ़ा सकें, ठीक है। तो ये था एक कंप्लीट आपका चैप्टर, ठीक है, जिसमें अलग अलग तरीके की चीजें बताई गई है। वैसे तो देखो क्या है कि ये आसान चैप्टर है, ठीक है, लेकिन अगर आप देखोगे तो इसको अगर हम सही तरीके से थोड़ा पढ़ेंगे तो ये काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है और काफी सारी चीजें इसमें जो है वो आपको समझाई गई, ठीक है। गैस टैंक, सॉइल, मैन्योर वगैरह, फर्टिलाइजर आउटलेट वगैरह, ये आपको यहाँ पर दिखाया गया है। तो अगर आप देखोगे तो इसमें क्या है कि काफी सारी चीजें जो है वो आपको समझाई गई। अब जैसे मान लीजिए कि नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेस के बारे में बात करें तो अलग अलग चीजें हैं, ठीक है, उनके एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे यहां पर देखोगे तो पहली बात यहां पर की जा रही है विंड एनर्जी के बारे में। तो विंड एनर्जी के क्या एडवांटेज है, पॉल्यूशन नहीं होगा, low cost production of electricity one setup, एक बार अगर आप इसको सेटअप कर दोगे तो फिर यहाँ पर क्या है कि जल्दी खराब नहीं होगा, तो उसमें आपका ज्यादा खर्चा नहीं होगा, सेफ और क्लीन यहाँ पर है, तो ये एडवांटेज हो गए। डिसएडवांटेज में देखेंगे तो नॉइस पॉल्यूशन होता है, ठीक है, जब भी मशीनरी वगैरह यहाँ पर चलेगी, विंड्स वगैरह यहाँ पर ब्लो करेंगी उसको, तो उससे जो ट्रेडमिल वगैरह यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, विंड मिल्स बढ़ेंगी, तो उससे क्या होता है कि नॉइस पॉल्यूशन होता है, ठीक है। फिर उसके बाद इसको सेटअप करना जो है वो थोड़ा कॉस्टली है, बाद में भले ज्यादा खर्चा नहीं आएगा, मेंटेनेंस कॉस्ट ज्यादा नहीं है, लेकिन इनको सेटअप करना जो है वो मुश्किल है। Disturb radio and TV reception, है ना, बड़े बड़े ये लगे होते हैं विंड मिल्स वगैरह, तो जो भी यहाँ पर टीवी सिग्नल्स वगैरह होते हैं उनमें नेगेटिव इंपैक्ट यहाँ पर हो सकता है। और हार्मफुल टू बर्ड्स, अब मान लो कि ये मूव कर रहे हैं, है ना, पक्षी वगैरह यहाँ पर आ गए तो उनके ऊपर भी नेगेटिव इंपैक्ट जो है वो पड़ेगा, तो इस तरीके की सिचुएशन जो है वो यहाँ पर क्रिएट हो सकती है। सोलर एनर्जी के एडवांटेजेस के बारे में बात करेंगे तो पहला एडवांटेज तो ये है कि इनएग्जॉस्टिबल है, मतलब खत्म नहीं होगा और इससे कोई पॉल्यूशन नहीं होगा, ठीक है। डिसएडवांटेज में अगर आप देखोगे तो एक्सपेंसिव है, है ना, नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज क्या है कि वो थोड़ा एक्सपेंसिव आपको देखने को मिलते ही हैं।
Diffuse source so gets wasted, मतलब अगर मान लीजिए कि एक बार जो चीजें आप यहाँ पर यूज कर रहे हो तो यहाँ पर क्या है कि अगर वो खराब हो गया तो फिर वो वेस्ट के रूप में आ जाएगा, तो एक अलग तरीके का जो वेस्ट है वो आपके सामने निकल कर सामने आ रहा है जब आप सोलर एनर्जी का प्रयोग कर रहे हो, ठीक है। फिर टाइडल एनर्जी में भी एडवांटेज नॉन पॉल्यूटिंग, इनएग्जॉस्टिबल, खत्म नहीं होगा। डिसएडवांटेज में अगर आप देखोगे तो वाइल्ड लाइफ का जो हैबिटेट होता है वो यहाँ पर जो है वो डिस्ट्रॉय होगा, क्योंकि आप डैम्स वगैरह यहाँ पर बना दोगे तो नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। और डिफिकल्ट है, मतलब इससे बहुत ज्यादा आउटपुट जो है वो यहाँ पर बनता नहीं है, तो इसके ऊपर इसकी एफिशिएंसी को इंश्योर करने के लिए थोड़ा सा हमको यहाँ पर अभी टाइम लगता हुआ देखने को मिलेगा। फिर न्यूक्लियर एनर्जी के अगर एडवांटेजेस के बारे में बात करेंगे तो इसमें बहुत ज्यादा एनर्जी जो है वो एमिट होती है, बहुत ज्यादा हम इसके ऊपर काम कर सकते हैं, है ना, तो एडवांटेज हो गया। डिसएडवांटेज में देखोगे तो रेडियो एक्टिव वेस्ट होते हैं, जिसका जो आसपास का एनवायरनमेंट है, जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं उनके ऊपर, हेल्थ के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। और ये भी क्या है कि ये भी आपको एक्सपेंसिव देखने को मिलता है। तो ये सब चीजें क्या है, ये इनके आपको जो है वो डिसएडवांटेजेस यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। फिर अगली बात अगर हम देखते हैं बायोगैस के बारे में, तो बायोगैस में लो कॉस्ट है, इजी टू ऑपरेट है, ठीक है। बायो वेस्ट जो है वो भी यहाँ पर बन जाएगा, तो फर्टिलाइजर वगैरह के रूप में उसका प्रयोग कर सकते हो। और डिसएडवांटेज में है कि ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा, है ना, जैसे मीथेन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये वो सारी गैसेस होती हैं जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग वगैरह वाली प्रॉब्लम जो है वो आज के टाइम पीरियड पर आपको देखने को मिल रही है। फिर जियोथर्मल एनर्जी के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसके एडवांटेज में दिया गया clean, clean, eco friendly and always available, है ना। हर जगह पर अगर आपने सही तरीके से उनको आइडेंटिफाई कर लिया कि कहां पर हो रहा है तो आप आसानी से जो है उन चीजों को यहां पर देख सकते हैं। डिसएडवांटेजेस में देखेंगे located far away from cities and so costly to transport the electricity. अब बहुत दूर दूर आपको देखने को मिलता है ये, वहां से आप मेन सिटीज में उनको लेकर कैसे आओगे, किस तरीके से काम होगा, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट कर सकता है। तो ये सारी चीजें जो है वो आपको यहाँ पर इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में बताया गया है। और ये चीज ना आपकी बुक में क्लियरली मेंशन किया गया है, है ना। जो ये टेबल मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ ये चीजें आपके बुक में मेंशन की गई हैं, मैंने इसको एक्सप्लेन कर दिया है। आपसे पूछा जा सकता है कि बायोगैस के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताओ, टाइडल एनर्जी के बताओ, सोलर एनर्जी के बताओ, जियोथर्मल एनर्जी के बारे में बताओ। और इसी तरीके से जो कन्वेंशनल यहाँ पर सोर्सेस थे उसमें भी मैंने आपको पढ़ाया था। तो आपको ये ध्यान रखना है कि कौन-कौन सी एनर्जी कौन से का पार्ट है, है ना। जैसे अगर आपसे कोई बोले कि तीन नॉन कन्वेंशनल जो यहाँ पर सोर्सेस हैं एनर्जी के उनके नाम लिखो, तो wind energy, solar energy, tidal energy, biogas, nuclear energy, geothermal energy, तो ऐसे आपको लिखना पड़ेगा। हाइडल जो यहाँ पर है ना, जो आपका डैम वगैरह वाला हाइडल एनर्जी है, वो यहाँ पर नॉन कन्वेंशनल नहीं है, वो कन्वेंशनल है। तो इसलिए आपको थोड़ा सा डिफरेंशिएशन भी पता होना चाहिए, क्योंकि एक नंबर में क्वेश्चन दे देंगे कि तीन नॉन कन्वेंशनल या कन्वेंशनल जो सोर्सेज होते हैं उनके बारे में आपको थोड़ी सी चीजें लिखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये पूरा का पूरा जो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है वो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। तो ये था आपका कंप्लीट चैप्टर एक्सप्लेनेशन। थोड़ा बड़ा था मैं बिल्कुल मान सकता हूँ, लेकिन मेरा पर्पस यहाँ पर ये होता है कि कोई भी इंपॉर्टेंट चीज जो है वो यहाँ पर छूटनी नहीं चाहिए। एनसीईआरटी एक बार अगर आप पढ़ लोगे अच्छे से आपको समझ में आ जाएगी तो दोबारा कभी नहीं पढ़ना पड़ेगा, है ना, कि दोबारा चैप्टर उठाकर पढ़ रहे हो। फिर अगर आप छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वगैरह ही पढ़ लोगे ना तो भी आपका काम जो है वो अच्छी तरीके से यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है।
किसी भी तरीके का अगर डाउट आपको लगता है इस चैप्टर में तो कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, आप उसमें ज़रूर अपने कमेंट में बताओ कि भाई क्या दिक्कत हो गई आपको। और अगर आपको सेशन यहाँ पर अच्छा लगा या जैसा भी एक्सपीरियंस आपको मिला है, अपना फीडबैक भी जो है वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखा करो, ठीक है, क्योंकि वो एक मोटिवेशन की तरह काम करता है एक टीचर के लिए, है ना, कि सामने वाले स्टूडेंट को जो है वो अच्छी तरीके से चीज़ें समझ में आई हैं या नहीं आई हैं। अगर समझ में आ जाती हैं तो फिर लगता है कि चलो ठीक है भाई सब कुछ सही चल रहा है, और अगर कुछ यहाँ पर इंप्रूव करना होगा तो कोई चीज़ और आपको समझ में नहीं आ रही है तो उनको हम अगले सेशन में यहाँ पर इंक्लूड करेंगे, ठीक है। तो अपना फीडबैक जो है वो ज़रूर लिखो आप। और बाकी कई सारे स्टूडेंट्स का डाउट ये होता है कि सर जैसे मान लो कि हमको अब दूसरे चैप्टर यहाँ पर पढ़ने हैं, दूसरे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, तो कैसे पढ़ेंगे Magnet Brains पर? तो यूट्यूब पर तो प्लेलिस्ट है ही है, है ना, डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे लिंक्स मिलेंगे, आप उनको एक बार गो थ्रू कर लो। अब अगर मान लो कि थोड़ा सिस्टमेटिक तरीके से आप देखना चाहते हो तो आप यहाँ पर क्या करो कि ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो विजिट करो। उसके लिए आपको magnet brains डॉट कॉम जो है वो यहाँ पर टाइप करना है। आपने magnet brains डॉट कॉम यहाँ पर टाइप किया और टाइप करने के बाद आपके सामने इस तरीके से जो है वो यहाँ पर एक पूरा का पूरा फॉर्मेट जो है वो ओपन हो जाएगा। इसमें देखो अलग अलग क्लास है, है ना, NCERT, one shot revision, extra learning, अलग अलग तरीके की चीजें आपको देखने को मिल रही हैं। आपको class 8 देखना है, class 8 पर क्लिक कर दो, One Shot Revision देखना है, One Shot Revision पर क्लिक कर दो। और बाकी आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर इंग्लिश मीडियम की क्लासेस में हमने यहाँ पर किया है और हिंदी मीडियम भी है, एनटीएसई भी है, ओलंपियाड भी है। तो काफी सारी जो कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज करके प्रोवाइड किए गए हैं। अब जैसे मान लीजिए कि आपको One Shot Revision देखना है तो One Shot Revision में अगर आप देखोगे तो twelfth class, eleventh, tenth, ninth, eighth, हमको एट्थ क्लास से काम है तो एट्थ क्लास पे क्लिक कर दो आप One Shot Revision पे। तो One Shot Revision जैसे आप ओपन करोगे अलग अलग तरीके के चैप्टर आ जाएंगे, जैसे हिस्ट्री की क्लास, Geography की क्लास। तो अगर आप मान लीजिए कि आपको यहाँ पर हिस्ट्री देखना है तो हिस्ट्री पे क्लिक करो, Geography देखना है तो Geography पे क्लिक करो, क्योंकि आपको हिस्ट्री के भी क्लासेस दी गई हैं, Geography के भी काफ़ी सारे वीडियोस हो गए हैं और सिविक्स के भी काफ़ी सारे वीडियोस यहाँ पर हो गए हैं। तो जो भी आपको देखना है आप उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद आपको जो है मेरा मुस्कुराता हुआ चेहरा दिखेगा, जिसमें ये देख सकते हैं आप, ये हिस्ट्री का चैप्टर वन नंबर वन है, जिसमें मैंने पूरा कंप्लीट एक्सप्लेनेशन आपको प्रोवाइड किया है और हर एक चीज जो आपकी बुक में यहाँ पर अवेलेबल है सब चीजों को मैंने क्रिस्टल क्लियर तरीके से आपको यहाँ पर समझाई है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको जो है वो देख सकते हैं। बाकी हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए Magnet Brains हिंदी जो यूट्यूब चैनल है वो स्टार्ट किया गया है, तो आप इसको सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी बोलें कि इसको सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर पूरा कंटेंट और एक्सप्लेनेशन जो है वो हिंदी भाषा में आपको प्रोवाइड किया जाता है, ताकि आप हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी अपने एग्जामिनेशन के लिए, टेस्ट के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए इन वीडियोस का यहाँ पर उपयोग कर सकें और चीज़ें आपको अच्छी तरीके से जो है वो समझ में आ जाए। तो इसको जो है ज़रूर सब्सक्राइब करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि इन सब चीज़ों को करने में, वीडियोस को देखने में आपको कोई पे नहीं करना है, है ना, मतलब कुछ भी आपको यहाँ पर सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं लेना है, कोई पैकेज नहीं लेना है, क्योंकि केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के जितनी भी यहाँ पर अलग अलग सब्जेक्ट होते हैं, टेस्ट होते हैं, वो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर फ्री प्रोवाइड किया जाता है, कोई फीस आपसे चार्ज नहीं की जाती है, ठीक है। और बाकी आप इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर और टेलीग्राम पर भी Magnet Brains को फॉलो कर सकते हैं, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप यहाँ पर मिस ना करें।
अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ, अलग-अलग जो आपके ग्रुप्स हैं वहां पर भी इस वीडियो को जरूर शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक अच्छा क्वालिटी वाला कंटेंट जो है वो यहाँ पर प्रिपेयर कर सके और अपने एग्जामिनेशन के लिए खुद को तैयार कर सके। अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।